इंडियन एरलाइन्स की नई दिल्ली तक की इस उडान की यात्रियों के लिए सवा घंटे का ये छोटा सा सफर, खौफ और आतंक का लंबा सफर होने वाला था इन में से सभी यात्री अपनी मंजिल तक जिन्दा पहुँचने वाले नहीं थे, अगले कुछ घंटों और दिनों की घटनाएं बहुत दूर तक अपना असर छोड़ने वाली थी, आतंक के इस नाटक का अंत सारी दुनिया के लिए बेहद घातक असर छोड़ गया, और आतंक नेपाल में काठ मांडू के त्रिभुवन अंतर राष्ट्रिय हवाई यड्डे पर इंडियन एर लाइन्स की ओडान IC814 रवानगी की तैयारी में थी, एक घंटा बीस मिनट में ये विमान भारत में नई दिल्ली पहुँचने वाला था कॉक्पिट में कैप्टन देवी शरन, को पाइलिट सिंग और फ्लाइट इंजिनियर जागिया उडान से पहले की जाजबर ताल कर रहे थे विमान के 178 यात्रियों में से ज्यादा तर नेपाल में छुट्टियां बिता कर लौट रहे थे क्रिस्मस का मौका था, नई सदी बस हकते भर दूर थी और सब मस्ती के मूड में थे शाम चार बजे के बाद जब IC814 उडान काठमांडू से रवाना हुई तो किसी ने सूचा भी नहीं था कि इसके साथ कोई अन्होनी होने वाली है बहुत जल्द ये विमान भारती ये वायू सीमा में आ गया कैबिन में फ्लाइट अटेंडेंट्स ने ड्रिंक सर्विस शुरू कर दी इतनी छोटी उडान में ये काम फूरती से निप्टाना जरूरी होता है दिल्दी काटमंडू सेक्टर में सर्विस ठीक ठाक चल रही थी मैंने सूचा कैप्टन्स को कुछ चाय काफी दे दी जाए चीफ स्टीवर्ड अनिल शर्मा पाइलट्स को चाय देने के लिए कॉक्पिट में पहुँचे लेकिन जब वो बाहर निकले तो IC814 में सवार सभी लोगों की जिन्दगी हमेशा के लिए बदल चुकी थी मैंने जैसे ही गैली की तरफ मू किया तो मास्क पहने हुए एक आदमी दिखाई दिया वो नाटे कतका था और उसने चश्मा पहना था मुझे लगा कि मुझे फॉरन कैप्टन्स को बताना चाहिए मैंने इंटरकॉम की तरफ हाथ पढ़ाए जब अनिल शर्मा लोट रहे थे तब ही मैंने देखा कि एक आदमी कॉक्पिट में घुस रहा है पल भर के लिए मैं सेहम गया मैं समझ गया था कि प्लेन हाईजैक हो गया है उसने कहा कि कोई हरकत नहीं होनी चाहिए पलेन को बस पश्चिम की तरफ ले चलो लेकिन वो अकेला नहीं था हथियारों से पूरी तरह लैस चार और अफ़रन करता थे जिन्होंने बड़ी बेरहमी से विमान पर कबजा कर लिया अवाज आ रही थी कि खाना जल्दी नीचे फैंको सीटों के नीचे फैंको जल्दी नीचे फैंक तो वो बड़ी जोड से चला रहे थे इसलिए हमने जल्दबाजी में हर बड़ी में खाना फैंकने शुरू कर दिया फिर हम से सीटे बडलने को कहा गया बच्चे मुझसे दूर हो गए अब वो पीछे बैठे थे हमारे बीच कोई संपर्क नहीं रहा मैंने सोचा चलो देखते हैं कि वो क्या करते हैं मैं कोई हरकत नहीं कर सकता था क्योंकि अकेले कुछ नहीं किया जा सकता था मुझे सबसे स्यादा फिक्र अपनी बेटी की थी वो मेरे पास नहीं थी पता नहीं उसका क्या हुआ वो बहुत दूर थी मैंने अपनी आखों की पट्टी हटाई और इस तरहा हाथ उटा कर खड़ा हो गया और फौरण ही वो आदमी मुझ पर लपका और रिवालवर तान कर बोला चुप चाप बैठ जाओ वरना गोली मार दूँगा सुन लिया तब उसे मेरी आवास में कुछ खुसा कुछ फिक्र कुछ खौफ ये सब महसूस हुआ शायद उसे लग गया कि ये आदमी नहीं माने का उसने कहा जल्दी से देख और बैठ जा मैंने नजर घुमाई उनकी तरफ देखा वो दोनों वहाँ आराम से बैठे हुए थे फिर मैं वापस अपनी सीट पर बैठ गया कॉपपिट में कैप्टन शरन किसी तरह अपहरन करताओं को समझाने की कोशिश कर रहे थे कि विमान को उनकी मर्जी के मताबिक पाकिस्तान में लाहौर ले जाने लायक इंधन नहीं है उसमें पूछा तुम्हरे पास कितना इंधन है मैंने कहा कि दिल्ली तक का इंधन है उसमें पूछा कि अगर दिल्ली ना उतर पहे तो और कहा जा सकते हैं उसे मालुम था कि हम बंबई या एहमदाबाद जा सकते हैं मैंने कहा एहमदाबाद फिर उसने कहा कि अगर एहम्दाबाद ये बंबई जा सकते हैं तो लाहॉर क्यों नहीं जा सकते डिली से बंबई के मुकाबले लाहॉर ज्यादा खरीब है भारती उप महधवीप में रात हो गई थी IC 814 अपनी मंजिल से अंजान अब भी पश्चिम की तरफ जा रहा था विमान में सवार 189 यात्रियों और करमचारियों को कुछ खतरनाक हथियार बंद लोगों ने बंधग बना रखा था कॉक्पिट में कैप्टन शरण खतरनाक खेल खेल रहे थे अपहरण करताओं की नजर बचा कर उन्होंने एक एमर्जेंसी ट्रांस्पॉंडर तबाया जिससे भारतीय एर ट्राफिक कंट्रोलर समझ गए कि IC 814 का अपहरण हो गया है IC 814 में कैप्टन और अपहरण करताओं के बीच कश्मकश चल रही थी अपहरण करता पाकिस्तान में लाहौर जाना चाहते थे लेकिन कैप्टन किसी कीमत पर पाकिस्तान नहीं जाना चाहते थे 6 महीने पहले ही कश्मीर में कारगिल में भारत और पाकिस्तान के बीच हूनी जंग में सैक्णों लोग मारे गए थे उसके घाव अभी तक ताजा थे मैं लाहॉर नहीं जाना चाहता था क्योंकि मैं अपना देश नहीं छोड़ना चाहता था मैं भारत में किसी भी जगहें पर उतरने को तयार था ताकि सुरक्षा कर्मियों को मदद करने का मौका मिल सके लाहॉर एटी सी का रुख कैप्टन के काम आया उन्होंने विमान उतारने से मना कर दिया लाहॉर ने अपनी वाईू सीमा अपने विमानों के लिए भी बंद कर दी इस बीच यात्री कैबिन में एक खतरनाग खेल शुरू हो गया था आठ पुरुश यात्रीयों को वहां से उठाकर एक्जेगेटिव कैबिन में ले जाया गया उन्हें 27 साल के रिपन कत्याल भी थे जो अपनी पत्नी रचना के साथ हनीमून से लौट रहे थे जैसे ही मेरे को बर्गर अंदर ले गया तो मैंने देखा कि वहां पर तीन लोग पहले से ही थे और उसने मेरे दोनों हाथ पीछे खीच कर नाइलॉन की रसी से बांदिये फिर सीट पीछे करने का बटन दबाया और बिल्कुल बैक में ले जाकर सीट फ्लैट कर दी और बेल्ट बांदी मुझे यात्री कैबिन की हल चल से बेखबर कैप्टन ने वक्त गुजारने का फैसला किया मैंने अपनी रफ्तार करीब 40 प्रतिशत कम कर दी क्योंके मैं दिल्ली यामरिस सर कहीं भी उतरने के लिए ज्यादा से ज्यादा समय लेना चाहता था ताकि वहां तैयारिया हो सके लेकिन आई सी एट वन फोर में इंधन तेजी से खत्म हो रहा था कैक्टन के सामने ज्यादा विकल्प नहीं थे लिकिन अफरन करता अड़े हुए थे वो विमान को भारत में उतारने को तैयार नहीं थे फिर ये गतिरोध कैसे तूटा आखिर कौन चुका नेपाल में काटमांडू से भारत में नई दिल्ली के रास्ते में इंडियन एर लाइन्स की ओडान आई सी एट वन फोर पर पांच अफरन करताओं ने कबजा कर लिया था वो रिवॉल्वर, चाकू और हधगोले लेकर विमान में घुस गए थे अब हरन करताओं की मांग थी के पालिट्स विमान को पाकिस्तान में लाहौर ले जाएं लेकिन पाकिस्तानी अधिकारियों ने अपनी वायू सीमा बंद कर दी और विमान उतारने से इंकार कर दिया इंधन तेजी से खत्म हो रहा था इसलिए कैप्टन शरन के सामने एक ही रास्ता था कि विमान को लाहौर से पचास किलो मीटर पूर्व उत्तर में भारत में अमरिच सर में उतार लें लेकिन अपहरण करताओं को डर था कि भारत ये सुरक्षा बल विमान में खुस जाएंगे इसलिए वो भारत में उतरना नहीं चाहते थे मैंने हाथ जोड़े कि मुझे विमान उतारने दो नहीं तो सब मारे जाएंगे लेकिन वो अमरिच सर में नहीं उतरना चाहते थे उन्होंने दो तीन मिनट लिए सारे हाईजैकर्स पीछे जमा हुए कुछ बाचीत की फिर वो अंदर आए उन्होंने पूछा तुम्हें यखीन है कि विमान को इंधन मिल जाएगा मैंने कहा कि हाँ मिल जाएगा बस हमें अमरिच सर में उतरने दो कैप्टन की चाल काम कर गई अफरन करताओं ने कैप्टन की इस गैरिंटी पर विमान को अम्रिद सर में उतारने की इजाज़त दे दी कि फॉरन इंधन मिल जाएगा अब मुझे लगा के हम यहां से नहीं उड़ेंगे मुझे उमीद थी कि वहां कुछ मदद मिल जाएगी और हाइजैकिंग का ये नाटा कमरिद सर में खट्म हो जाएगा नई दिल्ली में प्रधान मंत्री वाजपेई की अध्यक्षता में इंडियन क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रूप ने अमरिद सर में स्थानिय पुलिस को विमान में घुसने की अजाज़त नहीं दी उसकी जिद थी कि भारत की तेज तर्रार एंटी हाईजाकिंग फोर्स नाशनल सेक्यूरिटी गार्ड या एनसजी दिल्ली से अमरिद सर जाएगी और ये बड़ी महंगी भूल साबित हुई मुझे दिल्ली से संदेश मिला की एनसजी आ रही है तो हमें उनका इंठजार करना था और तब तक प्लेन को किसी भी तरहा से राजासासी एरपोर्ट पर रोकना था दिल्ली के निर्देश पर अमरिद सर में अधिकारी इधन टैंकर भेजने में देरी करके वक्त गुजारने लगे लेकिन इस देरी से अफरन करताओं की खीज और गुस्सा बढ़ने लगा प्लेन आधे घंटे से ज्यादा वक्त तक अमरिद सर में खड़ा रहा लेकिन कोई टैंकर दिखाई नहीं दिया हाई जैकर्स को यकीन हो गया कि भारत ये कमांडो विमान में घुसने की तैयारी कर रहे हैं उन्होंने IC814 के पाइलट को उड़ान भरने का आतेश दिया उन्हें इंधन खत्म होने की कोई परवाह नहीं थी पर पाइलट में हार नहीं मानी IC814 पर पाइलट्स और अफ़रन करताओं के बीच खीचतान खत्म होने वाली थी और उसके नतीचे खतरनाक होने वाले थे पाइलट ने जहाज नहीं उड़ाया तो अल अफ़रन इतनी देर में क्या होता है कि मार देंगे कि कहने के बाद वो एक डॉक्टर टेलरिस्ट मतलब डॉक्टर नाम से था तो वो आता है तो वो यहां पे रिपिन कत्याल की छाती में उसने काफी ज़्यादा अटेम्ट कर फ्लाइट इंजिनियर जागिया को हाईजैकर्स के इस दावे की पुष्टी करने के लिए भेजा गया के वो पैसेंजर्स को मार रही हैं जागिया वहां की हालत देखकर सक्ते में आ गए हाईजैकर्स ने मौत की गिनती शुरू कर दी अगर तीस से जीरो तक दिनने में हवाई जहाज नहीं उड़ा तो वो पहले पाइलट्स को मारेंगे और फिर हर यात्री को गोली मार देंगे अब मुझे कुछ फैसला लेना ही था एटीसी कुछ ने कर रहा था कोई मदद नहीं मिल रही थी प्लेन के सामने बाउजर नहीं आ रहा था कुछ भी नहीं हो रहा था भारत ये सुरक्षा बलों से जब कोई मदद नहीं मिली तो ये लगने लगा कि हाईजैकर्स सब को मार देंगे तो कैप्टन शरण ने सूच समझ कर जूख ही मुठाया और तेजी से पाकिस्तान में लाहौर की तरफ उडान भरी प्लेन में जितना इधन था उससे लाहौर पहुचने की उमीद बहुत कम थी लेकिन कोई और रास्ता नहीं था भारत ने प्लेन पर कबजा करने और संकट को खत्म करने का इतना अच्छा मौका गवा दिया था पाइलिट यही कहते रहे कि उनके पास बिलकुल भी इंधन नहीं है इसलिए हमें यकीन था कि जब तक हम इंधन नहीं भरेंगे तब तक एरक्राफ्ट किसी भी हालत में नहीं उड़ पाएगा हमने अम्रिस्सर में अधिकारियों से कहा कि वो बाउजर के साथ स्नाइपर्स या शार्प शूटर्स को एरपोर्ट ले जाएं और प्लेन के टायर उड़ा दें लेकिन पता नहीं ऐसा क्यों नहीं हुआ कारण तो कई हो सकते हैं लेकिन हमें और क्राइसिस मेनेजमेंट ग्रूप को कोई कारण नहीं बताया गया मैं तो दिल्ली की इस प्रतिक्रिया को और कुछ नहीं बचकाना ही कहूंगा पहली सूचना मिलते ही एनेस जी को फुर्ती से जाने को कहा जाना चाहिए था हाईजेक को खत्म करने की कोई रणनीती होनी चाहिए थी आईसी एट वन फोर अब अमरित सर से करीब पचास किलो मिटर दूर सीमा पार पाकिस्तान में लाहौर जा रहा था लेकिन पाकिस्तान सरकार इस प्लेन को अपने यहां उतारना नहीं चाहती थी जब विमान को मार गिराने की धंकी का कोई असर नहीं हुआ तो पाकिस्तान एरपोर्ट अथारिटीज ने लाहौर हवा यड़े पर दिशा बताने के सभी संकेत और लाइट्स बंद कर दी उन्होंने का हम तुमें यहां उतरने नहीं दे सकते तुम कहीं और जाओ उन्होंने रन्वे की सारी लाइट्स बंद कर दी नेविगेशन एट भी बंद कर दी और एपरिन लाइट्स भी बंद कर दी आखिर मैंने दोनों रिजर्व लाइट्स आउन कर दी मेरे पास हवा में रहने के लिए इंधन नहीं था मुझे फैसला ले नहीं था तब मैं नीचे आने लगा ताकि ऐसी जगहें दिखाई दे जाए जहां मैं इस प्लेन को उतार दूँ दिशा बताने का कोई संकेत ना होने के कारण पाइलट्स ने विमान को कुछ जगमगाती लाइट्स की तरफ मोड दिया उन्होंने सोचा के ये लाहौर का रन्वे है लिकिन जब विमान बेहद नीचे आ गया तब पाइलट्स ने देखा के उन्होंने बड़ी भारी भूल कर दी है पाकिस्तान एरपोर्ट अथारिटीज अब समझ गई थी कि पाइलट्स के पास कोई रास्ता नहीं है अगर आइसी 814 को उतरने की अजाज़त न दी गई तो वो जमीन पर क्रैश कर जाएगा एटीसी वाले समझ गये के मैं इतना नीचे आगया हूँ कि इस बात की पूरी संभावना है के प्लेइन क्रैश लैंड कर जाए तब उन्होंने कहा कि आपके लिए रनवे खुला है रनवे पर आओ लैंड करने के कुछी सेकिंड बाद शायद मेरा दाहिना एंजिन ठप हो गया क्योंकि इंधन बिलकुल नहीं था कैप्टन की चाल रंग लाई आईसी 814 सुरक्षित लाहौर में उतर गया लिकिन ये पड़ाव कुछ ही देर का था उधर पीछे कैबिन में खून से लटपत घायल यात्री अंतिम सांसे ले रहे थे उनकी जान बचाने के लिए फौरण चिकितसा की जरूरत थी लेकिन पाकिस्तानी अधिकारी जल्दी से जल्दी इस विमान को अपने यहां से रवाना करने को उताव ले थे मैंने एटी सी से अनरोद किया मैं गिलगराया के सीड़ी भेज दीजिए मैं चाहता हूँ के गायल यात्री कुछ बजर्ग महिलाएं और बच्चों को यहां उतार दिया जाए लेकिन वो नहीं माने वो अपनी बात पर अड़े हुए थे उन्होंने कहा कि तुम्हें इंधन चाहिए और हम तुम्हें इंधन देंगे लेकिन तुम्हें यहां किसी को बिलकुल उतारने नहीं देंगे यहां लाहर एरपोर्ट पर कोई नहीं उतरेगा पाकिस्तानी नहीं चाहते थे कि इस मामले में किसी भी तरह उनका हाथ दिखाई दे विमान वहां उतारना पड़ा क्यूंकि और कहीं उसे नहीं ले जा सकते थे वो इसे अपने यहां से बगाने को उताव ले थे लाहौर में उतरने के बाद तीन घंटे से भी कुछ कम समय में विमान ने फिर से उड़ान भरी उधर भारत में इन अफ़ाहूं ने नई दिल्ली हवाई यड़े पर जमा भीड में देहशत पहला दी कि अफ़रन करताओं ने कुछ यात्रियों को मार दिया है अफ़रन करताओं ने कैप्टन को निर्देश दिया कि विमान अफ़गानिस्तान में काबूल ले जाया जाए लेकिन काबूल में रात में विमान को उतारने की सुविधा नहीं थी इसलिए हाईजैकर्स ने पाइलिट को विमान संयुक्त अरब अमिरात में दुबई ले जाने पर मजबूर किया इसी बीच रिपन कत्याल के सीने पर हाईजैकर्स के चाकू के घाव से खून बहुत बह गया था और रात में किसी समाए रिपन कत्याल की मृत्य हो गई अमरित सर्में विमान में घुसने का मौका गवाने के बाद भारत सरकार में सैंयुक तरभ अमिरात के अधिकारियों को समझाने की कोशिश की कि वो दुबई में कमांडो आपरेशन की अजाज़त दे दे UAE की सरकार और दुबई के स्थानि अधिकारी कमांडो कारवाई की अजाज़त देने को पत्याय नहीं थे हम चाहते थे कि प्लेन को वहां इतनी देर तक वहां रोका जाए कि हम भारत से कमांडो भेज सकें लेकिन UAE के अधिकारियों ने इंधन के बदले हाईजैकर्स को कुछ यात्रियों की रहाई पर राजी कर लिया गायल यात्रियों को भी उतार लिया गया अलमिनात में उतरने के करीब दस मिनिट बाद बर्गर मेरे पास आया और बुला खड़े हो जाओ मैं खड़ा हो गया और जे क्लास तक गया वहां मैंने एक नौजवान को देखा उसकी कमीज उतरी हुई थी और वो खून से लफ पर थे एक सीट पर पड़ा था उस समय मेरा दिल जोर जोर से धड़क रहा था और सच कहून तो मैं अपनी जान की खैर मना रहा था रिपन का त्याल का शव विमान से उतार दिया कया लेकिन विमान में बैठी उनकी पत्नी को मालूम नहीं था कि रिपन की मौत हो गई है हमें ये आदेश मिला कि लाश को स्टेप लेडर के उपर रख दें जो कि प्लेन के पहले दरवाजे के साथ थी रिहा किये गए पैसेंजर्स अराइवल टर्मिनल पर पहँचे और इसी बीच आईसी 814 इंधन लेकर फिर से अंजानी मन्जिल की तरफ उड़ गया क्रिस्मस का दिन था लेकिन इंडियन एरलाइन्स की उड़ान आईसी 814 में बचे 162 यात्रियों और करमचारियों के लिए खुशी मनाने की कोई वजह नहीं थी 18 घंटों से उनका विमान पांच हथियार बंद अपहरन करताओं के कबजे में था एक यात्री मारा जा चुका था और एक घायल हुआ था लेकिन उनकी मुसीबत कुछ और बढ़ गई थी यात्री नहीं जानते थे के रात भर उत्तर की तरफ उड़ता हुआ आईसी 814 अफगानिस्तान में कंधार उतर गया है अफगानिस्तान में कट्टर पंथी इसलामी गुट तालिवान का कबजा था ये खतरनाका तंकवादी उसामा बिन लादेन का भी गड़ था मैंने देखा खुली पिजेरो विमान की तरफ बढ़ रही थी पिजेरो में सवार लोग विमान के खरीब आए और उन्होंने इस तरहें से हाथ हिलाए मुक्के हाईजैकर ने उनकी तरफ देखा और उसने भी ऐसे हाथ हिला दिया उस वक्त मेरे हाथ पूँ पूल गए थे मैं समझ गया कि भीतर हाईजैकर्स हैं और बाहर आतंकवादी IC814 के अफरन को 18 घंटे बीथ चुके थे लेकिन हाईजैकर्स के बारे में कोई जानकारी नहीं थी वो कौन थे और वो क्या चाहते थे दुबई में छोड़े गए यात्रियों से मिली जानकारी के आधार पर भारती खुफिया एजिंस को यकीन हो गया कि उनका सामना बेहट प्रशिक्षित और समर्पित फिदाईन आतंकवादीयों से है मैं मनहीमन उन फिदाईन मिशनों के बारे में सोच रहा था जो इसलामी कट्टर पंथियों और उगरवादियों ने कश्मीर में चलाए थे हरकत उल्मुजाहिदीन के पास ऐसे लोग थे जो फिदाईन हमले कर सकते थे ये लोग यात्रियों को नुकसान पहुँचाने पर पूरी तरह उतारू थे और एरक्राफ्ट को विसपोर्ट से उड़ाने का भी इरादा रखते थे इधर भारत में सैकनों लोग रिपन कत्याल की अंतिम यात्रा में शामिल हुए जिन्हें अफ़रण करताओं ने बेरहमी से मार दिया था दुनिया भर में टेलिविजन पर इस अंतियश्टी के द्रिश्वे प्रसारित होते ही भारत सरकार पर इस संकट को सुलजाने के लिए दबाव बढ़ने लगा लेकिन प्रधान मंत्री वाजपई जुकने को तयार नहीं थे ये भी अभी तक नहीं बताया है पर वो जो भी चाथते हैं उसे पाने का ये कोई तरीका नहीं है ये वलत है ऐसे वेश्याना किद्मों के सामने भारत जुकेगा नहीं भारत सरकार अफगानिस्तान में तालिबान शासन को माननेता नहीं देती थी और उसका खुलकर विरूद करती थी लेकिन इस संकट को सुलजाने के लिए उसके साथ बातचीत करना जरूरी था हमें उमीद थी कि भारती अधिकारी जल्दी आएंगे और पूरी गंभीरता से काम करेंगे लेकिन लग रहा है कि वो बेफिक्र है IC814 के अफगानिस्तान में कंधार में उतरने से सिर्फ भारत सरकार को ही बेचानी नहीं थी पता नहीं क्यों हाईजैकर्स भी चाहते थे कि विमान को जल्दी से जल्दी इंधन मिल जाए और वो कंधार से रवाना हो जाएं लेकिन पाइलिट्स ने साथ देने से मना कर दिया वो अड़ गए कि पूरी इंजिनिरिंग जाच कराए बिना अब विमान का उड़ान भरना सुरक्षित नहीं है IC814 यहां से कहीं नहीं जा रहा था लेकिन हाईजैकर्स शान्त नहीं बैठे थे वो कॉक्पिट में मौझूद ट्रैप डोर के जरिये कारगो होल्ड तक पहुँच गए मुझे ऐसी आवाजे सुनाई दी के कारगो होल्ड में कुछ हो रहा है मैं जानता था कि वहाँ कोई बैग है जिसे वो निकालना चाहते थे आखिर कार हाईजैकर्स ने वो बैग कारगो होल्ड से निकाल लिया सुबह जब मैं कॉक्पिट में गया तो वहाँ तरहें तरहें के हथ्यार पड़े थे अलग अलग रंग के हथ खोले थे और कार्टूस फैले पड़े थे अब ये जाहिर हो गया था कि हाईजैक की साज़श बहुत बारीकी से सोच समझ कर बनाई गई थी लेकिन हाईजैकर्स किस हद तक जाने वाले थे और उनका मकसद क्या था उधर दिल्ली में विमान यात्रियों के रिष्टेदार एक जुठ हो गए संकट सुलजाने में भारत सरकार की नाकामे से नाराज रिष्टेदार विदेश मंत्री जस्वंत सिंग के संबाद दाता सम्मेलन में घुस कए और मांग करने लगे के सरकार यात्रियों को छुड़वाए दुनिया भर में टेलिविजन नेटवर्क्स पर ये खबरें प्रसारित होने से भारत सरकार पर हाईजैकर्स से बाचीत करने के लिए दबाव बढ़ने लगा आखिरकार भारत सरकार ने वारताकारों की एक टीम बनाई जो IC 814 के अभरण के चौथे दिन 27 दिसंबर को अफगानिस्तान में कंधार पांची तालिबान नहीं जानते थे कि इस दल के साथ हाई कमांडो विमान में छिपे हुए थे भारत सरकार IC 814 पर धावा बोलने को भी तैयार थी वहां उतरते ही हमने देखा कि हमें तालिबान लड़ाकों ने पूरी तरह से गेर लिया था उन्होंने अजीब से कपड़े पहन रखे थे और तरह तरह के हत्यारों से लेस थे वो एरक्राफ्ट की हिफास्थ करने के अंताज में वहां तैयनात नहीं थे वो लोग तो एकदम हमले की मुद्रा में थे भारती अवारता कारों के विमान के चारों तरफ तैयनात तालिबान लड़ाकों की हमले की मुद्रा के कारण भारत के कमांडोस के लिए फूर्ती से जपटना मुम्किन नहीं था भारतिय दल के सामने एक ही रास्ता था कि अफरन करताओं से बात चीच शुरू की जाए चीफ जब उनसे बात कर रहा था तो उसने जरूर कोई सुच दबा दिया होगा पूरे प्लेन में उसकी आवा सुनाई दे रही थी वो कह रहा था कि मौलाना के मामले में कोई सौल बाजी नहीं होगी हमें नहीं मालूम था कि मौलाना कौन था आखरकार सच्चाई सामने आ गई हाईजैकर्स का मकसद मौलाना मसूद अजहर को छुड़ाना था मौलाणा कश्मीर घाटी में हमले करने वाले उग्रवादी संगठन हरकत المجाहिदीन का सेक्रेटری जेनरल था वो किसी बड़ी फॉच का कमांडर नहीं था वो हजारों लोगों का भी कमांडर नहीं था वो तो बस मुट्थी भर लोगों का ही कमांडर था लेकिन वो इन लोगों को जितनी वफादारी से वैशियाना कदम उठाने को उकसा सकता था उतना कोई और संगठन नहीं उकसा सकता था 1994 में गिरफतार मौलाना मसूद अजहर को जम्मू कश्मीर में कोट भलवाल जेल में रखा गया था इसी हिस्से को लेकर भारत और पाकिस्तान के बीच तीन लड़ाईयां हो चुकी हैं मौलाना को छुड़वाने की कई कोशिशें हो चुकी थी दो बार तो विदेशी परियाटकों को अगवा करके मार डाला गया था एक बार जेल तोड़ने की कोशिश हुई जिसमें मौलाना का एक साथी पुलिस के हाथों मारा गया और मौलाना एक तंग सुरंग में फसा रह गया लेकिन इस बार कुछ अलग हिसाब से कोशिश की गई थी भारतिये खुफिया एजेंसियों को ये संसनी खेस सक्चाई भी पता चली के मुख अफरन करता मौलाना मसूद अजहर का छोटा भाई था मौलाना मसूद अजहर की रहाई हाई जैकर्स की पहली मांग थी लेकिन तीस खंटे से भी ज्यादा माथा पच्ची के बाद भारतिय अदल हाई जैकर्स सारी मांगें निकल वा पाया मौहम्मद मसूद अजहर के साथ वो 35 और लोगों की रहाई आतंकवादी सज़ाद अफगानी का ताबूत और भारत से बीस करोड अमरीकी डॉलर की फिरोती चाहते हैं हम कंधार में अपने वारताकारों के जरिये इसका जवाब भेज देंगे इस बीच हमारे देश के भीतर और बाहर भी लोगों को इस बारे में सोचना चाहिए इस बात चीट के बीच अचानक तालिबान के दखल ने सब को चौका दिया तालिबान ने अफ़रन करताओं से कहा कि पैसे और सज़ाद अफगानी की लाश की मांग वो छोड़ दें क्योंकि ये इसलाम के खिलाफ है IC 814 की यात्रियों और कर्मचारियों के अफ़रन का पांचवा दिन था विमान के भीतर हालात बिगड रहे थे और बरदाश्ट के बाहर हो रहे थे मेरे साथ मेरे ब्रदर इनलौ थे और उन्होंने आठ दिनों तक कुछ भी नहीं खाया क्योंकि जितने टॉलेट्स थे वो ओवर्फ्लो कर रहे थे अपने परिवार को बंधक देखकर उनकी बेचैनी और उनकी जान खत्रे में देखकर मुझे बहुत बहुत ज़्यादा कुसा रहा था लोगों ने तो सारी उमीद छोड़ दी थी मेरी तो ये हालत हो गई थी कि मैं ये सोचने लगा कि अब बहुत हो चुका तुम एरक्राफ्ट उडाना चाहते हो मुझे और दूसरे लोगों को मारना चाहते हो तो मार डालो लेकिन ये सब खत्म करो हमसे अब और नहीं सहा जाता विमान के भीतर के हालात की खबरें जब भारत में रिष्टेदारों और मीडिया तक पहुँचीं तो वारता कारों पर समझोते के लिए दबाव बढ़ने लगा लेकिन दोनों में से कोई भी जुकने को तयार नहीं था 29 दिसंबर को याने अफरन के छटे दिन जब अफरन करता सदभाव के तौर पर 35 महिलाओं और बच्चों को छोड़ने पर राजी हो गए तो लगा कि कोई हल निकल आया है महिलाओं और बच्चों को अलग करने या छोड़ने का मतलब ये था कि विमान में सिर्फ मर्द बचेंगे इससे कहीं न कहीं ये डिर लगने लगा कि अगर हमें खत्म करने का सवाल आया तो ये पल भर भी इंतजार नहीं करेंगे तब मैंने पलट कर उनकी तरफ देखा और क्या बताऊं बस परदाश्ट नहीं हो रहा था खुद मर जाना बहुत आसान होता है लेकिन अपने परिवार को या किसी अपने को मरते हुए नहीं देखा जाता लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ समझोते की उमीद फिर तूट गई बातचीत पूरी तरह से भंग हो गई थी रहाई का इंतजार कर रहे 35 चिने हुए यात्रियों को वापस विमान में धकेल दिया गया काफी शोर मच रहा था मैंने देखा कि बच्चों और महिलाओं को वापस एकॉनमिक क्लास में धकेला जा रहा था तब मुझे लगा कि कुछ गड़बड हो गई है बड़ी अजीब सी स्थिती थी जिससे बयान नहीं किया जा सकता उनके और भारत सरकार के बीच बाद चीज रुख गई थी अब वो लोगों को मारने वाले थे पता नहीं वो लोगों को चुनचुन कर मारते या फिर प्लेन से बाहर फेक देते या प्लेन को बहुत उचाई पर ले जाकर उड़ा देते मुझे अच्छे तरह याद है पूरे विमान में बिलकुल सन्नाटा पहला था कहीं से भी ये नहीं लगता था कि विमान में करीब दो सो लोग बैठे थे तो क्या यही अंत था क्या आई सी एट वन फोर के यात्रियों और करमचारियों का सफर यहीं खत्म होने वाला था अफगानिस्तान में कंधार में हाईजाकर्स और भारत सरकार के वारताकारों के बीच बात चीट तूट गई थी हाईजाकर्स ने पैसेंजर्स से कह दिया था कि वो एक एक करके उन्हें मार देंगे अचानक हालात बदलने से सहमे हुए यात्री मौत के सन्नाटे में अपनी बारी का इंतजार करने लगे वक्त गुजरता जा रहा था कोई हल चल नहीं थी सब लोग बैठे हुए थे बस इंतजार कर रहे थे कि कुछ होगा कुछ होगा लेकिन कुछ नहीं हुआ वो वापस आया और बोला कि नजाने किसकी दुआएं काम आ गई हैं लगता है कि बाच्चीत फिर से शुरू होने वाली है फिर करीब तीन चार घंटे बाद हमें बताया गया कि हमारे लिए एक खुशखबरी है भारल सरकार ने उनकी मांगे माली है और अब हम जल्दी ही आज़ाद कर दिये जाएंगे यात्रियों को छोड़ दिया गया लेकिन किसकी मतपर तालिबान और अपहरन करताओं के साथ बाच्चीत के बाद समझछा हुआ हुआ है कि तीन उगरवादियों के बदले सभी बंधर छोड़ दिये जाएंगे तीन उस समय छोड़े जाने वाले तीन आतंकवादी थे मौलाना मसूद अजहर जिस पर हरकत المجाहिदीन का सदस से होने का आरोब था उमर शेख लंदन स्कूल आफ एकोनामिक्स में पढ़ा ब्रिटिश नागरिक जो मौलाना मसूद अजहर का कट्टर चेला था और जिसे कश्मीर में विदेशी नागरिकों के अफरन के आरोप में गिरफतार किया गया था तीसरा कैदी मुश्ताक एहमद जर्गर अलुमर मुजाहिदीन उगरवादी गुट का मुख्य कमांडर था जिसे कश्मीर में आतंकवादी हमलों के लिए पकड़ा गया था मेरे ख्याल से वो समझहोता भारत के लिए सबसे बुरा था वाकई में सबसे बुरा था और मेरी राय में उसकी कोई जरूरत नहीं थी ये समझहोता इसलिए करना पड़ा क्योंकि एकदम बे सिर पैर की समय सीमा तै कर दी गई थी प्रधान मंत्री ने बयान दिया था कि हम नहीं चाहते कि यात्री बंधक बनकर निया साल मनाए मानलो हम कहते हैं कि ठीक है हम आपकी बात नहीं मानेंगे तो लोग हमें ऐसा करने नहीं देते हमें बातचीत पर मजबूर किया जाता और जब बातचीत होती है तो फिर तो ऐसा ही होता है भारत के अलग-अलग हिस्सों में जेलों से तीन आतंकवादियों को छोड़ा कर दिल्ली लाया गया जहां से उन्हें विमान से कंधार ले जाया गया कुछ ही घंटों बाद रिहा किये गए आतंकवादी और अफरन करता तालिबान लड़ाकूँ के संडरक्षन में आजादी से कंधार से रवाना हो गए IC 814 में यात्री और करमचारी अपनी रिहाई से खुश थे एक यात्री ने रिहाई के कुछ ही समय बाद विमान में खुशी के पल इन दुरलब तस्वीरों में खैद कर लिये थे उन्हों ने जैसे ही कहा कि तुम आजाद हो तो हमें बहुत अच्छा लगा सब एक दूसरे से हाथ मिलाने लगे एक दूसरे के गले लगने लगे उस समय हमें बहुत ही अच्छा लग रहा था अचानक ऐसा लगा कि शरीर में जान ही नहीं रही हम उडने लगे थे क्योंकि सारा तनाव गाइब हो चुका था नए साल से एक दिन पहले और IC814 के अफरन के आठ दिन बाद एक को छोड़कर सभी यात्री और करमचारी सुरक्षित भारत पहुच गए उनका सफर पूरा हो गया था डेली एरपोर्ट पर हजारों लोगों ने उनका शानदार स्वागत किया ये जशन रात भर और नई सदी की सुबह तक चलता रहा लेकिन एक सवाल सभी को सता रहा था भारत सरकार ने IC814 के यात्रियों और करमचारीों की जान के बदले तीन खतरनाका तंकवादियों को छोड़कर कहीं कोई गलती तो नहीं की इस सवाल का कोई सही जवाब नहीं है लेकिन आज हम जो कुछ जानते हैं अगर उस समय फैसला लेने वालों को वो जानकारी होती तो क्या IC814 की कहानी का अंध कुछ अलग होता मौलाना मसूद अजहर पाकिस्तान लोट गया रिहाई के बाद उसने बहुत चल्द उगरवादी संगठन जैश महम्मद बना लिया जैश पर 13 दिसंबर सन 2001 को भारतिय संसत पर हुए हमले के साथ साथ कई हमलों में शामिल होने का आरोप है संसत पर हुए हमले में साथ मासूम मारे गए और 18 घायल हुए जम्मू कश्मीर विधान सभा पर हमले में भी जैश का हाथ था मौलाना मसूद अजहर अब पाकिस्तान में आजादी से रहता है उमर शेख 11 सितंबर को वोर्ल ट्रेड सेंटर से ठकराने वाले दो में से एक विमान के पाइलिट मुहम्मद अट्टा का मुख्य फाइनेंसर बताया जाता है उसे अमरीकी पत्रकार डैनियल परल को मारने के जुर्म में मौत की सजा सुनाई गई है मुश्ताक अहमद जर्गर पाकिस्तान के कबजेवाले कश्मीर की राजधानी मुजफर अबाद में रहता है बताया जाता है कि वो उगरवादी गुड अलुमर मुजाहिदीन को फिर से खड़ा कर रहा है अब ये जाहिर हो चुका है कि पाँचो हाईजैकर्स पाकिस्तानी नागरिक थे जो पाकिस्तान में आजादी से जी रहे बताये जाते हैं इंटरपोल और भारत की सीबी आई ने पाकिस्तान अपचारिक अनुरोध किये हैं कि उन्हें पकड़कर भारत को सौप दिया जाए लेकिन इन अनुरोधों की कोई सुनवाई नहीं हुई कोई नहीं जानता कि दिसंबर 1999 के बाद उन्होंने क्या किया IC814 का हादसा उनके लिए शान का मौका था इस सवाल का पक्ता जवाब तो अभी तक नहीं मिला कि हाईजैकर्स, रिवॉल्वर और हथगोले विमान में कैसे ले गए लेकिन IC814 के अफरण के बाद नेपाल सरकार ने काट मांडू के त्रिभुवन अंतर राष्ट्री हवाई यड्डे पर सुरक्षा इंतजाम काफी सخت कर दिये इंडियन एरलाइन्स ने नेपाल के लिए अपनी ओडाने स्थगित कर दी लेकिन 6 महीने बाद उन्हें फिर से शुरू कर दिया इंडियन एरलाइन्स के करमचारी विमान में सबार होने से पहले सभी यात्रियों की दोबारा जांच करते हैं और भारत सरकार ने कुछ उडानों में स्काई मार्शल तैनाद करने का भी फैसला किया ICH-14 में कैप्टन और अफ़रन करताओं के बीच कश्मकश चल रही थी अफ़रन करता पाकिस्तान में लाहौर जाना चाहते थे लेकिन कैप्टन किसी कीमत पर पाकिस्तान नहीं जाना चाहते थे छै महीने पहले ही कश्मीर में कारगिल में भारत और पाकिस्तान के बीच हूनी जंग में सैक्णों लोग मारे गए थे उसके घाव अभी तक ताजा थे मैं लाहौर नहीं जाना चाहता था क्योंकि मैं अपना देश नहीं चोड़ना चाहता था मैं भारत में किसी भी जगह पर उतरने को तेयार था Tाके सुरक्षा कर्मियों को मदद करने का मौका मिल सके लाहौर एटी Сी का रुख कैपटन के काम आया उन्होंने विमान उतारने से मना कर दिया लाहौर ने अपनी वाईू सीमा अपने विमानों के लिए भी बंद कर दी इस बीच यात्री कैविन में एक खतरनाक खेल शुरू हो गया था आठ पुरुश यात्रियों को वहां से उठाकर एक्जेगेटिव कैविन में ले जाया गया उन्हें 27 साल के रिपन कत्याल भी थे जो अपनी पत्नी रचना के साथ हनीमून से लौट रहे थे जैसे ही मेरे को बर्गर अंदर ले गया तो मैंने देखा कि वहां पर तीन लोग पहले से ही थे और उसने मेरे दोनों हाथ पीछे खीच कर नाइलॉन की रसी से बांदिये फिर सीट पीछे करने का बटन दबाया और बिल्कुल बैक में ले जाकर सीट फ्लैट कर दी और बेल्ट बांदी मुझे यात्री कैबिन की हल चल से बेखबर कैप्टन ने वक्त गुजारने का फैसला किया मैंने अपनी रफ्तार करीब 40 प्रतिशत कम कर दी क्योंके मैं डिल्ली यामरिसर कहीं भी उतरने के लिए ज्यादा से ज्यादा समय लेना चाहता था ताकि वहां तैयारियां हो सके लेकिन आई सी एट वन फोर में इंधन तेजी से खत्म हो रहा था क्याक्टन के सामने ज्यादा विकल्प नहीं थे लिकिन अफरन करता अड़े हुए थे वो विमान को भारत में उतारने को तैयार नहीं थे फिर ये गतिरोध कैसे तूटा आखिर कौन चुका नेपाल में काटमांडू से भारत में नई दिल्ली के रास्ते में इंडियन एर लाइन्स की ओडान आई सी एट वन फोर पर पांच अफरन करताओं ने कबजा कर लिया था वो रिवॉल्वर, चाकू और हधकोले लेकर विमान में घुस कए थे अब हरन करताओं की मांग थी के पाइलिट्स विमान को पाकिस्तान में लाहौर ले जाएं लेकिन पाकिस्तानी अधिकारियों ने अपनी वायू सीमा बंद कर दी और विमान उतारने से इंकार कर दिया इंधन तेजी से खत्म हो रहा था इसलिए कैप्टन शरन के सामने एक ही रास्ता था कि विमान को लाहौर से पचास किलो मिटर पूर्व उत्तर में भारत में अमरिच सर में उतार लें लेकिन अपहरण करताओं को डर था कि भारत ये सुरक्षा बल विमान में खुस जाएंगे इसलिए वो भारत में उतरना नहीं चाहते थे मैंने हाथ जोड़े कि मुझे विमान उतारने दो नहीं तो सब मारे जाएंगे लेकिन वो अमरिच सर में नहीं उतरना चाहते थे उन्होंने दो तीन मिनट लिए सारे हाईजैकर्स पीछे जमा हुए कुछ बाचीत की फिर वो अंदर आए उन्होंने पूछा तुम्हें यकीन है कि विमान को इंधन मिल जाएगा मैंने कहा कि हाँ मिल जाएगा बस हमें अमरिच सर में उतरने दो कैप्टन की चाल काम कर गई अफरन अब मुझे कुछ फैसला लेना ही था एटी सी कुछ नहीं कर रहा था कोई मदद नहीं मिल रही थी प्लेन के सामने बाउजर नहीं आ रहा था कुछ भी नहीं हो रहा था भारतिय सुरक्षा बलों से जब कोई मदद नहीं मिली तो ये लगने लगा कि हाईजैकर्स सब को मार देंगे तो कैप्टन शरन ने सूच समझ कर जोखिम उठाया और तेजी से पाकिस्तान में लाहौर की तरफ उडान भरी प्लेन में जितना इधन था उससे लाहौर पहुँचने की उमीद बहुत कम थी लिकिन कोई और रास्ता नहीं था भारत ने प्लेन पर कबजा करने और संकट को खत्म करने का इतना अच्छा मौका गवा दिया था पाइलिट यही कहते रहे कि उनके पास बिलकुल भी इंधन नहीं है इसलिए हमें यकीन था कि जब तक हम इंधन नहीं भरेंगे तब तक एरक्राफ्ट किसी भी हालत में नहीं उड़ पाएगा हमने अम्रिस सर में अधिकारियों से कहा कि वो बाउजर के साथ स्नाइपर्स या शार्प शूटर्स को एरपोर्ट ले जाएं और प्लेन के टायर उड़ा दें लेकिन पता नहीं ऐसा क्यों नहीं हुआ कारण तो कई हो सकते हैं लेकिन हमें और क्राइसिस मेनेजमेंट ग्रूप को कोई कारण नहीं बताया गया मैं तो दिल्ली की इस प्रतिक्रिया को और कुछ नहीं बचकान ही कहूँगा पहली सूचना मिलते ही एनेसजी को फुरती से जाने को कहा जाना चाहिए था हाईजेक को खत्म करने की कोई रणनी ती होनी चाहिए थी IC814 अब अमरित सर से करीब 50 किलो मिटर दूर सीमा पार पाकिस्तान में लाहौर जा रहा था लेकिन पाकिस्तान सरकार इस प्लेन को अपने यहां उतारना नहीं चाहती थी जब विमान को मार गिराने की धंकी का कोई असर नहीं हुआ तो पाकिस्तान एरपोर्ट अथारिटीज ने लाहौर हवा यड़े पर देशा बताने के सभी संकेत और लाइट्स बंद कर दी उन्होंने कहा हम तुमें यहां उतरने नहीं दे सकते तुम कहीं और जाओ उन्होंने रन्वे की सारी लाइट्स बंद कर दी, नेविगेशन एट भी बंद कर दी और एपरेन लाइट्स भी बंद कर दी आखिर मैंने दोनों रिजर्व लाइट्स आउन कर दी मेरे पास हवा में रहने के लिए इंधन नहीं था, मुझे फैसला ले नहीं था तब मैं नीचे आने लगा ताकि ऐसी जगहें दिखाई दे जाए जहां मैं इस प्लेन को उतार दो दिशा बताने का कोई संकेत ना होने के कारण पाइलट्स ने विमान को कुछ जगमगाती लाइट्स की तरफ मोड दिया उन्होंने सोचा के ये लाहोर का रन्वे है लिकिन जब विमान बेहद नीचे आ गया तब पाइलट्स ने देखा के उन्होंने बड़ी भारी भूल कर दी है पाकिस्तान एरपोर्ट अथारिटीज अब समझ गई थी के पाइलट्स के पास कोई रास्ता नहीं है अगर आइसी 814 को उतरने की अजाज़त न दी गई तो वो जमीन पर क्रैश कर जाएगा करताओं ने कैप्टन की इस गैरिंटी पर विमान को अमरिच सर में उतारने की इजाज़त दे दी के फॉरण इंधन मिल जाएगा अब मुझे लगा के हम यहां से नहीं उड़ेंगे मुझे उमीद थी कि वहां कुछ मदद मिल जाएगी और हाइजैकिंग का ये नाटा कमरिच सर में खत्म हो जाएगा नई दिल्ली में प्रधान मंत्री वाजपई की अध्यक्षता में इंडियन क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रूप ने अमरिच सर में स्थानिय पुलिस को विमान में घुसने की इजाज़त नहीं दी उसकी जिद थी कि भारत की तेज तर्रार एंटी हाईजैकिंग फोर्स किसी भी तरह से राजासासी एरपोर्ट पर रोक न था दिल्ली के निर्देश पर अमरिच सर में अधिकारी इंधन टैंकर भीजने में देरी करके वक्त गुजारने लगे लेकिन इस देरी से अफरन करताओं की खीज और गुस्सा बढ़ने लगा प्लेन आधे घंटे से ज्यादा वक्त तक अमरिच सर में खड़ा रहा लेकिन कोई टैंकर दिखाई नहीं दिया हाई जैकर्स को यकीन हो गया कि भारतिये कमांडो विमान में घुसने की तैयारी कर रहे हैं उन्होंने IC814 के पाइलट को उड़ान भरने का आदेश दिया उन्हें इंधन खत्म होने की कोई परवाह नहीं थी पर पाइलट ने हार नहीं मानी IC814 पर पाइलट्स और अफरन करताओं के बीच खीचतान खत्म होने वाली थी और उसके नतीजे खतरनाक होने वाले थे पाइलट ने जहाज नहीं उड़ाया तो अल अफरन इतनी देर में क्या होता है कि मार देंगे कि कहने के बाद वो एक डॉक्टर टेलरिस्ट मतलब डॉक्टर नाम से था तो वो आता है तो वो यहां पे रिपिन कत्याल की छाती में उसने काफी ज़्यादा अटेम्ट कर दि फ्लाइट इंजिनियर जागिया को हाईजैकर्स के इस दावे की पुष्टी करने के लिए भेजा गया कि वो पैसेंजर्स को मार रही हैं जागिया वहां की हालत देखकर सक्ते में आ गए हाईजैकर्स ने मौत की गिनिती शुरू कर दी अगर तीस से जीरो तक गिनने में हवाई जहाज नहीं उड़ा तो वो पहले पाइलट्स को मारेंगे और फिर हर यात्री को गोली मार देंगे 1999 में क्रिसमस से एक दिन पहले इंडियन एर लाइन्स की नई दिल्ली तपकी इस उड़ान की यात्रियों के लिए सवा घंटे का ये छोटा सा सफर खौफ और आतंक का लंबा सफर होने वाला था इन में से सभी यात्री अपनी मंजिल तक जिन्दा पहुँचने वाले नहीं थे अगले कुछ घंटों और दिनों की घटनाएं बहुत दूर तक अपना असर छोड़ने वाली थी आतंक के इस नाटक का अंत सारी दुनिया के लिए बेहद घातक असर छोड़ गया और आतंक के इतिहास में एक और अठ्याएं लिखा गया नेपाल में काठ मांडू के त्रिभुवन अंतर राष्ट्रिय हवाई यड़े पर इंडियन एर लाइन्स की ओडान IC 814 रवानगी की तैयारी में थी एक घंटा बीस मिनट में ये विमान भारत में नई दिल्ली पहुँचने वाला था कॉक्पिट में कैप्टन देवी शरन, को पाइलिट सिंग और फ्लाइट इंजिनियर जागिया उडान से पहले की जाजबर ताल कर रहे थे विमान के 178 तर यात्रियों में से ज्यादा तर नेपाल में छुट्टियां बिता कर लौट रहे थे क्रिसमस का मौका था, नई सदी बस हफ़ते भर दूर थी और सब मस्ती के मूड में थे शाम चार बजे के बाद जब IC814 उडान काट मांडू से रवाना हुई तो किसी ने सूचा भी नहीं था कि इसके साथ कोई अन्होनी होने वाली है बहुत जल्द ये विमान भारती वायू सीमा में आ गया कैबिन में फ्लाइट अटेंडेंस ने ड्रिंक सर्विस शुरू कर दी इतनी छोटी उडान में ये काम फुर्ती से निप्टाना जरूरी होता है दिल्ली कार्टमंडू सेक्टर में सर्विस ठीक ठाक चल रही थी मैंने सूचा कैप्टन्स को कुछ चाय काफी दे दी जाए चीफ स्टीवर्ड अनिल शर्मा पाइलट्स को चाय देने के लिए कॉक्पिट में पहुँचे लेकिन जब वो बाहर निकले तो IC814 में सवार सभी लोगों की जिन्दगी हमेशा के लिए बदल चुकी थी मैंने जैसे ही गैली की तरफ मू किया तो मास्क पहने हुए एक आदमी दिखाई दिया वो नाटे कतका था और उसने चश्मा पहना था मुझे लगा कि मुझे फॉरण कैप्टन्स को बताना चाहिए मैंने इंटरकॉम के तरफ हाथ पढ़ाए जब अनिल शर्मा लोट रहे थे तब ही मैंने देखा कि एक आदमी कॉक्पिट में घुस रहा है पल भर के लिए मैं सहम गया मैं समझ गया था कि प्लेन हाईजेक हो गया है उसने कहा कि कोई हरकत नहीं होनी चाहिए प्लेन को बस पश्चिम की तरफ ले चलो लेकिन वो अकेला नहीं था हथियारों से पूरी तरह लैस चार और अपहरन करता थे जिन्होंने बड़ी बेरहमी से विमान पर कबजा कर लिया आवाज आ रही थी कि खाना जल्दी नीचे फैंको सीटों के नीचे फैंको जल्दी नीचे फैंक तो वो बड़ी जोर से चला रहे थे इसलिए हमने जल्दबाजी में हर बड़ी में खाना फैकने शुरू कर दिया फिर हम से सीटे बदलने को कहा गया बच्चे मुझसे दूर हो गए अब वो पीछे बैठे थे हमारे बीच कोई संपर्क नहीं रहा मैंने सोचा चलो देखते हैं कि वो क्या करते हैं मैं कोई हरकत नहीं कर सकता था क्योंकि अकेले कुछ नहीं किया जा सकता था मुझे सबसे ज्यादा फिक्र अपनी बेटी की थी वो मेरे पास नहीं थी पता नहीं उसका क्या हुआ वो बहुत दूर थी मैंने अपनी आखों की पट्टी हटाई और इस तरह हाथ उटा कर खड़ा हो गया और फौरन ही वो आदमी मुझ पर लबका और रिवालवर तान कर बोला चुप चाप बैट जो वरना गोली मार दूँगा सुलिया तब उसे मेरी आवास में कुछ खुसा कुछ फिक्र कुछ खौफ ये सब महसूस हुआ शायद उसे लग गया की ये आदमी नहीं माने का उसने कहा जल्दी से देख और बैठ जा मैंने नजर घुमाई उनकी तरफ देखा वो दोनों वहाँ आराम से बैठे हुए थे फिर मैं वापस अपनी सीट पर बैठ गया कॉक्पिट में कैप्टन शरन किसी तरह अभारन करताओं को समझाने की कोशिश कर रहे थे कि विमान को उनकी मर्जी के मताबिक पाकिस्तान में लाहूर ले जाने लायक एंधन नहीं है उसमें पूछा तुम्हरे पास कितना एंधन है मैंने कहा कि दिली तक का एंधन है उसमें पूछा कि अगर दिली नव तरफ तर तो और कहा जा सकते हैं उसे मालुम था कि हम बंबई या एहमदबाद जा सकते हैं। मैंने कहा एहमदबाद। फिर उसने कहा कि अगर एहमदबाद ये बंबई जा सकते हैं तो लाहुर क्यों नहीं जा सकते। डिली से बंबई के मुकाबले लाहुर ज्यादा खरीब है। अपहरन करताओं की नजर बचा कर उन्होंने एक एमर्जेंसी चांसपॉंडर तबाया जिससे भारतिय एर ट्राफिक कंट्रोलर समझ गए कि आईसी 814 का अपहरन हो गया है कर दो झा ये सुटना अपहरन हो बच़ सुना झाफिक कर उसिर खेवरे आपहरन हो प Wisconsin इन्डियन एरलाइन्स की नई दिल्ली तक की इस उडान की यात्रियों के लिए सवा घंटे का ये छोटा सा सफर, खौफ और आतंक का लंबा सफर होने वाला था इन में से सभी यात्री अपनी मंजिल तक जिन्दा पहुँचने वाले नहीं थे अगले कुछ घंटों और दिनों की घटनाएं बहुत दूर तक अपना असर छोड़ने वाली थी आतंक के इस नाटक का अंत सारी दुनिया के लिए बेहद घातक असर छोड़ गया और आतंक के इतिहास में एक और अठ्याई लिखा गया नेपाल में काठ मांडू के त्रिभुवन अंतर राष्ट्रिय हवाई यड़े पर इंडियन एर लाइन्स की ओडान IC814 रवानगी की तैयारी में थी एक घंटा बीस मिनट में ये विमान भारत में नई दिल्ली पहुँचने वाला था कॉक्पिट में कैप्टन देवी शरन, को पाइलिट सिंग और फ्लाइट इंजिनियर जागिया उडान से पहले की जाजबर ताल कर रहे थे विमान के 178 तर यात्रियों में से ज्यादा तर नेपाल में छुट्टियां बिटा कर लौट रहे थे क्रिस्मस का मौका था, नई सदी बस हफ़ते भर दूर थी और सब मस्ती के मूड में थे शाम चार बजे के बाद जब IC814 उडान काट मांडू से रवाना हुई तो किसी ने सोचा भी नहीं था कि इसके साथ कोई अन्होनी होने वाली है बहुत जल्द ये विमान भारती ये वायू सीमा में आ गया कैबिन में फ्लाइट अटेंडेंट्स ने ड्रिंक सर्विस शुरू कर दी इतनी छोटी उडान में ये काम फूरती से निप्टाना जरूरी होता है दिल्दी काटमंडू सेक्टर में सर्विस ठीक ठाक चल रही थी मैंने सूचा कैप्टन्स को कुछ चाय काफी दे दी जाए चीफ स्टीवर्ड अनिल शर्मा पाइलट्स को चाय देने के लिए कॉक्पिट में पहुँचे लेकिन जब वो बाहर निकले तो आई सी एट वन फोर में सवार सभी लोगों की जिन्दगी हमेशा के लिए बदल चुकी थी मैंने जैसे ही गैली की तरफ मू किया तो मास्क पहने हुए एक आदमी दिखाई दिया वो नाटे कतका था और उसने चश्मा पहना था मुझे लगा कि मुझे फॉरन कैप्टन्स को बताना चाहिए मैंने इंट्रकॉम के तरफ हाथ पढ़ाए जब अनिल शर्मा लोट रहे थे तब ही मैंने देखा कि एक आदमी कॉक्पिट में घुस रहा है पल भर के लिए मैं सहम गया मैं समझ गया था कि प्लेन हाईजैक हो गया है उसने कहा कि कोई हरकत नहीं होनी चाहिए प्लेन को बस पश्चिम की तरफ ले चलो लेकिन वो अकेला नहीं था हथियारों से पूरी तरह लैस चार और अभरन करता थे जिन्होंने बड़ी बेरहमी से विमान पर कब्जा कर लिया आवाज आ रही थी कि खाना जल्दी नीचे फैंको सीटों के नीचे फैंको जल्दी नीचे फैंक तो वो बड़ी जोड से चला रहे थे इसलिए हमने जल्दबाजी में हरबड़ी में खाना फैकने शुरू कर दिया फिर हम से सीटे बदलने को कहा गया बच्चे मुझसे दूर हो गए अब वो पीछे बैठे थे हमारे बीच कोई संपर्क नहीं रहा मैंने सोचा चलो देखते हैं कि वो क्या करते हैं मैं कोई हर्कत नहीं कर सकता था क्योंकि अकेले कुछ नहीं किया जा सकता था मुझे सबसे स्यादा फिक्र अपनी बेटी की थी वो मेरे पास नहीं थी पता नहीं उसका क्या हुआ वो बहुत दूर थी मैंने अपनी आखों की पट्टी हटाई और इस तरह हाथ उटा कर खड़ा हो गया और फॉरन ही वो आदमी मुझ पर लबका और रिवालवर तान कर बोला चुप चाप बैठ जाओ वरना गोली मार दूँगा सुलिया तब उसे मेरी आवास में कुछ खुसा कुछ फिक्र कुछ खौफ ये सब महसूस हुआ शायद उसे लग गया कि ये आदमी नहीं मानेगा उसने कहा जल्दी से देख और बैठ जा मैंने नजर गुमाई उनके तरफ देखा वो दोनों वहां आराम से बैठे हुए थे फिर मैं वापस अपनी सीट पर बैठ गया कॉपपिट में कैप्टन शरन किसी तरह अपहरन करताओं को समझाने की कोशिश कर रहे थे कि विमान को उनकी मर्जी के मताबिक पाकिस्तान में लाहौर ले जाने लायक इंधन नहीं है उसने पूछा तुम्हरे पास कितना इंधन है मैंने कहा कि दिल्ली तक का इंधन है उसने पूछा कि अगर दिल्ली ना उतर पहे तो और कहा जा सकते है उसे मालुम था कि हम बंबई या एहमदाबाद जा सकते हैं मैंने कहा एहमदाबाद फिर उसने कहा कि अगर एहम्दाबाद ये बंबई जा सकते हैं तो लाहॉर क्यों नहीं जा सकते डिली से बंबई के मुकाबले लाहॉर ज्यादा खरीब है भारती उप महधवीत में रात हो गई थी IC 814 अपनी मंजिल से अंजान अब भी पश्चिम की तरफ जा रहा था विमान में सवार 189 यात्रियों और करमचारियों को कुछ खतरनाक हतियार बंद लोगों ने बंधग बना रखा था कॉक्पिट में कैप्टन शरण खतरनाक खेल खेल रहे थे अपहरण करताओं की नजर बचा कर उन्होंने एक एमर्जेंसी ट्रांस्पॉंडर टबाया जिससे भारतीय एर ट्राफिक कंट्रोलर समझ गए कि IC 814 का अपहरण हो गया है IC 814 में कैप्टन और अपहरण करताओं के बीच कश्मकश चल रही थी अपहरण करता पाकिस्तान में लाहौर जाना चाहते थे लेकिन कैप्टन किसी कीमत पर पाकिस्तान नहीं जाना चाहते थे 6 महीने पहले ही कश्मीर में कारगिल में भारत और पाकिस्तान के बीच हूनी जंग में सैक्णों लोग मारे गए थे उसके घाव अभी तक ताजा थे मैं लाहॉर नहीं जाना चाहता था क्योंकि मैं अपना देश नहीं छोड़ना चाहता था मैं भारत में किसी भी जगहें पर उतरने को तयार था ताकि सुरक्षा कर्मियों को मदद करने का मौका मिल सके लाहॉर एटी सी का रुख कैप्टन के काम आया उन्होंने विमान उतारने से मना कर दिया लाहॉर ने अपनी वाईू सीमा अपने विमानों के लिए भी बंद कर दी इस बीच यात्री कैबिन में एक खतरनाग खेल शुरू हो गया था आठ पुरुश यात्रीयों को वहाँ से उठाकर एक्जेगेटिव कैबिन में ले जाया गया उनमें 27 साल के रिपन कत्याल भी थे जो अपनी पत्नी रचना के साथ हनीमून से लौट रहे थे जैसे ही मेरे को बर्गर अंदर ले गया तो मैंने देखा कि वहाँ पर तीन लोग पहले से ही थे और उसने मेरे दोनों हाथ पीछे खीच कर नाइलॉन की रसी से बांदिये फिर सीट पीछे करने का बटन दबाया और बिल्कुल बैक में ले जाकर सीट फ्लैट कर दी और बेल्ट बांदी मुझे यात्री कैबिन की हल चल से बेखबर कैप्टन ने वक्त गुजारने का फैसला किया मैंने अपनी रफ्तार करीब 40% कम कर दी क्योंके मैं दिल्ली यामरिसर कहीं भी उतरने के लिए ज्यादा से ज्यादा समय लेना चाहता था ताकि वहां तैयारिया हो सके लेकिन आई सी एट वन फोर में इंधन तेजी से खत्म हो रहा था कैटन के सामने ज्यादा विकल्प नहीं थे लिकिन अफरन करता अड़े हुए थे वो विमान को भारत में उतारने को तैयार नहीं थे फिर ये गतिरोध कैसे तूटा आखिर कौन चुका नेपाल में काटमांडू से भारत में नई दिल्ली के रास्ते में इंडियन एर लाइन्स की ओडान आई सी एट वन फोर पर पांच अफरन करताओं ने कबजा कर लिया था वो रिवॉल्वर, चाकू और हधकोले लेकर विमान में घुस गए थे अब हरन करताओं की मांग थी के पालिट्स विमान को पाकिस्तान में लाहौर ले जाएं लेकिन पाकिस्तानी अधिकारियों ने अपनी वायू सीमा बंद कर दी और विमान उतारने से इंकार कर दिया इंधन तेजी से खत्म हो रहा था इसलिए कैप्टन शरण के सामने एक ही रास्ता था कि विमान को लाहौर से पचास किलूमीटर पूर्व उत्तर में भारत में अमरिच सर में उतार लें लेकिन अपहरण करताओं को डर था कि भारत ये सुरक्षा बल विमान में खुस जाएंगे इसलिए वो भारत में उतरना नहीं चाहते थे मैंने हाथ जोड़े कि मुझे विमान उतारने दो नहीं तो सब मारे जाएंगे लेकिन वो अमरिच सर में नहीं उतरना चाहते थे उन्होंने दो तीन मिनट लिए सारे हाईजैकर्स पीछे जमा हुए कुछ बाचीत की फिर वो अंदर आए उन्होंने पूछा तुम्हें यक्रीन है कि विमान को इंधन मिल जाएगा मैंने कहा कि हाँ मिल जाएगा बस हमें अमरिच सर में उतरने दो कैप्टन की चाल काम कर गई अफरन करताओं ने कैप्टन की इस गैरिंटी पर विमान को अम्रिच सर में उतारने की इजाज़त दे दी कि फॉरन इंधन मिल जाएगा अब मुझे लगा के हम यहां से नहीं उड़ेंगे मुझे उमीद थी कि वहां कुछ मदद मिल जाएगी और हाइजैकिंग का ये नाटा कमरिच सर में खट्ब हो जाएगा नई दिल्ली में प्रधान मंत्री वाजपेई की अध्यक्षता में इंडियन क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रूप ने अमरिच सर में स्थानिय पुलिस को विमान में घुसने की अजाज़त नहीं दी उसकी जिद थी कि भारत की तेज तर्रार एंटी हाईजैकिंग फोर्स नाशनल सेक्यूरिटी गार्ड या एनसजी दिल्ली से अमरिच सर जाएगी और ये बड़ी महंगी भूल साबित हुई मुझे दिल्ली से संदेश मिला की एनसजी आ रही है तो हमें उनका इंथजार करना था और तब तक प्लेन को किसी भी दरहा से राजासासी एरपोर्ट पर रोकना था दिल्ली के निर्देश पर अमरिच सर में अधिकारी इंधन टैंकर भेजने में देरी करके वक्त गुजारने लगे लेकिन इस देरी से अफरन करताओं की खीज और गुस्सा बढ़ने लगा प्लेन आधे घंटे से ज्यादा वक्त तक अमरिच सर में खड़ा रहा लेकिन कोई टैंकर दिखाई नहीं दिया हाई जैकर्स को यकीन हो गया कि भारत ये कमांडो विमान में घुसने की तैयारी कर रहे हैं उन्होंने IC814 के पाइलट को उड़ान भरने का आतेश दिया उन्हें इंधन खत्म होने की कोई परवाह नहीं थी पर पाइलट में हार नहीं मानी IC814 पर पाइलट्स और अफ़रन करताओं के बीच खीचतान खत्म होने वाली थी और उसके नतीजे खतरनाक होने वाले थे पाइलट ने जहाज नहीं उड़ाया तो अल अफ़रन इतनी देर में क्या होता है कि मार देंगे के कहने के बाद वो एक डॉक्टर टेरिरिस्ट मतलब डॉक्टर नाम से था तो वो आता है तो वो यहां पे रिपिन कत्याल की छाती में उसने काफी ज़्यादा अटेम्ट कर दिया फ्लाइट इंजिनियर जागिया को हाई जैकर्स के इस दावे की पुष्टी करने के लिए भेजा गया के वो पैसेंजर्स को मार रही हैं जागिया वहां की हालत देखकर सक्ते में आ गए हाई जैकर्स ने मौत की गिनती शुरू कर दी अगर तीस से जीरो तक गिनने में हवाई जहाज नहीं उड़ा तो वो पहले पाइलट्स को मारेंगे और फिर हर यात्री को गोली मार देंगे अब मुझे कुछ फैसला लेना ही था एटीसी कुछ ने कर रहा था कोई मदद नहीं मिल रही थी प्लेन के सामने बाउजर नहीं आ रहा था कुछ भी नहीं हो रहा था भारत ये सुरक्षा बलों से जब कोई मदद नहीं मिली तो ये लगने लगा के हाईजैकर्स सब को मार देंगे तो कैप्टन शरण ने सूच समझकर जूख हिम उठाया और तेजी से पाकिस्तान में लाहौर की तरफ उडान भरी प्लेन में जितना इधन था उस से लाहौर पहुँचने की उमीद बहुत कम थी लेकिन कोई और रास्ता नहीं था भारत ने प्लेन पर कबज़ा करने और संकट को खत्म करने का इतना अच्छा मौका गवा दिया था पाइलिट यही कहते रहे कि उनके पास बिलकुल भी इंधन नहीं है इसलिए हमें यकीन था कि जब तक हम इंधन नहीं भरेंगे तब तक एरक्राफ्ट किसी भी हालत में नहीं उड़ पाएगा हमने अम्रिस सर में अधिकारियों से कहा कि वो बाउजर के साथ स्नाइपर्स या शार्प शूटर्स को एरपोर्ट ले जाएं और प्लेन के टायर उड़ा दें लेकिन पता नहीं ऐसा क्यों नहीं हुआ कारण तो कई हो सकते हैं लेकिन हमें और क्राइसिस मेनेजमेंट ग्रूप को कोई कारण नहीं बताया गया मैं तो दिल्ली की इस प्रतिक्रिया को और कुछ नहीं बचकाना ही कहूंगा पहली सूचना मिलते ही एनेस जी को फुर्ती से जाने को कहा जाना चाहिए था हाईजेक को खत्म करने की कोई रणनीटी होनी चाहिए थी आईसी एट वन फोर अब अमरित सर से करीब पचास किलो मिटर दूर सीमा पार पाकिस्तान में लाहौर जा रहा था लेकिन पाकिस्तान सरकार इस प्लेन को अपने यहां उतारना नहीं चाहती थी जब विमान को मार गिराने की धंकी का कोई असर नहीं हुआ तो पाकिस्तान एरपोर्ट अथारिटीज ने लाहौर हवा यड़े पर दिशा बताने के सभी संकेत और लाइट्स बंड कर दी उन्होंने कहा हम तुमें यहां उतरने नहीं दे सकते तुम कहीं और जाओ उन्होंने रनवे की सारी लाइट्स बंड कर दी, नैविगेशन एड भी बंड कर दी और एपरेन लाइट्स भी बंड कर दी आखिर मैंने दोनों रिजर्व लाइट्स आउन कर दी मेरे पास हवा में रहने के लिए इंधन नहीं था, मुझे फैसला ले नहीं था तब मैं नीचे आने लगा, ताकि ऐसी जगहें दिखाई दे जाए, जहां मैं इस प्लेन को उतार दूँ दिशा बताने का कोई संकेत ना होने के कारण पाइलट्स ने विमान को कुछ जगमगाती लाइट्स की तरफ मोड दिया उन्होंने सोचा के ये लाहौर का रन्वे है, लिकिन जब बिमान बेहद नीचे आ गया, तब पाइलट्स ने देखा के उन्होंने बड़ी भारी भूल कर दी है पाकिस्तान एरपोर्ट अथारिटीज अब समझ गई थी के पाइलट्स के पास कोई रास्ता नहीं है, अगर आइसी 814 को उतरने की अजाज़त न दी गई, तो वो जमीन पर क्रैश कर जाएगा एटीसी वाले समझ गए के मैं इतना नीचे आगया हूँ कि इस बात की पूरी संभावना है के प्लेइन क्रैश लैंड कर जाए, तब उन्होंने कहा कि आपके लिए रनवे खुला है, रनवे पर आओ लैंड करने के कुछी सेकिंड बाद, शायद मेरा दाहिना एंजिन ठप हो गया, क्योंकि इंधन बिलकुल नहीं था कैप्टन की चाल रंग लाई, आईसी 814 सुरक्षित लाहौर में उतर गया, लिकिन ये पड़ाव कुछ ही देर का था उधर पीछे कैबिन में खून से लटपत घायल यात्री अंतिम सांसे ले रहे थे, उनकी जान बचाने के लिए फौरण चिकितसा की जरूरत थी लेकिन पाकिस्तानी अधिकारी जल्दी से जल्दी इस विमान को अपने यहां से रवाना करने को उताव ले थे मैंने एटी सी से अनुरोद किया, मैं गिलगड़ाया के सीड़ी भेज दीजिए मैं चाहता हूँ के गायल यात्री, कुछ बज़र्ग, महिलाएं और बच्चों को यहां उतार दिया जाए लेकिन वो नहीं माने, वो अपनी बात पर अड़े हुए थे, उन्होंने कहा के तुम्हें इंधन चाहिए और हम तुम्हें इंधन देंगे लेकिन तुम्हें यहां किसी को बिलकुल उतारने नहीं देंगे, यहां लाहूर एरपोर्ट पर कोई नहीं उतरेगा पाकिस्तानी नहीं चाहते थे कि इस मामले में किसी भी तरह उनका हाथ दिखाई दे विमान वहां उतारना पड़ा क्यूंकि और कहीं उसे नहीं ले जा सकते थे वो इसे अपने यहां से बगाने को उताब ले थे लाहूर में उतरने के बाद तीन घंटे से भी कुछ कम समय में विमान ने फिर से उडान भरी उधर भारत में इन अफ़ाहूं ने नई दिल्ली हवाई यड़े पर जमा भीड में देहशत पहला दी कि अफ़रन करताओं ने कुछ याक्रियों को मार दिया है अफ़रन करताओं ने कैप्टन को निर्देश दिया कि विमान अफ़गानिस्तान में काबुल ले जाया जाए लेकिन काबुल में रात में विमान को उतारने की सुविधा नहीं थी इसलिए हाई जैकर्स ने पाइलिट को विमान संयुक्त अरब अमिरात में दुबई ले जाने पर मजबूर किया इसी वीच रिपन कत्याल के सीने पर हाई जैकर्स के चाकू के घाव से खून बहुत बह गया था और रात में किसी समय रिपन कत्याल की मृत्य हो गई अमरित सर में विमान में घुसने का मौका गवाने के बाद भारत सरकार में सैयुक तरब अमिरात के अधिकारियों को समझाने की कोशिश की कि वो दुबई में कमान्डो उपरेशन की अजाज़त दे दे UAE की सरकार और दुबई के स्थानी अधिकारी कमांडो कार रवाई की इजास्त देने को पता ही तयार नहीं थे हम चाहते थे कि प्लेन को वहां इतनी देर तक वहां रोका जाए कि हम भारत से कमांडो भेज सकें लेकिन UAE के अधिकारियों ने इंधन के बदले हाईजैकर्स को कुछ यात्रियों की रहाई पर राजी कर लिया गायल यात्रियों को भी उतार लिया गया अलमिनात में उतरने के करीब दस मिनित बाद बर्गर मेरे पास आया और बुला खड़े हो जाओ मैं खड़ा हो गया और जे क्लास तक गया वहां मैंने एक नौजवान को देखा उसकी कमीज उतरी हुई थी और वह खून से लफपत एक सीट पर पड़ा था उस समय मेरा दिल जोर जोर से धड़क रहा था और सच कहूं तो मैं अपनी जान की खैर मना रहा था रिपन कत्याल का शव विमान से उतार दिया गया लेकिन विमान में बैठी उनकी पत्नी को मालूम नहीं था कि रिपन की मात हो गई है हमें ये आदेश मिला कि लाश को स्टेप लेडर के उपर रख दें जो कि प्लेन के पहले दरवाजे के साथ थी रिहा किये गए पैसेंजर्स आराईवल टर्मिनल पर पहुचे और इसी बीच IC 814 इंधन लेकर फिर से अंजानी मन्जिल की तरफ उड़ गया क्रिस्मस का दिन था लेकिन इंडियन एरलाइन्स की उड़ान IC 814 में बचे 162 यात्रियों और कर्मचारियों के लिए खुशी मनाने की कोई वजह नहीं थी 18 घंटों से उनका विमान 5 हतियार बंद अपहरण करताओं के कबजे में था एक यात्री मारा जा चुका था और एक घायल हुआ था लेकिन उनकी मुसीबत कुछ और बढ़ गई थी यात्री नहीं जानते थे के रात भर उत्तर की तरफ उड़ता हुआ IC 814 अफगानिस्तान में कंधार उतर गया है अफगानिस्तान में कट्टर पन्थी इसलामी गुट तालिबान का कबजा था ये खतरनाका तंकवादी उसामा बिन लादेन का भी गड़ था मैंने देखा खुली पिजेरो विमान की तरफ बढ़ रही थी पिजेरो में सवार लोग विमान के खरीब आए और उन्होंने इस तरह से हाथ हिलाए मुक्के हाईजेकर ने उनकी तरफ देखा और उसने भी ऐसे हाथ हिला दिया उस वक्त मेरे हाथ पूँ पूल गए थे मैं समझ गया कि भीतर हाईजेकर्स हैं और बाहर आतंकवादी IC814 के अफरन को 18 घंटे बीथ चुके थे लेकिन हाईजेकर्स के बारे में कोई जानकारी नहीं थी वो कौन थे और वो क्या चाहते थे दुबई में छोड़े गए यात्रियों से मिली जानकारी के आधार पर भारती खुफिया एजिंस को यकीन हो गया कि उनका सामना बेहद प्रशिक्षित और समर्पित फिदाईन आतंकवादीयों से है मैं मनहीमन उन फिदाईन मिशनों के बारे में सोच रहा था जो इसलामी कट्टर पंथियों और उगरवादीयों ने कश्मीर में चलाए थे हरकत उलमुजाहिदीन के पास ऐसे लोग थे जो फिदाईन हमले कर सकते थे ये लोग यात्रियों को नुकसान पहुँचाने पर पूरी तरह उतारू थे और एरक्राफ्ट को विसपोर्ट से उड़ाने का भी इरादा रखते थे इधर भारत में सैकनों लोग रिपन कत्याल की अंतिम यात्रा में शामिल हुए जिन्हें अफ़रण करताओं ने बेरहमी से मार दिया था दुनिया भर में टेलिविजन पर इस अंतियश्टी के द्रिश्वे प्रसारित होते ही भारत सरकार पर इस संकट को सुलजाने के लिए दबाव बढ़ने लगा लेकिन प्रधान मंत्री वाजपई जुकने को तयार नहीं थे ये भी अवी तक नहीं बताया है पर वो जो भी चाथते हैं उसे पाने का ये कोई तरीका नहीं है ये वलत है ऐसे वेश्याना किद्मों के सामने भारत जुकेगा नहीं भारत सरकार अफगानिस्तान में तालिबान शासन को माननेता नहीं देती थी और उसका खुलकर विरूद करती थी लेकिन इस संकट को सुलजाने के लिए उसके साथ बातचीत करना जरूरी था हमें उमीद थी कि भारती अधिकारी जल्दी आएंगे और पूरी गंभीरता से काम करेंगे लेकिन लग रहा है कि वो बेफिक्र है IC814 के अफगानिस्तान में कंधार में उतरने से सिर्फ भारत सरकार को ही बेचानी नहीं थी पता नहीं क्यों हाईजैकर्स भी चाहते थे कि विमान को जल्दी से जल्दी इंधन मिल जाए और वो कंधार से रवाना हो जाएं लेकिन पाइलिट्स ने साथ देने से मना कर दिया वो अड़ गए कि पूरी इंजिनिरिंग जाच कराए बिना अब विमान का उड़ान भरना सुरक्षित नहीं है IC814 यहां से कहीं नहीं जा रहा था लेकिन हाईजैकर्स शांत नहीं बैठे थे वो कॉक्पिट में माजूद ट्रैप डोर के जरिये कारगो होल्ड तक पहुँच गए मुझे ऐसी आवाजें सुनाई दी के कारगो होल्ड में कुछ हो रहा है मैं जानता था कि वहाँ कोई बैग है जिससे वो निकालना चाहते थे आखिर कार हाईजैकर्स ने वो बैग कारगो होल्ड से निकाल लिया सुबह जब मैं कॉक्पिट में गया तो वहाँ तरहें तरहें के हथ्यार पड़े थे अलग अलग रंग के हधगोले थे और कार्टूस फैले पड़े थे अब ये जाहिर हो गया था कि हाईजैक की साज़श बहुत बारीकी से सोच समझ कर बनाई गई थी लेकिन हाईजैकर्स किस हद तक जाने वाले थे और उनका मकसद क्या था उधर दिल्ली में विमान यात्रियों के रिष्टेदार एक जुठ हो गए संकट सुलजाने में भारत सरकार की नाकामे से नाराज रिष्टेदार विदेश मंत्री जस्वंत सिंग के संबाद दाता सम्मेलन में घुस कए और मांग करने लगे कि सरकार यात्रियों को छुड़वाए दुनिया भर में टेलिविजन नेट्वर्क्स पर ये खबरें प्रसारित होने से भारत सरकार पर हाईजैकर्स से बाचीत करने के लिए दबाव बढ़ने लगा आखिरकार भारत सरकार ने वारताकारों की एक टीम बनाई जो IC 814 के अभरण के चौथे दिन 27 दिसंबर को अफगानिस्तान में कंधार पांची तालिबान नहीं जानते थे कि इस दल के साथ हाई कमांडो विमान में छिपे हुए थे भारत सरकार IC 814 पर धावा बोलने को भी तैयार थी वहां उतरते ही हमने देखा कि हमें तालिबान लड़ाकों ने पूरी तरह से गेर लिया था उन्होंने अजीब से कपड़े पहन रखे थे और तरह तरह के हथियारों से लेस थे वो एरक्राफ्ट की हिफासत करने के अंताज में वहां तैनात नहीं थे वो लोग तो एकदम हमले की मुद्रा में थे भारती अवारता कारों के विमान के चारों तरफ तैनात तालिबान लड़ाकों की हमले की मुद्रा के कारण भारत के कमांडोस के लिए फूरती से जपटना मुम्किन नहीं था भारत ये दल के सामने एक ही रास्ता था कि अफरन करताओं से बात चीच शुरू की जाए चीफ जब उनसे बात कर रहा था तो उसने जरूर कोई सुच दबा दिया होगा पूरे प्लेन में उसकी आवा सुनाए दे रही थी वो कह रहा था कि मौलाना के मामले में कोई सौदेबाजी नहीं होगी हमें नहीं मालूम था कि मौलाना कौन था आखिरकार सच्चाई सामने आ गई हाई जैकर्स का मकसद मौलाना मसूद अजहर को छुडवाना था मौलाना कश्मीर घाटी में हमले करने वाले उगरवादी संगठन हरकतुल मुजाहिदीन का सेकरेटरी जेनरल था वो किसी बड़ी फौच का कमांडर नहीं था वो हजारों लोगों का भी कमांडर नहीं था वो तो बस मुठी भर लोगों का ही कमांडर था लेकिन वो इन लोगों को जितनी वफादारी से वैशियाना कदम उठाने को उकसा सकता था उतना कोई और संगठन नहीं उकसा सकता था 1994 में गिरफतार मौलाना मसूद अजहर को जम्मू कश्मीर में कोट भलवाल जील में रखा गया था इसी हिस्से को लेकर भारत और पाकिस्तान के बीच तीन लड़ाईयां हो चुकी है मौलाना को छुड़वाने की कई कोशिशें हो चुकी थी दो बार तो विदेशी परियाटकों को अगवा करके मार डाला गया था एक बार जील तोड़ने की कोशिश हुई जिसमें मौलाना का एक साथी पुलिस के हाथों मारा गया और मौलाना एक तंग सुरंग में फसा रह गया लेकिन इस बार कुछ अलग हिसाब से कोशिश की गई थी भारतिये खुफिया एजिंसियों को ये संसनी खेश सक्चाई भी पता चली कि मुख अफरन करता मौलाना मसूद अजहर का छोटा भाई था मौलाना मसूद अजहर के रहाई हाईजैकर्स की पहली मांग थी मौलाना मसूद अजहर के साथ वो 35 और लोगों की रहाई आतंकवादी सज्जाद अफगानी का ताबूत और भारत से 20 करोड अमरीकी डॉलर की फिरौती चाहते हैं हम कंधार में अपने वारताकारों के जरिये इसका जवाब भेज देंगे इस बीच हमारे देश के भीतर और बाहर भी लोगों को इस बारे में सोचना चाहिए इस बातचीत के बीच अचानक तालिबान के दखल ने सब को चौका दिया तालिबान ने अफ़रन करताउं से कहा के पैसे और सज्जाद अफगानी की लाश की मांग वो छोड़ दें क्योंकि ये इसलाम के खिलाफ है IC 814 की यात्रियों और करमचारियों के अफ़रन का पांचवा दिन था विमान के भीतर हालात बिगड रहे थे और बरदाश्ट के बाहर हो रहे थे मेरे साथ मेरे ब्रदर अनलौ थे और उन्होंने आठ दिनों तक कुछ भी नहीं खाया क्योंकि जितने टाइलर्स थे वो ओवर्फ्लो कर रहे थे अपने परिवार को बंधग देखकर उनकी बेचैनी और उनकी जान खत्रे में देखकर मुझे बहुत बहुत ज़्यादा गुसा आ रहा था लोगोंने तो सारी उमीद छोड़ दी थी मेरी तो ये हालत हो गई थी कि मैं ये सोचने लगा कि अब बहुत हो चुका तुम एरक्राफ्ट उडाना चाहते हो मुझे और दूसरे लोगों को मारना चाहते हो तो मार डालो लेकिन ये सब खत्म करो हमसे अब और नहीं सहा जाता विमान के भीकर के हालात की खबरें जब भारत में रिष्टेदारों और मीडिया तक पहुँचीं तो वारता कारों पर समझोते के लिए दबाव बढ़ने लगा लेकिन दोनों में से कोई भी जुकने को तैयार नहीं था 29 दिसंबर को याने अफरन के छटे दिन जब अफरन करता सदभाव के तौर पर 35 महिलाओं और बच्चों को छोड़ने पर राजी हो गए तो लगा कि कोई हल निकल आया है महिलाओं और बच्चों को अलग करने या छोड़ने का मतलब ये था कि विमान में सिर्फ मर्द बचेंगे इससे कहीं न कहीं ये डेर लगने लगा कि अगर हमें खत्म करने का सवाल आया तो ये पल भर भी इंतजार नहीं करेंगे तब मैंने पलट कर उनकी तरफ देखा और क्या बताओं बस परदाश्ट नहीं हो रहा था खुद मर जाना बहुत आसान होता है लेकिन अपने परिवार को या किसी अपने को मरते हुए नहीं देखा जाता लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ समझोते की उमीद फिर तूट गई बातचीत पूरी तरह से भंग हो गई थी रहाई का इंतजार कर रहे 35 चिने हुए यात्रियों को वापस विमान में धकेल दिया गया काफी शोर मच रहा था मैंने देखा कि बच्चों और महिलाओं को वापस एकॉनमी क्लास में धकेला जा रहा था तब मुझे लगा कि कुछ गड़बड हो गई है बड़ी अजीब सी स्थिती थी जिससे बयान नहीं किया जा सकता उनके और भारत सरकार के बीच बात चीज रुख गई थी अब वो लोगों को मारने वाले थे पता नहीं वो लोगों को चुनचुन कर मारते या फिर प्लेन से बाहर फेक देते या प्लेन को बहुत उचाई पर ले जाकर उड़ा देते मुझे अच्छे तरह याद है पूरे विमान में बिलकुल सननाटा पहला था कहीं से भी ये नहीं लगता था कि विमान में करीब दो सो लोग बैठे थे तो क्या यही अंत था? क्या IC814 के यात्रियों और कर्मचारियों का सफर यहीं खत्म होने वाला था? अफगानिस्तान में कंधार में हाईजैकर्स और भारत सरकार के वारताकारों के बीच बात चीट तूट गई थी हाईजैकर्स ने पैसेंजर्स से कह दिया था कि वो IC करके उन्हें मार देंगे अचानक हालात बदलने से सहमे हुए यात्री मौत के सन्नाटे में अपनी बारी का इंतजार करने लगे वक्त गुजरता जा रहा था कोई हल चल नहीं थी सब लोग बैठे हुए थे बस इंतजार कर रहे थे कि कुछ होगा कुछ होगा लेकिन कुछ नहीं हुआ वो वापस आया और बोला कि नजाने किसकी दुआएं काम आ गई हैं लगता है कि बातचीत फिर से शुरू होने वाली है फिर करीब तीन चार घंटे बाद हमें बताया गया कि हमारे लिए एक खुशखबरी है भारल सरकार ने उनकी मांगे माली हैं और अब हम जल्दी ही आज़ाद कर दिये जाएंगे यात्रियों को छोड़ दिया गया लेकिन किस की मदपर तालिबान और अब हरन करताओं के साथ बातचीत के बाद समझोता हुआ है कि तीन उगरवादियों के बदले सब ही बंधक छोड़ दिये जाएंगे तीन उस समय छोड़े जाने वाले तीन आतंकवादी थे मौलाना मसूद अजहर जिस पर हरकतल मुझाहिदीन का सदस्से होने का आरोप था उमर शेख लंदन स्कूल आफ एकोनॉमिक्स में पढ़ा ब्रिटिश नागरिक जो मौलाना मसूद अजहर का कट्टर चेला था और जिसे कश्मीर में विदेशी नागरिकों के अफरंड के आरोप में गिरफतार किया गया था तीसरा कैदी मुझाक एहमद जर्गर अलुमर मुझाहिदीन उगरवादी गुट का मुख्य कमांडर था जिसे कश्मीर में आतंकवादी हमलों के लिए पकड़ा गया था मेरे ख्याल से वो समझहोता भारत के लिए सबसे बुरा था वाकई में सबसे बुरा था और मेरी राय में उसकी कोई जरूरत नहीं थी ये समझोता इसलिए करना पड़ा क्योंकि एकदम बे सिर पैर की समय सीमा तै कर दी गई थी प्रधान मंत्री ने बयान दिया था कि हम नहीं चाहते कि यात्री बंधक बनकर निया साल मनाए मानलो हम कहते हैं कि ठीक है हम आपकी बात नहीं मानेंगे तो लोग हमें ऐसा करने नहीं देते हमें बातचीत पर मजबूर किया जाता और जब बातचीत होती है तो फिर तो ऐसा ही होता है भारत के अलग-अलग हिस्सों में जेलों से तीन आतंकवादियों को छुड़ा कर दिल्ली लाया गया जहां से उन्हें विमान से कंधार ले जाया गया कुछ ही घंटों बाद रिहा किये गए आतंकवादी और अफरन करता तालिबान लड़ाकूँ के संड्रक्षन में आजादी से कंधार से रवाना हो गए IC 814 में यात्री और करमचारी अपनी रिहाई से खुश थे एक यात्री ने रिहाई के कुछ ही समय बाद विमान में खुशी के पल इन दुरलब तस्वीरों में खैब कर लिये थे उन्हों ने जैसे ही कहा कि तुम आजाद हो तो हमें बहुत अच्छा लगा सब एक दूसरे से हाथ मिलाने लगे एक दूसरे के गले लगने लगे उस समय हमें बहुत ही अच्छा लग रहा था अचानक ऐसा लगा कि शरीर में जान ही नहीं रही हम उडने लगे थे क्योंकि सारा तनाव गाइब हो चुका था नए साल से एक दिन पहले और IC814 के अभरण के आठ दिन बाद एक को छोड़कर सभी यात्री और करमचारी सुरक्षित भारत पहुच गए उनका सफर पूरा हो गया था डेली एरपोर्ट पर हजारों लोगों ने उनका शानदार स्वागत किया ये जशन रात भर और नई सदी की सुबह तक चलता रहा लेकिन एक सवाल सभी को सता रहा था भारत सरकार ने IC814 के यात्रियों और करमचारीों की जान के बदले तीन खतरनाक आतंकवादियों को छोड़कर कहीं कोई गलती तो नहीं की इस सवाल का कोई सही जवाब नहीं है लेकिन आज हम जो कुछ जानते हैं अगर उस समय फैसला लेने वालों को वो जानकारी होती तो क्या IC814 की कहानी का अंत कुछ अलग होता मौलाना मसूद अजहर पाकिस्तान लोट कया रिहाई के बाद उसने बहुत चल्द उगरवादी संगठन जैश महम्मद बना लिया जैश पर 13 दिसंबर सन 2001 को भारतिय संसत पर हुए हमले के साथ साथ कई हमलों में शामिल होने का आरोप है संसत पर हुए हमले में साथ मासूम मारे गए और 18 घायल हुए जम्मू कश्मीर विधान सभा पर हमले में भी जैश का हाथ था मौलाना मसूद अजहर अब पाकिस्तान में आजादी से रहता है उमर शेख 11 सितंबर को वर्ल ट्रेड सेंटर से ठकराने वाले दू में से एक विमान के पाइलिट मुहम्मद अट्टा का मुख्य फाइनेंसर बताया जाता है उसे अमरीकी पत्रकार डैनियल परल को मारने के जर्म में मौत की सजा सुनाई गई है मुश्ताक अहमद जर्गर पाकिस्तान के कबजे वाले कश्मीर की राजधानी मुजफर अबाद में रहता है बताया जाता है कि वो उगरवादी गुट अलुमर मुजाहिदीन को फिर से खड़ा कर रहा है अब ये जाहिर हो चुका है कि पाँचो हाईजैकर्स पाकिस्तानी नागरिक थे जो पाकिस्तान में आजादी से जी रहे बताये जाते हैं इंटर पॉल और भारत की सी बी आई ने पाकिस्तान अपचारिक अनुरोध किये हैं कि उन्हें पकड़कर भारत को सौप दिया जाए लेकिन इन अनुरोधों की कोई सुनवाई नहीं हुई कोई नहीं जानता कि दिसंबर 1999 के बाद उन्होंने क्या किया IC 814 का हादसा उनके लिए शान का मौका था इस सवाल का पक्ता जवाब तो अभी तक नहीं मिला कि हाईजैकर्स, रिवॉलवर और हथगोले विमान में कैसे ले गए लेकिन IC 814 के अफरन के बाद नेपाल सरकार ने काटमांडू के त्रिभुवन अंतर राष्ट्री हवाई अड़े पर सुरक्षा इंतजाम काफी सخت कर दिये इंडियन एरलाइन्स ने नेपाल के लिए अपनी ओडाने स्थगित कर दी लेकिन छे महीने बाद उन्हें फिर से शुरू कर दिया इंडियन एरलाइन्स के करमचारी विमान में सबार होने से पहले सभी यात्वियों की दोबारा जाँच करते हैं और भारत सरकार ने कुछ उड़ानों में स्काई मार्शल तैनात करने का भी फैसला किया ICH-14 में कैप्टन और अफरन करताओं के बीच कश्मकश चल रही थी अफरन करता पाकिस्तान में लाहौर जाना चाहते थे लेकिन कैप्टन किसी कीमत पर पाकिस्तान नहीं जाना चाहते थे छे महीने पहले ही कश्मीर में कारगिल में भारत और पाकिस्तान के मीच हूनी जंग में सैक्णों लोग मारे गए थे उसके घाव अभी तक ताजा थे मैं लाहॉर नहीं जाना चाहता था क्योंकि मैं अपना देश नहीं छोड़ना चाहता था मैं भारत में किसी भी जगें पर उतरने को तयार था ताके सुरक्षा कर्मियों को मदद करने का मौका मिल सके लाहौर A.T.C. का रुख कैप्टन के काम आया उन्होंने विमान उतारने से मना कर दिया लाहौर ने अपनी वायू सीमा अपने विमानों के लिए भी बंद कर दी इस बीच यात्री कैबिन में एक खतरनाग खेल शुरू हो गया था आठ पुरुश यात्रियों को वहां से उठाकर एक्जेगेटिव कैबिन में ले जाया गया उनमें 27 साल के रिपन कत्याल भी थे जो अपनी पत्नी रचना के साथ हनीमून से लौट रहे थे जैसे ही मेरे को बर्गर अंदर ले गया तो मैंने देखा कि वहां पर तीन लोग पहले से ही थे और उसने मेरे दोनों हाथ पीछे खीच कर नाइलोन की रसी से बांदिये फिर सीट पीछे करने का बटन दबाया और बिल्कुल बैक में ले जाकर सीट फ्लैट कर दी और बेल्ट बांदी मुझे यात्री कैबिन की हलचल से बेखबर कैप्टन ने वक्त गुजारने का फैसला किया मैंने अपनी रफटार करीब 40 प्रतिशत कम कर दी क्योंके मैं डिल्ली यामरिस सर कहीं भी उतरने के लिए ज्यादा से ज्यादा समय लेना चाहता था ताकि वहां तैयारियां हो सकें उनके सामने ज्यादा विकल्प नहीं थे लिकिन अफ़रन करता अड़े हुए थे वो विमान को भारत में उतारने को तैयार नहीं थे फिर ये गतिरोध कैसे टूटा आखिर कौन चुका नेपाल में काटमांडू से भारत में नई दिल्ली के रास्ते में इंडियन एर लाइन्स की ओडान आईसी 814 पर पांच अफ़रन करताओं ने कबजा कर लिया था वो रिवॉल्वर, चाकू और हधकोले लेकर विमान में घुस कए थे अब हरन करताओं की मांग थी के पाइलिट्स विमान को पाकिस्तान में लाहौर ले जाएं लेकिन पाकिस्तानी अधिकारियों ने अपनी वायू सीमा बंद कर दी और विमान उतारने से इंकार कर दिया इंधन तेजी से खत्म हो रहा था इसलिए कैप्टन चरण के सामने एक ही रास्ता था कि विमान को लाहौर से पचास किलूमीटर पूर्व उत्तर में भारत में अमरिच सर में उतार लें लेकिन अपरण करताओं को डर था कि भारत ये सुरक्षा बल विमान में खुस जाएंगे इसलिए वो भारत में उतरना नहीं चाहते थे मैंने हाथ जोड़े कि मुझे विमान उतारने दो नहीं तो सब मारे जाएंगे लेकिन वो अमरिच सर में नहीं उतरना चाहते थे उन्होंने दो तीन मिनट लिए सारे हाईजैकर्स पीछे जमा हुए कुछ बाचीत की फिर वो अंदर आए उन्होंने पूछा तुम्हें यकीन है कि विमान को इंधन मिल जाएगा मैंने कहा कि हाँ मिल जाएगा बस हमें अमरिच सर में उतरने दो कैप्टन की चाल काम कर गई अफरन अब मुझे कुछ फैसला लेना ही था एटी सी कुछ ने कर रहा था कोई मदद नहीं मिल रही थी प्लेन के सामने बाउजर नहीं आ रहा था कुछ भी नहीं हो रहा था भारत ये सुरक्षा बलों से जब कोई मदद नहीं मिली तो ये लगने लगा कि हाईजैकर्स सब को मार देंगे तो कैप्टन शरन ने सूच समझ कर जोखिम उठाया और तेजी से पाकिस्तान में लाहौर की तरफ उडान भरी प्लेन में जितना इधन था उससे लाहौर पहुँचने की उमीद बहुत कम थी लिकिन कोई और रास्ता नहीं था भारत ने प्लेन पर कबजा करने और संकट को खत्म करने का इतना अच्छा मौका गवा दिया था पाइलिट यही कहते रहे कि उनके पास बिलकुल भी इंधन नहीं है इसलिए हमें यकीन था कि जब तक हम इंधन नहीं भरेंगे तब तक एरक्राफ्ट किसी भी हालत में नहीं उड़ पाएगा हमने अम्रिस सर में अधिकारियों से कहा कि वो बाउजर के साथ स्नाइपर्स या शार्प शूटर्स को एरपोर्ट ले जाएं और प्लेन के टायर उड़ा दें लेकिन पता नहीं ऐसा क्यों नहीं हुआ कारण तो कई हो सकते हैं लेकिन हमें और क्राइसिस मेरिजमेंट ग्रूप को कोई कारण नहीं बताया गया मैं तो दिल्ली की इस प्रतिक्रिया को और कुछ नहीं बचकान ही कहूँगा पहली सूचना मिलते ही एनेसजी को फुरती से जाने को कहा जाना चाहिए था हाईजेक को खत्म करने की कोई रणनीटी होनी चाहिए थी आईसी एट वन फोर अब अमरिट सर से करीब पचास किलो मिटर दूर सीमा पार पाकिस्तान में लाहौर जा रहा था लेकिन पाकिस्तान सरकार इस प्लेन को अपने यहां उतारना नहीं चाहती थी जब विमान को मार गिराने की धंकी का कोई असर नहीं हुआ तो पाकिस्तान एरपोर्ट अथारिटीज ने लाहौर हवा यड़े पर देशा बताने के सभी संकेत और लाइट्स बंद कर दी उन्होंने का हम तुमें यहां उतरने नहीं दे सकते तुम कहीं और जाओ उन्होंने रन्वे की सारी लाइट्स बंद कर दी नेविगेशन एट भी बंद कर दी और एपरेन लाइट्स भी बंद कर दी आखिर मैंने दोनों रिजर्व लाइट्स आउन कर दी मेरे पास हवा में रहने के लिए इंधन नहीं था मुझे फैसला ले नहीं था तब मैं नीचे आने लगा ताकि ऐसी जगें दिखाई दे जाए जहां मैं इस प्लेन को उतार दूँ दिशा बताने का कोई संकेत ना होने के कारण पाइलट्स ने विमान को कुछ जगमगाती लाइट्स की तरफ मोड दिया उन्होंने सोचा के ये लाहॉर का रन्वे है लिकिन जब बिमान बेहद नीचे आ गया तब पाइलट्स ने देखा के उन्होंने बड़ी भारी भूल कर दी है पाकिस्तान एरपोर्ट अथारिटीज अब समझ गई थी के पाइलट्स के पास कोई रास्ता नहीं है अगर आइसी 814 को उतरने की अजाज़त न दी गई तो वो जमीन पर क्रैश कर जाएगा करताओं ने कैप्टन की इस गैरिंटी पर विमान को अमरिच सर में उतारने की इजाज़त दे दी के फॉरण इंधन मिल जाएगा अब मुझे लगा के हम यहां से नहीं उड़ेंगे मुझे उमीद थी कि वहां कुछ मदद मिल जाएगी और हाइज़किंग का ये नाटा कमरिच सर में खत्म हो जाएगा नई दिल्ली में प्रधान मंत्री वाजपई की अध्यक्षता में इंडियन क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रूप ने अमरिच सर में स्थानिय पुलिस को विमान में घुसने की इजाज़त नहीं दी उसकी जिद थी कि भारत की तेज तर्रार एंटी हाईजाकिंग फोर्स किसी भी तरह से राजासासी एरपोर्ट पर रोक न था दिल्ली के निर्देश पर अमरिच सर में अभिकारी इंधन टैंकर भीजने में देरी करके वक्त गुजारने लगे लेकिन इस देरी से अफरन करताओं की खीज और गुस्सा बढ़ने लगा प्लेन आधे घंटे से ज्यादा वक्त तक अमरिच सर में खड़ा रहा लेकिन कोई टैंकर दिखाई नहीं दिया हाई जैकर्स को यकीन हो गया कि भारत ये कमांडो विमान में घुसने की तैयारी कर रहे हैं उन्होंने IC-814 के पाइलट को उड़ान भरने का आदेश दिया उन्हें इंधन खत्म होने की कोई परवाह नहीं थी पर पाइलट ने हार नहीं मानी IC-814 पर पाइलट्स और अफरण करताओं के बीच खींचतान खत्म होने वाली थी और उसके नतीजे खतरनाक होने वाले थे पाइलट ने जहाज नहीं उड़ाया तो अल अफर सड़न इतनी देर में क्या होता है कि मार देंगे कि कहने के बाद वो एक डॉक्टर टेलरिस्ट मतलब डॉक्टर नाम से था तो वो आता है तो वो यहां पे रेपिन कत्याल की छाती में उसने काफी ज़्यादा अटेम्ट कर दिया फ्लाइट इंजीनियर जागिया को हाई जैकर्स के इस दावे की पुष्टी करने के लिए भेजा गया कि वो पैसेंजर्स को मार रही हैं जागिया वहां की हालत देखकर सक्ते में आ गए हाई जैकर्स ने मौत की गिनती शुरू कर दी अगर तीस से जीरो तक गिनने में हवाई जहाज नहीं उड़ा तो वो पहले पाइलट्स को मारेंगे और फिर हर यात्री को गोली मार देंगे 1999 में क्रिसमस से एक दिन पहले इंडियन एर लाइन्स की नई दिल्ली तपकी इस उड़ान की यात्रियों के लिए सवा घंटे का ये छोटा सा सफर खौफ और आतंक का लंबा सफर होने वाला था इन में से सभी यात्री अपनी मंजिल तक जिंदा पहुँचने वाले नहीं थे अगले कुछ घंटों और दिनों की घटनाएं बहुत दूर तक अपना असर छोड़ने वाली थी आतंक के इस नाटक का अंत सारी दुनिया के लिए बेहद घातक असर छोड़ गया और आतंक के इतिहास में एक और अठ्याए लिखा गया नेपाल में काठ मांडू के त्रिभुवन अंतर राष्ट्रिय हवाई यड़े पर इंडियन एर लाइन्स की उड़ान IC 814 रवानगी की तैयारी में थी एक घंटा बीस मिनट में ये विमान भारत में नई दिल्ली पहुँचने वाला था कॉक्पिट में कैप्टन देवी शरन, को पाइलिट सिंग और फ्लाइट इंजिनियर जागिया उड़ान से पहले की जाजबर ताल कर रहे थे विमान के 178 यात्वियों में से ज्यादा तर नेपाल में छुट्टियां बिता कर लौट रहे थे क्रिसमस का मौका था, नई सदी बस हफ़ते भर दूर थी और सब मस्ती के मूड में थे शाम चार बजे के बाद जब IC814 उड़ान काठमांडू से रवाना हुई तो किसी ने सूचा भी नहीं था कि इसके साथ कोई अन्हूनी होने वाली है बहुत जल्दी ये विमान भारती ये वायू सीमा में आ गया कैबिन में फ्लाइट अटेंडेंस ने ड्रिंक सर्विस शुरू कर दी इतनी छोटी उड़ान में ये काम फुर्ती से निप्टाना जरूरी होता है डिल्ली कार्टमंडू सेक्टर में सर्विस ठीक ठाक चल रही थी मैंने सुचा कैप्टन्स को कुछ चाय काफी दे दी जाए चीफ स्टीवर्ड अनिल शर्मा पाइलट्स को चाय देने के लिए कॉक्पिट में पहुँचे लेकिन जब वो बाहर निकले तो आई सी एट वन फोर में सवार सभी लोगों की जिन्दगी हमेशा के लिए बदल चुकी थी मैंने जैसे ही गैली की तरफ मू किया तो मास्क पहने हुए एक आदमी दिखाई दिया वो नाटे कतका था और उसने चश्मा पहना था मुझे लगा कि मुझे फॉरण कैप्टन्स को बताना चाहिए मैंने इंट्रकॉम के तरफ हाथ पढ़ाए जब अनिल शर्मा लोट रहे थे तब ही मैंने देखा कि एक आदमी कॉक्पिट में घुस रहा है पल भर के लिए मैं सहम गया मैं समझ गया था कि पलेन हाईजेक हो गया है उसने कहा कि कोई हरकत नहीं होनी चाहिए पलेन को बस पश्चिम की तरफ ले चलो लेकिन वो अकेला नहीं था हथियारों से पूरी तरह लैस चार और अपहरन करता थे जिनोंने बड़ी बेरहमी से विमान पर कबजा कर लिया आवाज आ रही थी कि खाना जल्दी नीचे फैंको सीटों के नीचे फैंको जल्दी नीचे फैंक तो वो बड़ी जोड से चला रहे थे इसलिए हमने जल्दबाजी में हर बड़ी में खाना फैंकने शुरू कर दिया फिर हम से सीटे बदलने को कहा गया बच्चे मुझसे दूर हो गए अब वो पीछे बैठे थे हमारे बीच कोई संपर्क नहीं रहा मैंने सोचा चलो देखते हैं कि वो क्या करते हैं मैं कोई हरकत नहीं कर सकता था क्योंकि अकेले कुछ नहीं किया जा सकता था मुझे सबसे स्यादा फिक्र अपनी बेटी की थी वो मेरे पास नहीं थी पता नहीं उसका क्या हुआ वो बहुत दूर थी मैंने अपनी आखों की पट्टी हटाई और इस तरह हाथ उटा कर खड़ा हो गया और फॉरन ही वो आदमी मुझ पर लपका और रिवालवर तान कर बोला चुप चाप बैठ जाओ वरना गोली मार दूगा सुलिया तब उसे मेरी आवास में कुछ खुसा कुछ फिक्र कुछ खौफ ये सब महसूस हुआ शायद उसे लग गया कि ये आदमी नहीं माने का उसने कहा जल्दी से देख और बैठ जा मैंने नजर घुमाई उनकी तरफ देखा वो दोनों वहां आराम से बैठे हुए थे फिर मैं वापस अपनी सीट पर बैठ गया कॉक्पिट में कैप्टन शरन किसी तरह अभरन करताओं को समझाने की कोशिश कर रहे थे कि विमान को उनकी मर्जी के मताबिक पाकिस्तान में लाहौर ले जाने लायक इंधन नहीं है उसमें पूछा तुम्हरे पास कितना इंधन है मैंने कहा कि दिल्ली तक का इंधन है उसमें पूछा कि अगर दिल्ली ना उतर पहे तो और कहा जा सकते है उसे मालुम था कि हम बंबई या एहमदाबाद जा सकते हैं मैंने कहा एहमदाबाद फिर उसमें कहा कि अगर एहमदाबाद ये बंबई जा सकते हैं लाहौर क्यों नहीं जा सकते। डिली से बंबए के मुकाबले लाहौर ज्यादा खरीब है। भारती उप महधवीत में रात हो गई थी। IC 814 अपनी मन्जिल से अंजान अब भी पश्चिम की तरफ जा रहा था। विमान में सवार 189 यात्रियों और करमचारियों को कुछ खतरनाक हतियार बंद लोगों ने बंधग बना रखा था। कॉक्पिट में कैप्टन शरण खतरनाक खेल खेल रहे थे। अपहरण करताओं की नजर बचा कर उन्होंने एक एमरजेंसी चांसपॉंडर तबाया जिससे भारतिय एर ट्राफिक कंट्रोलर समझ गए कि IC 814 का अपहरण हो गया है। उन्होंने सम्झ गया है है। क्रिसमस से एक दिन पहले इंडियन एरलाइन्स की नई दिल्ली तक की इस उडान की यात्रियों के लिए सवा घंटे का ये छोटा सा सफर खौफ और आतंक का लंबा सफर होने वाला था इन में से सभी यात्री अपनी मंजिल तक जिन्दा पहुँचने वाले नहीं थे अगले कुछ घंटों और दिनों की घटनाएं बहुत दूर तक अपना असर छोड़ने वाली थी आतंक के इस नाटक का अंत सारी दुनिया के लिए बेहत घातक असर छोड़ गया और आतंक के इतिहास में एक और अध्याए लिखा गया नेपाल में काठ मांडू के त्रिभुवन अंतर राष्ट्रिय हवाई अड़े पर इंडियन एर लाइन्स की ओडान IC 814 रवानगी की तैयारी में थी एक घंटा बीस मिनट में ये विमान भारत में नई दिल्ली पहुँचने वाला था कॉक्पिट में कैप्टन देवी शरन, को पाइलिट सिंग और फ्लाइट इंजिनियर जागिया उड़ान से पहले की जाजबर ताल कर रहे थे विमान के 178 यात्रियों में से ज्यादा तर नेपाल में छुट्टियां बिता कर लौट रहे थे क्रिस्मस का मौका था, नई सदी बस हफ़ते भर दूर थी और सब मस्ती के मूड में थे शाम चार बजे के बाद जब IC814 उड़ान काठ मांडू से रवाना हुई तो किसी ने सोचा भी नहीं था कि इसके साथ कोई अन्होनी होने वाली है बहुत जल्दी ये विमान भारती ये वायू सीमा में आ गया कैबिन में फ्लाइट अटेंडेंट्स ने ड्रिंक सर्विस शुरू कर दी इतनी छोटी उड़ान में ये काम फुर्ती से निप्टाना जरूरी होता है दिल्ली काटमंडू सेक्टर में सर्विस ठीक ठाक चल रही थी मैंने सूचा कैप्टन्स को कुछ चाय कॉफी दे दी जाए चीफ स्टीवर्ड अनिल शर्मा पाइलट्स को चाय देने के लिए कॉक्पिट में पहुँचे लेकिन जब वो बाहर निकले तो IC814 में सवार सभी लोगों की जिन्दगी हमेशा के लिए बदल चुकी थी मैंने जैसे ही गैली की तरफ मू किया तो मास्क पहने हुए एक आदमी दिखाई दिया वो नाटे कदका था और उसने चश्मा पहना था मुझे लगा कि मुझे फॉरण कैप्टन्स को बताना चाहिए मैंने इंटरकॉम की तरफ हाथ पढ़ाए जब अनिल शर्मा लोट रहे थे तब ही मैंने देखा कि एक आदमी कॉक्पिट में घुस रहा है पल भर के लिए मैं सहम गया मैं समझ गया था कि प्लेन हाईजैक हो गया है उसने कहा कि कोई हरकत नहीं होनी चाहिए पलेन को बस पश्चिम की तरफ ले चलो लेकिन वो अकेला नहीं था हथियारों से पूरी तरह लैस चार और अफहरन करता थे जिन्होंने बड़ी बेरहमी से विमान पर कबजा कर लिया आवाज आ रही थी कि खाना जल्दी नीचे फैंको सीटों के नीचे फैंको जल्दी नीचे फैंक तो वो बड़ी जोर से चला रहे थे इसलिए हमने जल्दबाजी में हर बड़ी में खाना फैंकने शुरू कर दिया फिर हम से सीटे बडलने को कहा गया बचे मुझसे दूर हो गए अब वो पीछे बैठे थे हमारे बीच कोई संपर्क नहीं रहा मैंने सोचा चलो देखते हैं कि वो क्या करते हैं मैं कोई हरकत नहीं कर सकता था क्योंकि अकेले कुछ नहीं किया जा सकता था मुझे सबसे ज्यादा फिकर अपनी बेटी की थी वो मेरे पास नहीं थी पता नहीं उसका क्या हुआ वो बहुत दूर थी मैंने अपनी आँखों की पट्टी हटाई और इस तरहा हाथ उटा कर ख़डा हो गया और फौरन ही वो आदमी मुझ पर लपका और रिवालवर तान कर बोला चुप चाप बैट जाओ वरना गोली मार दूँगा सुलिया तब उसे मेरी आवास में कुछ खुसा कुछ फिकर कुछ खौफ ये सब महसूस हुआ शायद उसे लग गया कि ये आदमी नहीं माने का उसने कहा जल्दी से देख और बैठ जा मैंने नजर घुमाई उनकी तरफ देखा वो दोनों वहाँ आराम से बैठे हुए थे फिर मैं वापस अपनी सीट पर बैठ गया कॉक्पिट में कैप्टन शरन किसी तरह अपहरन करताओं को समझाने की कोशिश कर रहे थे कि विमान को उनकी मर्जी के मताबिक पाकिस्तान में लाहौर ले जाने लायक इंधन नहीं है उसने पूछा तुम्हरे पास कितना इंधन है मैंने कहा कि दिल्ली तक का इंधन है उसने पूछा कि अगर दिल्ली ना उतर पहे तो और का जा सकते है उसे मालुम था कि हम बंबई या एहमदाबाद जा सकते हैं मैंने कहा एहमदाबाद फिर उसने कहा कि अगर एहम्दाबाद ये बंबई जा सकते हैं तो लाहर क्यों नहीं जा सकते डिली से बंबई के मुकाबले लाहर ज्यादा खरीब है भारती उप महध्वीप में रात हो गई थी IC814 अपनी मन्जल से अंजान अब भी पश्चिम की तरफ जा रहा था कॉक्पिट में कैप्टन शरण खतरनाग खेल खेल रहे थे अपहरण करताओं की नजर बचा कर उन्होंने एक एमरजेंसी चांस्पॉंडर तबाया जिससे भारती एर ट्राफिक कंट्रोलर समझ गए कि IC814 का अपहरण हो गया है IC814 में कैप्टन और अपहरण करताओं के बीच कश्मकश चल रही थी अपहरण करता पाकिस्तान में लाहौर जाना चाहते थे लेकिन कैप्टन किसी कीमत पर पाकिस्तान नहीं जाना चाहते थे चे महीने पहले ही कश्मीर में कारगिल में भारत और पाकिस्तान के बीच हूनी जंग में सैक्णो लोग मारे गए थे उसके घाव अभी तक ताजा थे मैं लाहौर नहीं जाना चाहता था क्योंकि मैं अपना देश नहीं चोड़ना चाहता था मैं भारत में किसी भी जहें पर उतरने को तयार था ताकि सुरक्षा कर्मियों को मदद करने का मौका मिल सके लाहौर A.T.C. का रुख कैप्टन के काम आया उन्होंने विमान उतारने से मना कर दिया लाहौर ने अपनी वायू सीमा अपने विमानों के लिए भी बंद कर दी इस बीच यात्री कैबिन में एक खतरनाक खेल शुरू हो गया था आठ पुरुश यात्रियों को वहां से उठाकर एक्जेगेटिव कैबिन में ले जाया गया उनमें 27 साल के रिपन कत्याल भी थे जो अपनी पत्नी रचना के साथ हनीमून से लौट रहे थे जैसे ही मेरे को बर्गर अंदर ले गया तो मैंने देखा कि वहां पर तीन लोग पहले से ही थे और उसने मेरे दोनों हाथ पीछे खीच कर नाइलोन की रसी से बांदिये फिर सीट पीछे करने का बटन दबाया और बिल्कुल बैक में ले जाकर सीट फ्लैट कर दी और बेल्ट बांदी मुझे यात्री कैबिन की हलचल से बेखबर कैप्टन ने वक्त गुजारने का फैसला किया मैंने अपनी रफ्तार करीब 40 प्रतिशत कम कर दी क्योंके मैं दिल्ली यामरिस सर कहीं भी उतरने के लिए ज्यादा से ज्यादा समय लेना चाहता था ताकि वहां तैयारियां हो सकें विमान के सामने ज्यादा विकल्प नहीं थे लिकिन अफरन करता अड़े हुए थे वो विमान को भारत में उतारने को तैयार नहीं थे फिर ये गतिरोध कैसे तूटा आखर कौन चुका नेपाल में काटमांडू से भारत में नई दिल्ली के रास्ते में इंडियन एर लाइन्स की उड़ान आईसी 814 पर पांच अफरन करताओं ने कबजा कर लिया था वो रिवॉल्वर, चाकू और हधकोले लेकर विमान में घुस गए थे अब हरन करताओं की मांग थी के पालिट्स विमान को पाकिस्तान में लाहौर ले जाएं लेकिन पाकिस्तानी अधिकारियों ने अपनी वायू सीमा बंद कर दी और विमान उतारने से इंकार कर दिया इंधन तेजी से खत्म हो रहा था इसलिए कैप्टन शरन के सामने एक ही रास्ता था के विमान को लाहौर से पचास किलो मीटर पूर्व उत्तर में भारत में अमरिटसर में उतार लें लेकिन अपहरण करताओं को डर था कि भारत ये सुरक्षा बल विमान में खुस जाएंगे इसलिए वो भारत में उतरना नहीं चाहते थे मैंने हाथ जोड़े के मुझे विमान उतारने दो नहीं तो सब मारे जाएंगे लेकिन वो अमरिटसर में नहीं उतरना चाहते थे उन्होंने दो तीन मिनट लिए सारे हाईजैकर्स पीछे जमा हुए कुछ बाचीत की फिर वो अंदर आए उन्होंने पूछा तुम्हें यखीन है के विमान को इंधन मिल जाएगा मैंने कहा के हाँ मिल जाएगा बस हमें अमरिटसर में उतरने दो कैप्टन की चाल काम कर गई अफरन करताओं ने कैप्टन की इस गैरिंटी पर विमान को अम्रिच सर में उतारने की इजाज़त दे दी कि फॉरन इंधन मिल जाएगा अब मुझे लगा के हम यहां से नहीं उड़ेंगे मुझे उमीद थी कि वहां कुछ मदद मिल जाएगी और हाईजैकिंग का ये नाटा कमरिच सर में खट्ब हो जाएगा नई दिल्ली में प्रधान मंत्री वाजपेई की अध्यक्षता में इंडियन क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रूप ने अमरिच सर में इस्थानिय पुलिस को विमान में घुसने की इजाज़त नहीं दी उसकी जिद थी कि भारत की तेज तर्रार एंटी हाईजाकिंग फोर्स नाशनल सिक्यूरिटी गार्ड या एनसजी दिल्ली से अमरिच सर जाएगी और ये बड़ी महंगी भूल साबित हुई मुझे दिल्ली से संदेश मिला की एनसजी आ रही है तो हमें उनका इंथजार करना था और तब तक प्लेन को किसी भी तरहा से राजासासी एरपोर्ट पर रोकना था दिल्ली के निर्देश पर अमरिच सर में अधिकारी इंधन टैंकर भेजने में देरी करके वक्त गुजारने लगे लेकिन इस देरी से अफरन करताओं की खीज और घुसा बढ़ने लगा प्लेन आधे घंटे से ज्यादा वक्त तक अमरिच सर में खड़ा रहा लेकिन कोई टैंकर दिखाई नहीं दिया हाई जैकर्स को यकीन हो गया कि भारत ये कमांडो विमान में घुसने की तैयारी कर रहे हैं उन्होंने IC814 के पाइलट को उड़ान भरने का आदेश दिया उन्हें इंधन खत्म होने की कोई परवाह नहीं थी पर पाइलट ने हार नहीं मानी IC814 पर पाइलट्स और अफ़रन करताओं के बीच खीचतान खत्म होने वाली थी और उसके नतीचे खतरनाक होने वाले थे पाइलट ने जहाज नहीं उड़ाया तो अल अफ़रन इतनी देर में क्या होता है कि मार देंगे कि कहने के बाद वो एक डॉक्टर टेलरिस्ट मतलब डॉक्टर नाम से था तो वो आता है तो वो यहां पे रिपिन कत्याल की चाती में उसने काफी ज़्यादा अटेम्ट कर दिया फ्लाइट इंजिनियर जागिया को हाईजैकर्स के इस दावे की पुष्टी करने के लिए भेजा गया के वो पैसेंजर्स को मार रही हैं जागिया वहां की हालत देखकर सक्ते में आ गए जागिया कॉक्पिट में आय तो थर-थर काप रहे थे उन्होंने बताया के उन्होंने लोगों को मार दिया है आपर अनकर्ताओं ने कहा कि अगर तुमने हवाई जहाज नहीं उड़ाय तो हम सब को मार देंगे अब मुझे कुछ फैसला लेना ही था एटीसी कुछ ने कर रहा था कोई मदद नहीं मिल रही थी प्लेन के सामने बाउजर नहीं आ रहा था कुछ भी नहीं हो रहा था भारत ये सुरक्षा बलों से जब कोई मदद नहीं मिली तो ये लगने लगा कि हाईजैकर्स सब को मार देंगे तो कैप्टन शरण ने सूच समझ कर जूखिम उठाया और तेजी से पाकिस्तान में लाहौर की तरफ उड़ान भरी प्लेन में जितना इधन था उससे लाहौर पहुचने की उमीद बहुत कम थी लेकिन कोई और रास्ता नहीं था भारत ने प्लेन पर कबजा करने और संकट को खत्म करने का इतना अच्छा मौका गवा दिया था पाइलिट यही कहते रहे कि उनके पास बिलकुल भी इंधन नहीं है इसलिए हमें यकीन था कि जब तक हम इंधन नहीं भरेंगे तब तक एरक्राफ्ट किसी भी हालत में नहीं उड़ पाएगा हमने अमरिस्सर में अधिकारियों से कहा कि वो बाउजर के साथ स्नाइपर्स या शार्प शूटर्स को टैर्पोर्ट ले जाएं और प्लेन के टायर उड़ा दें लेकिन पता नहीं ऐसा क्यों नहीं हुआ कारण तो कई हो सकते हैं लेकिन हमें और क्राइसिस मेरिमेंट ग्रूप को कोई कारण नहीं बताया गया मैं तो दिल्ली की इस प्रतिक्रिया को और कुछ नहीं बचकाना ही कहूँगा पहली सूचना मिलते ही एनेस जी को फुर्टी से जाने को कहा जाना चाहिए था हाईजेक को खत्म करने की कोई रणनी ती होनी चाहिए थी IC814 अब अमरिट सर से करीब 50 किलो मिटर दूर सीमा पार पाकिस्तान में लाहौर जा रहा था लेकिन पाकिस्तान सरकार इस प्लेन को अपने यहां उतारना नहीं चाहती थी जब विमान को मार गिराने की धंकी का कोई असर नहीं हुआ तो पाकिस्तान एरपोर्ट अथारिटीज ने लाहौर हवा यड़े पर दिशा बताने के सभी संकेत और लाइट्स बंद कर दी उन्होंने का हम तुमें यहां उतरने नहीं दे सकते तुम कहीं और जाओ उन्होंने रनवे की सारी लाइट्स बंद कर दी नेविगेशन एट भी बंद कर दी और एपरिन लाइट्स भी बंद कर दी आखिर मैंने दोनों रिजर्व लाइट्स आउन कर दी मेरे पास हवा में रहने के लिए इंधन नहीं था मुझे फैसला ले नहीं था तब मैं नीचे आने लगा ताकि ऐसी जगें दिखाई दे जाए जहां मैं इस प्लेन को उतार दूँ दिशा बताने का कोई संकेत ना होने के कारण पाइलट्स ने विमान को कुछ जगमगाती लाइट्स की तरफ मोड दिया उन्होंने सोचा के ये लाहॉर का रन्वे है लिकिन जब बिमान बेहद नीचे आ गया तब पाइलट्स ने देखा के उन्होंने बड़ी भारी भूल कर दी है पाकिस्तान एरपोर्ट अथारिटीज अब समझ गई थी कि पाइलट्स के पास कोई रास्ता नहीं है अगर आइसी 814 को उतरने की अजाज़त न दी गई तो वो जमीन पर क्रेश कर जाएगा A.T.C. वाले समझ गये के मैं इतना नीचे आगया हूँ कि इस बात की पूरी संभावना है के प्लेइन क्रेश लैंड कर जाए तब उन्होंने कहा कि आपके लिए रनवे खुला है रनवे पर आओ लैंड करने के कुछी सेकंड बाद शायद मेरा दाहिना एंजिन ठप हो गया क्योंकि इंधन बिलकुल नहीं था कैप्टन की चाल रंग लाई आईसी 814 सुरक्षित लाहौर में उतर गया लिकिन ये पड़ाव कुछी देर का था उधर पीछे कैबिन में खून से लटपत घायल यात्री अंतिम सांसे ले रहे थे उनकी जान बचाने के लिए फौरण चिकितसा की जरूरत थी लेकिन पाकिस्तानी अधिकारी जल्दी से जल्दी इस विमान को अपने यहां से रवाना करने को उताव ले थे मैंने एटी सी से अनुरोद किया मैं गिलगराया के सीड़ी भेज दीजिए मैं चाहता हूँ के गायल यात्री कुछ बजर्ग महिलाएं और बच्चों को यहां उतार दिया जाए लेकिन वो नहीं माने वो अपनी बात पर अड़े हुए थे उन्होंने कहा कि तुहें इधन चाहिए और हम तुम्हें इधन देंगे लेकिन तुम्हें यहां किसी को बिल्कुल उतारने नहीं देंगे यहां लाहॉर और पर कोई नहीं उत्रेगा पाकिस्तानी नहीं चाहते थे कि इस मामले में किसी भी तरह उनका हाथ दिखाई दे विमान वहां उतारना पड़ा क्यूंकि और कहीं उसे नहीं ले जा सकते थे वो इसे अपने यहां से बगाने को उताव ले थे लाहौर में उतरने के बाद तीन घंटे से भी कुछ कम समय में विमान ने फिर से उड़ान भरी उधर भारत में इन अफाहों ने नई दिल्ली हवाई यड़े पर जमा भीड में देहशत पहला दी कि अफरन करताओं ने कुछ यात्रियों को मार दिया है अफरन करताओं ने कैप्टन को निर्देश दिया कि विमान अफगानिस्तान में काबूल ले जाया जाए लेकिन काबूल में रात में विमान को उतारने की सुविधा नहीं थी इसलिए हाईजैकर्स ने पाइलिट को विमान संयुक्त अरब अमिरात में दुबई ले जाने पर मजबूर किया इसी बीच रिपन कत्याल के सीने पर हाईजैकर्स के चाकू के घाव से खून बहुत बह गया था और रात में किसी समय रिपन कत्याल की मृत्य हो गई अमरित सर में विमान में घुसने का मौका गवाने के बाद भारत सरकार ने संयुक तरब अमिरात के अधिकारियों को समझाने की कोशिश की कि वो दुबई में कमांडो आपरेशन की अजाज़त दे दे UAE की सरकार और दुबई के स्थानी अधिकारी कमांडो कारवाई की अजाज़त देने को कतई तयार नहीं थे हम चाहते थे कि क्लेन को वहाँ इतनी देर तक वहाँ रोका जाए कि हम भारत से कमांडो भेज सकें लिकिन UAE के अधिकारियों ने इंधन के बदले हाईजैकर्स को कुछ यात्रियों की रहाई पर राजी कर लिया गायल यात्रियों को भी उतार लिया गया अलमिनात में उतरने के करीब दस मिनिट बाद बर्गर मेरे पास आया और बुला खड़े हो जाओ मैं खड़ा हो गया और जे क्लास तक गया वहाँ मैंने एक नौजवान को देखा उसकी कमीज उतरी हुई थी और वो खून से लफ़ पर थे एक स्ट्रीट पर पड़ा था उस समय मेरा दिल जोर जोर से धड़क रहा था और सच कहून तो मैं अपनी जान की खैर मना रहा था रिपन कत्याल का शव विमान से उतार दिया गया लेकिन विमान में बैठ्यून की पत्नी को मालूम नहीं था कि रिपन की मौत हो गई है हमें ये आदेश मिला कि लाश को स्टेप लेडर के उपर रख दें जो कि प्लेन के पहले दरवाजे के साथ थी रिहा किये गए पैसेंजर्स अराइवल टर्मिनल पर पहँचे और इसी बीच IC 814 इंधन लेकर फिर से अंजानी मन्जिल की तरफ उड़ गया क्रिस्मस का दिन था लेकिन इंडियन एरलाइन्स की उड़ान IC 814 में बचे 162 यात्रियों और करमचारियों के लिए खुशी मनाने की कोई वजह नहीं थी 18 घंटों से उनका विमान पांच हथियार बंद अपहरन करताओं के कबजे में था एक यात्री मारा जा चुका था और एक घायल हुआ था लेकिन उनकी मुसीबत कुछ और बढ़ गई थी यात्री नहीं जानते थे के रात भर उत्तर की तरफ उड़ता हुआ IC 814 अफगानिस्तान में कंधार उतर गया है अफगानिस्तान में कट्टर पंथी इसलामी गुट तालिवान का कबजा था ये खतरना का तंकवादी उसामा बिन लादेन का भी गड़ था मैंने देखा खुली पिजेरो विमान की तरफ बढ़ रही थी पिजेरो में सवार लोग विमान के खरीब आए और उन्होंने इस तरहें से हाथ हिलाए मुक्के हाईजैकर ने उनकी तरफ देखा और उसने भी ऐसे हाथ हिला दिया उस वक्त मेरे हाथ पूँ पूल गए थे मैं समझ गया कि भीतर हाईजैकर्स हैं और बाहर आतंकवादी IC814 के अफरन को 18 घंटे बीथ चुके थे लेकिन हाईजैकर्स के बारे में कोई जानकारी नहीं थी वो कौन थे और वो क्या चाहते थे दुबई में छोड़े गए यात्रियों से मिली जानकारी के आधार पर भारती औ खुफिया एजिन्स को यकीन हो गया कि उनका सामना बेहत प्रशिक्षित और समर्पित फिदाईन आतंकवादियों से है मैं मनहीमन उन फिदाईन मिशनों के बारे में सोच रहा था जो इसलामी कट्टर पंथियों और उगरवादियों ने कश्मीर में चलाए थे हरकत उलमजाहिदीन के पास ऐसे लोग थे जो फिदाईन हमले कर सकते थे ये लोग यात्रियों को नुकसान पहुँचाने पर पूरी तरह उतारू थे और एरक्राफ्ट को विसपोर्ट से उड़ाने का भी इरादा रखते थे इधर भारत में सैक्णों लोग रिपन कत्याल की अंतिम यात्रा में शामिल हुए जिन्हें अफरण करताओं ने बेरहमी से मार दिया था दुनिया भर में टेलिविजन पर इस अंतियश्टी के द्रिश्वे प्रसारित होते ही भारत सरकार पर इस संकट को सुलजाने के लिए दबाव बढ़ने लगा लेकिन प्रधान मंत्री वाजपई जुकने को तयार नहीं थे ये भी अभी तक नहीं बताया है पर वो जो भी चाते हैं उसे पाने का ये कोई तरीका नहीं है ये वलत है ऐसे वेश्याना किदमों के सामने है भारत जुकेगा नहीं भारत सरकार अफगानिस्तान में तालिबान शासन को माननेता नहीं देती थी और उसका खुलकर विरूद करती थी लेकिन इस संकट को सुलजाने के लिए उसके साथ बात चीत करना जरूरी था हमें उमीद थी कि भारती अधिकारी जल्दी आएंगे और पूरी गंभीरता से काम करेंगे लेकिन लग रहा है कि वो बेफिक्र है IC814 के अफगानिस्तान में कंधार में उतरने से सिर्फ भारत सरकार को ही बेचानी नहीं थी पता नहीं क्यों हाईजैकर्स भी चाहते थे कि विमान को जल्दी से जल्दी इंधन मिल जाए और वो कंधार से रवाना हो जाएं लेकिन पाइलिट्स ने साथ देने से मना कर दिया वो अड़ गए कि पूरी इंजिनिरिंग जाच कराए बिना अब विमान का उड़ान भरना सुरक्षित नहीं है IC814 यहां से कहीं नहीं जा रहा था लेकिन हाईजैकर्स शांत नहीं बैठे थे वो कॉक्पिट में माजूद ट्रैप डोर के जरिये कारगो होल्ड तक पहुँच गए मुझे ऐसी आवाजें सुनाई दी कि कारगो होल्ड में कुछ हो रहा है मैं जानता था कि वहाँ कोई बैग है जिससे वो निकालना चाहते थे आखिर कार हाईजैकर्स ने वो बैग कारगो होल्ड से निकाल लिया सुबह जब मैं कॉक्पिट में गया तो वहाँ तरहें तरहें के हथ्यार पड़े थे अलग अलग रंग के हथ खोले थे और कार्टूस फैले पड़े थे अब ये जाहिर हो गया था कि हाईजैक की साज़श बहुत बारीकी से सोच समझ कर बनाई गई थी लेकिन हाईजैकर्स किस हद तक जाने वाले थे और उनका मकसद क्या था उधर दिल्ली में विमान यात्रियों के रिष्टेदार एक जुठ हो गए संकट सुल्जाने में भारत सरकार की नाकामे से नाराज रिष्टेदार विदेश मंत्री जस्वंत सिंग के समबाद दाता सम्मेलन में घुस कए और मांग करने लगे कि सरकार यात्रियों को छुड़वाए दुनिया भर में टेलिविजन नेट्वर्क्स पर ये खबरें प्रसारित होने से भारत सरकार पर हाईजैकर्स से बाचीत करने के लिए दबाव बढ़ने लगा आखिरकार भारत सरकार ने वारताकारों की एक टीम बनाई जो IC 814 के अभरण के चौथे दिन 27 दिसंबर को अफगानिस्तान में कंधार पांची तालिबान नहीं जानते थे कि इस दल के साथ आए कमांडो विमान में छिपे हुए थे भारत सरकार IC 814 पर धावा बोलने को भी तैयार थी वहां उतरते ही हमने देखा कि हमें तालिबान लड़ाकों ने पूरी तरह से गेर लिया था उन्होंने अजीब से कपड़े पहन रखे थे और तरह तरह के हत्यारों से लेस थे वो एरक्राफ्ट की हिफासत करने के अंताज में वहां तैनात नहीं थे वो लोग तो एकदम हमले की मुद्रा में थे भारती अवारता कारों के विमान के चारों तरफ तैनात तालिबान लड़ाकों की हमले की मुद्रा के कारण भारत के कमांडोस के लिए फूरती से जपटना मुम्किन नहीं था भारत ये दल के सामने एक ही रास्ता था कि अफरन करताओं से बात चीच शुरू की जाए चीफ जब उनसे बात कर रहा था तो उसने जरूर कोई स्विच दबा दिया होगा पूरे प्लेन में उसकी आवा सुनाई दे रही थी वो कह रहा था कि मौलाना के मामले में कोई सौदे बाजी नहीं होगी हमें नहीं मालूम था कि मौलाना कौन था आखरकार सच्चाई सामने आ गई हाईजैकर्स का मकसद मौलाना मसूद अजहर को छुडवाना था बस मुठी भर लोगों का ही कमांडर था लेकिन वो इन लोगों को जितनी वफादारी से वैशियाना कदम उठाने को उकसा सकता था उतना कोई और संगठन नहीं उकसा सकता था 1994 में गिरफ़तार मौलाना मसूद अजहर को जम्मू कश्मीर में कोट भलवाल जील में रखा गया था इसी हिस्से को लेकर भारत और पाकिस्तान के बीच तीन लड़ाईयां हो चुकी हैं मौलाना को छुडवाने की कई कोशिशें हो चुकी थी दो बार तो विदेशी परियाटकों को अगवा करके मार डाला गया था एक बार जील तोड़ने की कोशिश हुई जिसमें मौलाना का एक साथी पुलिस के हाथों मारा गया और मौलाना एक तंग सुरंग में फसा रह गया लेकिन इस बार कुछ अलग हिसाब से कोशिश की गई थी भारतिये खुफिया एजिंसियों को ये संसनी खेस सचाई भी पता चली के मुख अफरन करता मौलाना मसूद अजहर का छोटा भाई था मौलाना मसूद अजहर की रहाई हाई जैकर्स की पहली मांग थी लेकिन तीस खंटे से भी ज्यादा माथा पच्ची के बाद भारतिय अदल हाई जैकर्स सारी मांगे निकल वा पाया मौहम्मद मसूद अजहर के साथ वो 35 और लोगों की रहाई आतंकवादी सज्जाद अफगानी का ताबूत और भारत से बीस करोड अमरीकी डॉलर की फिरोती चाहते हैं हम कंधार में अपने वारताकारों के जरिये इसका जवाब भेज देंगे इस बीच हमारे देश के भीतर और बाहर भी लोगों को इस बारे में सोचना चाहिए इस बात चीट के बीच अचानक तालिबान के दखल ने सब को चौका दिया तालिबान ने अफ़रन करताओं से कहा कि पैसे और सज्जाद अफगानी की लाश की मांग वो छोड़ दें क्यूंकि ये इसलाम के खिलाफ है IC 814 के यात्रियों और कर्मचारियों के अफ़रन का पांचवा दिन था विमान के भीतर हालात बिगड रहे थे और बरदाश्ट के बाहर हो रहे थे मेरे साथ मेरे ब्रदर इनलौ थे और उन्होंने आठ दिनों तक कुछ भी नहीं खाया क्योंकि जितने टॉलेट्स थे वो ओरफ्लो कर रहे थे अपने परिवार को बंधक देखकर उनकी बेचैनी और उनकी जान खत्रे में देखकर मुझे बहुत बहुत ज़्यादा कुसा रहा था लोगों ने तो सारी उमीद छोड़ दी थी मेरी तो ये हालत हो गई थी कि मैं ये सोचने लगा कि अब बहुत हो चुका तुम एरक्राफ्ट उडाना चाहते हो मुझे और दूसरे लोगों को मारना चाहते हो तो मार डालो लेकिन ये सब खत्म करो हमसे अब और नहीं सहा जाता विमान के भीतर के हालात की खबरें जब भारत में रिष्टेदारों और मीडिया तक पहुँचीं तो वारता कारों पर समझोते के लिए दबाव बढ़ने लगा लेकिन दोनों में से कोई भी जुकने को तैयार नहीं था 29 दिसंबर को याने अफरन के छटे दिन जब अफरन करता सदभाव के तौर पर 35 महिलाओं और बच्चों को छोड़ने पर राजी हो गए तो लगा कि कोई हल निकल आया है महिलाओं और बच्चों को अलग करने या छोड़ने का मतलब ये था कि विमान में सिर्फ मर्द बचेंगे इससे कहीं न कहीं ये डिर लगने लगा कि अगर हमें खत्म करने का सवाल आया तो ये पल भर भी इंतजार नहीं करेंगे तब मैंने पलट कर उनकी तरफ देखा और क्या बताओं बस परदाश्ट नहीं हो रहा था खुद मर जाना बहुत आसान होता है लेकिन अपने परिवार को या किसी अपने को मरते हुए नहीं देखा जाता लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ समझोते की उमीद फिर तूट गई बातचीत पूरी तरह से भंग हो गई थी रहाई का इंतजार कर रहे 35 जिने हुए यात्रियों को वापस विमान में धकेल दिया गया काफी शोर मच रहा था मैंने देखा कि बच्चों और महिलाओं को वापस एकॉनमिक क्लास में धकेला जा रहा था तब मुझे लगा कि कुछ गड़बड हो गई है बड़ी अजीब सी स्थिती थी जिससे बयान नहीं किया जा सकता उनके और भारत सरकार के बीच बाद चीज रुख गई थी अब वो लोगों को मारने वाले थे पता नहीं वो लोगों को चुनचुन कर मारते या फिर प्लेन से बाहर फेक देते या प्लेन को बहुत उचाई पर ले जाकर उड़ा देते मुझे अच्छे तरह याद है पूरे विमान में बिलकुल सन्नाटा पहला था कहीं से भी ये नहीं लगता था कि विमान में करीब दो सो लोग बैठे थे तो क्या यही अंत था क्या आई सी एट वन फोर के यात्रियों और करमचारियों का सफर यहीं खत्म होने वाला था अफगानिस्तान में कंधार में हाईजैकर्स और भारत सरकार के वारताकारों के बीच बात चीट तूट गई थी हाईजैकर्स ने पैसेंजर्स से कह दिया था कि वो एक एक करके उन्हें मार देंगे अचानक हालात बदलने से सहमे हुए यात्री मौत के सननाटे में अपनी बारी का इंतजार करने लगे वक्त गुजरता जा रहा था कोई हल चल नहीं थी सब लोग बैठे हुए थे बस इंतजार कर रहे थे कि कुछ होगा कुछ होगा लेकिन कुछ नहीं हुआ वो वापस आया और बोला कि नजाने किसकी दुआएं काम आ गई हैं लगता है कि बादचीत फिर से शुरू होने वाली है फिर करीब तीन चार घंटे बाद हमें बताया गया कि हमारे लिए एक खुशखबरी है भारत सरकार ने उनकी मांगे माली है और अब हम जल्दी ही आज़ाद कर दिये जाएंगे यात्रियों को छोड़ दिया गया लेकिन किसकी मदपद तालिबान और अबहरन करताओं के साथ बादचीत के बाद समझोता हुआ है कि तीन उगरवादियों के बदले सब ही बंधक छोड़ दिये जाएंगे तीन उस समय छोड़े जाने वाले तीन आतंकवादी थे मौलाना मसूद अजहर जिस पर हरकतल मुझाहिदीन का सदस्से होने का आरोब था उमर शेख लंदन स्कूल आफ एकोनॉमिक्स में पढ़ा ब्रिटिश नागरिक जो मौलाना मसूद अजहर का कट्टर चेला था और जिसे कश्मीर में विदेशी नागरिकों के अफरन के आरोप में गिरफतार किया गया था तीसरा कैदी मुझताक एहमद जरगर अलुमर मुझाहिदीन उगरवादी गोट का मुख्य कमांडर था जिसे कश्मीर में आतंकवादी हमलों के लिए पकड़ा गया था मेरे ख्याल से वो समझहोता भारत के लिए सबसे बुरा था वाकई में सबसे बुरा था और मेरी राय में उसकी कोई जरूरत नहीं थी ये समझहोता इसलिए करना पड़ा क्योंकि एकदम बे सिर पैर की समय सीमा तै कर दी गई थी प्रधान मंत्री ने बयान दिया था कि हम नहीं चाहते के यात्री बंधक बनकर निया साल मनाए मानलो हम कहते हैं कि ठीक है हम आपकी बात नहीं मानेंगे तो लोग हमें ऐसा करने नहीं देते हमें बातचीत पर मजबूर किया जाता और जब बातचीत होती है तो फिर तो ऐसा ही होता है भारत के अलग-अलग हिस्सों में जेलों से तीन आतंकवादियों को छोड़ा कर दिल्ली लाया गया जहां से उन्हें विमान से कंधार ले जाया गया कुछ ही घंटों बात रिहा किये गए आतंकवादी और अफरन करता तालिबान लड़ाकूँ के संड्रक्षन में आजादी से कंधार से रवाना हो गए IC 814 में यात्री और करमचारी अपनी रिहाई से खुश थे एक यात्री ने रिहाई के कुछ ही समय बाद विमान में खुशी के पल इन दुरलब तस्वीरों में खैद कर लिये थे उन्हों ने जैसे ही कहा कि तुम आजाद हो तो हमें बहुत अच्छा लगा सब एक दूसरे से हाथ मिलाने लगे एक दूसरे के गले लगने लगे उस समय हमें बहुत ही अच्छा लग रहा था अचानक ऐसा लगा कि शरीर में जान ही नहीं रही हम उड़ने लगे थे क्योंकि सारा तनाव गायब हो चुका था नए साल से एक दिन पहले और IC814 के अफरन के आठ दिन बाद एक को छोड़ कर सभी यात्री और करमचारी सुरक्षित भारत पहुच गए उनका सफर पूरा हो गया था डेली एरपोर्ट पर हजारों लोगों ने उनका शानदार स्वागत किया ये जश्न रात भर और नई सदी की सुबह तक चलता रहा लेकिन एक सवाल सभी को सता रहा था भारत सरकार ने IC814 के यात्रियों और करमचारीों की जान के बदले तीन खतरनाका तंकवादियों को छोड़ कर कहीं कोई गलती तो नहीं की इस सवाल का कोई सही जवाब नहीं है लेकिन आज हम जो कुछ जानते हैं अगर उस समय फैसला लेने वालों को वो जानकारी होती तो क्या IC814 की कहानी का अंध कुछ अलग होता मौलाना मसूद अजहर पाकिस्तान लोट किया रिहाई के बाद उसने बहुत चल्द उगरवादी संगठन जैश महम्मद बना लिया जैश पर 13 दिसंबर सन 2001 को भारतिय संसत पर हुए हमले के साथ साथ कई हमलों में शामिल होने का आरोप है संसत पर हुए हमले में साथ मासूम मारे गए और 18 घायल हुए जम्मू कश्मीर विधान सभा पर हमले में भी जैश का हाथ था मौलाना मसूद अजहर अब पाकिस्तान में आजादी से रहता है उमर शेख 11 सितंबर को वोर्ल्ट ट्रेड सेंटर से ठकराने वाले दू में से एक विमान के पाइलिट मुहम्मद अट्टा का मुख्य फाइनेंसर बताया जाता है उसे अमरीकी पत्रकार डैनियल परल को मारने के जुर्म में मौत की सजा सुनाई गई है मुश्ताक अहमद जर्गर पाकिस्तान के कबजेवाले कश्मीर की राजधानी मुजफर अबाद में रहता है बताया जाता है कि वो उगरवादी गुड अलुमर मुजाहिदीन को फिर से खड़ा कर रहा है अब ये जाहिर हो चुका है कि पाँचो हाईजैकर्स पाकिस्तानी नागरिक थे जो पाकिस्तान में आजादी से जी रहे बताये जाते हैं इंटर पॉल और भारत की सी बी आई ने पाकिस्तान से आपचारिक अनुरोध किये हैं कि उन्हें पकड़कर भारत को सौप दिया जाए लेकिन इन अनुरोधों की कोई सुनवाई नहीं हुई कोई नहीं जानता कि दिसंबर 1999 के बाद उन्होंने क्या किया IC 814 का हादसा उनके लिए शान का मौका था इस सवाल का पक्ता जवाब तो अभी तक नहीं मिला कि हाईजैकर्स, रिवॉल्वर और हथगोले विमान में कैसे ले गए लेकिन IC 814 के अफरन के बाद नेपाल सरकार ने काट मांडू के त्रिभुवन अंतर राष्ट्री हवाई अड़े पर सुरक्षा इंतजाम काफी सخت कर दिये इंडियन एरलाइन्स ने नेपाल के लिए अपनी ओडाने स्थगित कर दी लेकिन 6 महीने बाद उन्हें फिर से शुरू कर दिया इंडियन एरलाइन्स के करमचारी विमान में सबार होने से पहले सभी यात्रियों की दोबारा जाँच करते हैं और भारत सरकार ने कुछ उड़ानों में स्काई मार्शल तैनाद करने का भी फैसला किया ICH-14 में कैप्टन और अफ़रन करताओं के बीच कश्मकश चल रही थी अफ़रन करता पाकिस्तान में लाहौर जाना चाहते थे लेकिन कैप्टन किसी कीमत पर पाकिस्तान नहीं जाना चाहते थे छे महीने पहले ही कश्मीर में कारगिल में भारत और पाकिस्तान के बीच हूनी जंग में सैक्णों लोग मारे गए थे उसके घाव अभी तक ताजा थे मैं लाहॉर नहीं जाना चाहता था क्योंकि मैं अपना देश नहीं छोड़ना चाहता था मैं भारत में किसी भी जहें पर उतरने को तयार था ताके सुरक्षा कर्मियों को मदद करने का मौका मिल सके लाहौर A.T.C. का रुख कैप्टन के काम आया उन्होंने विमान उतारने से मना कर दिया लाहौर ने अपनी वायू सीमा अपने विमानों के लिए भी बंद कर दी इस बीच यात्री कैबिन में एक खतरनाक खेल शुरू हो गया था आठ पुरुश यात्रियों को वहां से उठाकर एक्जेगेटिव कैबिन में ले जाया गया उनमें 27 साल के रिपन कत्याल भी थे जो अपनी पत्नी रचना के साथ हनीमून से लौट रहे थे जैसे ही मेरे को बर्गर अंदर ले गया तो मैंने देखा कि वहां पर तीन लोग पहले से ही थे और उसने मेरे दोनों हाथ पीछे कहींच कर नाइलोन की रसी से बांदिये फिर सीट पीछे करने का बटन दबाया और बिल्कुल बैक में ले जाकर सीट फ्लैट कर दी और बेल्ट बांदी मुझे यात्री कैबिन की हलचल से बेखबर कैप्टन ने वक्त गुजारने का फैसला किया मैंने अपनी रफटार करीब 40 प्रतिशत कम कर दी क्योंकि मैं डिल्ली यामरिस सर कहीं भी उतरने के लिए ज्यादा से ज्यादा समय लेना चाहता था ताकि वहां तैयारियां हो सकें के सामने ज्यादा विकल्प नहीं थे लिकिन अफरन करता अड़े हुए थे वो विमान को भारत में उतारने को तैयार नहीं थे फिर ये गतिरोध कैसे तूटा आखिर कौन चुका नेपाल में काटमांडू से भारत में नई दिल्ली के रास्ते में इंडियन एर लाइन्स की ओडान आईसी 814 पर पांच अफरन करताओं ने कबजा कर लिया था वो रिवॉल्वर, चाकू और हधकोले लेकर विमान में घुस कए थे अब हरन करताओं की मांग थी के पाइलिट्स विमान को पाकिस्तान में लाहौर ले जाएं लेकिन पाकिस्तानी अधिकारियों ने अपनी वायू सीमा बंद कर दी और विमान उतारने से इंकार कर दिया इंधन तेजी से खत्म हो रहा था इसलिए कैप्टन शरन के सामने एक ही रास्ता था कि विमान को लाहौर से पचास किलो मीटर पूर्व उत्तर में भारत में अमरिच सर में उतार ली लेकिन अपरण करताओं को डर था कि भारत ये सुरक्षा बल विमान में खुस जाएंगे इसलिए वो भारत में उतरना नहीं चाहते थे मैंने हाथ जोड़े कि मुझे विमान उतारने दो नहीं तो सब मारे जाएंगे लेकिन वो अमरिच सर में नहीं उतरना चाहते थे उन्होंने दो तीन मिनट लिए सारे हाईजैकर्स पीछे जमा हुए कुछ बाचीत की फिर वो अंदर आए उन्होंने पूछा तुम्हें यकीन है कि विमान को इंधन मिल जाएगा मैंने कहा कि हाँ मिल जाएगा बस हमें अमरिच सर में उतरने दो कैप्टन की चाल काम कर गई अफरन अब मुझे कुछ फैसला लेना ही था एटी सी कुछ ने कर रहा था कोई मदद नहीं मिल रही थी प्लेन के सामने बाउजर नहीं आ रहा था कुछ भी नहीं हो रहा था भारतिय सुरक्षा बलों से जब कोई मदद नहीं मिली तो ये लगने लगा कि हाईजैकर्स सब को मार देंगे तो कैप्टन शरन ने सूच समझ कर जोखिम उठाया और तेजी से पाकिस्तान में लाहौर की तरफ उडान भरी प्लेन में जितना इधन था उससे लाहौर पहुँचने की उमीद बहुत कम थी लिकिन कोई और रास्ता नहीं था भारत ने प्लेन पर कबजा करने और संकट को खत्म करने का इतना अच्छा मौका गवा दिया था पाइलिट यही कहते रहे कि उनके पास बिलकुल भी इंधन नहीं है इसलिए हमें यकीन था कि जब तक हम इंधन नहीं भरेंगे तब तक एरक्राफ्ट किसी भी हालत में नहीं उड़ पाएगा हमने अम्रिस सर में अधिकारियों से कहा कि वो बाउजर के साथ स्नाइपर्स या शार्प शूटर्स को एरपोर्ट ले जाएं और प्लेन के टायर उड़ा दें लेकिन पता नहीं ऐसा क्यों नहीं हुआ कारण तो कई हो सकते हैं लेकिन हमें और क्राइसिस मेनेजमेंट ग्रूप को कोई कारण नहीं बताया गया मैं तो दिल्ली की इस प्रतिक्रिया को और कुछ नहीं बचकाना ही कहूंगा पहली सूचना मिलते ही एनेसजी को फुरती से जाने को कहा जाना चाहिए था हाईजेक को खत्म करने की कोई रणनीटी होनी चाहिए थी IC814 अब अमरित सर से करीब 50 किलोमिटर दूर सीमा पार पाकिस्तान में लाहौर जा रहा था लेकिन पाकिस्तान सरकार इस प्लेन को अपने यहां उतारना नहीं चाहती थी जब विमान को मार गिराने की धंकी का कोई असर नहीं हुआ तो पाकिस्तान एरपोर्ट अथारिटीज ने लाहौर हवा यड़े पर देशा बताने के सभी संकेत और लाइट्स बंड कर दी उन्होंने कहा हम तुमें यहां उतरने नहीं दे सकते तुम कहीं और जाओ उन्होंने रन्वे की सारी लाइट्स बंड कर दी नेविगेशन एट भी बंड कर दी और एपरिन लाइट्स भी बंड कर दी आखिर मैंने दोनों रिजर्व लाइट्स आउन कर दी मेरे पास हवा में रहने के लिए इंधन नहीं था मुझे फैसला ले नहीं था तब मैं नीचे आने लगा ताकि ऐसी जगहें दिखाई दे जाए जहां मैं इस प्लेन को उतार दूँ दिशा बताने का कोई संकेत ना होने के कारण पाइलेट्स ने विमान को कुछ जगमगाती लाइट्स की तरफ मोड दिया उन्होंने सोचा के ये लाहौर का रन्वे है लिकिन जब विमान बेहद नीचे आ गया तब पाइलेट्स ने देखा के उन्होंने बड़ी भारी भूल कर दी है पाकिस्तान एरपोर्ट अथारिटीज अब समझ गई थी के पाइलेट्स के पास कोई रास्ता नहीं है अगर आइसी 814 को उतरने की अजाज़त न दी गई तो वो जमीन पर क्रैश कर जाएगा करताओं ने कैप्टन की इस गैरिंटी पर विमान को अमरिच सर में उतारने की इजाज़त दे दी के फौरण इंधन मिल जाएगा अब मुझे लगा के हम यहां से नहीं उड़ेंगे मुझे उमीद थी कि वहां कुछ मदद मिल जाएगी और हाइजैकिंग का ये नाटा कमरिच सर में खत्म हो जाएगा नई दिल्ली में प्रधान मंत्री वाजपई की अध्यक्षता में इंडियन क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रूप ने अमरिच सर में स्थानिय पुलिस को विमान में घुसने की इजाज़त नहीं दी उसकी जिद थी कि भारत की तेज तर्रार एंटी हाईजैकिंग फोर्स किसी भी तरह से राजा सासी एरपोर्ट पर रोक न था दिल्ली के निर्देश पर अमरिच सर में अधिकारी इंधन टैंकर भीजने में देरी करके वक्त गुजारने लगे लेकिन इस देरी से अफरन करताओं की खीज और गुस्सा बढ़ने लगा प्लेन आधे घंटे से ज्यादा वक्त तक अमरिच सर में खड़ा रहा लेकिन कोई टैंकर दिखाई नहीं दिया हाई जैकर्स को यकीन हो गया कि भारत ये कमांडो विमान में घुसने की तैयारी कर रहे हैं उन्होंने IC814 के पाइलट को उड़ान भरने का आदेश दिया उन्हें इंधन खत्म होने की कोई परवाह नहीं थी पर पाइलट में हार नहीं मानी IC814 पर पाइलट्स और अफ़रन करताओं के बीच खीचतान खत्म होने वाली थी और उसके नतीजे खतरनाक होने वाले थे पाइलट ने जहाज नहीं उड़ाया तो अल अफ़रन इतनी देर में क्या होता है कि मार देंगे कि कहने के बाद वो एक डॉक्टर टेलरिस्ट मतलब डॉक्टर नाम से था तो वो आता है तो वो यहां पे रिपिन कत्याल की छाती में उसने काफी ज़्यादा अटेम्ट कर फ्लाइट इंजिनियर जागिया को हाई जैकर्स के इस दावे की पुष्टी करने के लिए भेजा गया कि वो पैसेंजर्स को मार रही हैं जागिया वहां की हालत देखकर सक्ते में आ गए हाई जैकर्स ने मौत की गिनिती शुरू कर दी अगर तीस से जीरो तक गिनने में हवाई जहाज नहीं उड़ा तो वो पहले पाइलट्स को मारेंगे और फिर हर यात्री को गोली मार देंगे 1999 में क्रिसमस से एक दिन पहले इंडियन एर लाइन्स की नई दिल्ली तपकी इस उड़ान की यात्रियों के लिए सवा घंटे का ये छोटा सा सफर खौफ और आतंक का लंबा सफर होने वाला था इन में से सभी यात्री अपनी मन्जिल तक जिन्दा पहुँचने वाले नहीं थे अगले कुछ घंटों और दिनों की घटनाएं बहुत दूर तक अपना असर छोड़ने वाली थी आतंक के इस नाटक का अंत सारी दुनिया के लिए बेहद घातक असर छोड़ गया और आतंक के इतिहास में एक और अठ्याए लिखा गया नेपाल में काठ मांडू के त्रिभुवन अंतर राष्ट्रिय हवाई अड़े पर इंडियन एर लाइन्स की ओडान IC 814 रवानगी की तैयारी में थी एक घंटा बीस मिनट में ये विमान भारत में नई दिल्ली पहुँचने वाला था कॉक्पिट में कैप्टन देवी शरन, को पाइलिट सिंग और फ्लाइट इंजिनियर जागिया उड़ान से पहले की जाच पर ताल कर रहे थे विमान के 178 यात्रियों में से ज्यादा तर नेपाल में छुट्टियां बिता कर लौट रहे थे क्रिस्मस का मौका था, नई सदी बस हफ़ते भर दूर थी और सब मस्ती के मूड में थे शाम चार बजे के बाद जब IC 814 उड़ान काट मांडू से रवाना हुई तो किसी ने सूचा भी नहीं था कि इसके साथ कोई अन्होनी होने वाली है बहुत जल्दी ये विमान भारती वायू सीमा में आ गया कैबिन में फ्लाइट अटेंडेंट्स ने ड्रिंक सर्विस शुरू कर दी इतनी छोटी उड़ान में ये काम फुर्ती से निप्टाना जरूरी होता है दिल्ली काटमंडू सेक्टर में सर्विस ठीक ठाक चल रही थी मैंने सूचा कैप्टन्स को कुछ चाय काफी दे दी जाए चीफ स्टीवर्ड अनिल शर्मा पाइलट्स को चाय देने के लिए कॉक्पिट में पहुँचे लेकिन जब वो बाहर निकले तो आई सी एच वन फॉर में सवार सभी लोगों की जिन्दगी हमेशा के लिए बदल चुकी थी मैंने जैसे ही गैली की तरफ मू किया तो मास्क पहने हुए एक आदमी दिखाई दिया वो नाटे कतका था और उसने चश्मा पहना था मुझे लगा कि मुझे फॉरण कैप्टन्स को बताना चाहिए मैंने इंटरकॉम के तरफ हाथ पढ़ाए जब अनिल शर्मा लोट रहे थे तब ही मैंने देखा कि एक आदमी कॉक्पिट में घुस रहा है पल भर के लिए मैं सेहम गया मैं समझ गया था कि पलेन हाईजेक हो गया है उसने कहा कि कोई हरकत नहीं होनी चाहिए पलेन को बस पश्चिम की तरफ ले चलो लेकिन वो अकेला नहीं था हथियारों से पूरी तरह लैस चार और अपहरन करता थे जिन्होंने बड़ी बेरहमी से विमान पर कबजा कर लिया आवाज आ रही थी कि खाना जल्दी नीचे फैंको सीटों के नीचे फैंको जल्दी नीचे फैंक तो वो बड़ी जोर से चला रहे थे इसलिए हमने जल्दबाजी में हर बड़ी में खाना फैकने शुरू कर दिया फिर हम से सीटे बदलने को कहा गया बच्चे मुझसे दूर हो गए अब वो पीछे बैठे थे हमारे बीच कोई संपर्क नहीं रहा मैंने सोचा चलो देखते हैं कि वो क्या करते हैं मैं कोई हर्कत नहीं कर सकता था क्योंकि अकेले कुछ नहीं किया जा सकता था अब इस एपटर देशन मैं अब रहा है प्राइट है बीच्ट बीच्ट बिसक्ट बीच्ट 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 मुझे सबसे स्यादा फिक्र अपनी बेटी की थी वो मेरे पास नहीं थी पता नहीं उसका क्या हुआ वो बहुत दूर थी मैंने अपनी आँखों की पट्टी हटाई और इस तरह हाथ उटा कर खड़ा हो गया और फॉरन ही वो आदमी मुझ पर लपका और रिवालवर तान कर बोला चुप चाप बैट जो वरना गोली मार दूगा सुन लिया तब उसे मेरी आवास में कुछ खुसा कुछ फिक्र कुछ खौफ ये सब महसूस हुआ शायद उसे लग गया की ये आदमी नहीं माने का उसने कहा जल्दी से देख और बैठ जा मैंने नजर घुमाई उनकी तरफ देखा वो दोनों वहाँ आराम से बैठे हुए थे फिर मैं वापस अपनी सीट पर बैठ गया कॉक्पिट में कैप्टन शरन किसी तरह अभारन करताओं को समझाने की कोशिश कर रहे थे कि विमान को उनकी मर्जी के मताबिक पाकिस्तान में लाहौर ले जाने लायक इंधन नहीं है उसमें पूछा तुम्हरे पास कितना इंधन है मैंने कहा कि दिल्ली तक का इंधन है उसमें पूछा कि अगर दिल्ली नव तरफ है तो और कहा जा सकते हैं उसे मालुम था कि हम बंबई या एहमदबाद जा सकते हैं। मैंने कहा एहमदबाद। फिर उसने कहा कि अगर एहमदबाद ये बंबई जा सकते हैं तो लाहर क्यों नहीं जा सकते। डिली से बंबई के मुकाबले लाहर ज्यादा खरीब है। अपहरन करताओं की नजर बचा कर उन्होंने एक एमर्जेंसी चांसपॉंडर दबाया जिससे भारतीय एर ट्राफिक कंट्रोलर समझ गए कि आईसी 814 का अपहरन हो गया है झाली इफका बशाली कि आईसा है इंडियन एरलाइन्स की नई दिल्ली तक की इस उडान की यात्रियों के लिए सवा घंटे का ये छोटा सा सफर खौफ और आतंक का लंबा सफर होने वाला था इन में से सभी यात्री अपनी मंजिल तक जिन्दा पहुँचने वाले नहीं थे अगले कुछ घंटों और दिनों की घटनाएं बहुत दूर तक अपना असर छोड़ने वाली थी आतंक के इस नाटक का अंत सारी दुनिया के लिए बेहद घातक असर छोड़ गया और आतंक के इतिहास में एक और अठ्याए लिखा गया नेपाल में काठ मांडू के त्रिभुवन अंतर राष्ट्रिय हवाई यड़े पर इंडियन एर लाइन्स की उड़ान IC 814 रवानगी की तैयारी में थी एक घंटा बीस मिनट में ये विमान भारत में नई दिल्ली पहुँचने वाला था कॉक्पिट में कैप्टन देवी शरन, को पाइलिट सिंग और फ्लाइट इंजिनियर जागिया उड़ान से पहले की जाजबर ताल कर रहे थे विमान के 178 तर यात्रियों में से ज्यादा तर नेपाल में छुट्टियां बिता कर लोट रहे थे क्रिसमस का मौका था, नई सदी बस हफ़ते भर दूर थी और सब मस्ती के मूड में थे शाम चार बजे के बाद जब IC814 उड़ान काठमांडू से रवाना हुई तो किसी ने सूचा भी नहीं था कि इसके साथ कोई अन्होनी होने वाली है बहुत जल्द ये विमान भारती ये वायू सीमा में आ गया कैबिन में फ्लाइट अटेंडेंट्स ने ड्रिंक सर्विस शुरू कर दी इतनी छोटी उडान में ये काम फूरती से निप्टाना जरूरी होता है दिल्दी काटमंडू सेक्टर में सर्विस ठीक ठाक चल रही थी मैंने सूचा कैप्टन्स को कुछ चाय काफी दे दी जाए चीफ स्टीवर्ड अनिल शर्मा पाइलट्स को चाय देने के लिए कॉक्पिट में पहुँचे लेकिन जब वो बाहर निकले तो आई सी एट वन फॉर में सवार सभी लोगों की जिन्दगी हमेशा के लिए बदल चुकी थी मैंने जैसे ही गैली की तरफ मू किया तो मास्क पहने हुए एक आदमी दिखाई दिया वो नाटे कतका था और उसने चश्मा पहना था मुझे लगा कि मुझे फॉरन कैप्टन्स को बताना चाहिए मैंने इंटरकॉम की तरफ हाथ पढ़ाए जब अनिल शर्मा लोट रहे थे तब ही मैंने देखा कि एक आदमी कॉक्पिट में घुस रहा है पल भर के लिए मैं सेहम गया मैं समझ गया था कि प्लेन हाईजैक हो गया है उसने कहा कि कोई हरकत नहीं होनी चाहिए पलेन को बस पश्चिम की तरफ ले चलो लेकिन वो अकेला नहीं था हथियारों से पूरी तरह लैस चार और अफहरन करता थे जिन्होंने बड़ी बेरहमी से विमान पर कबजा कर लिया आवाज आ रही थी कि खाना जल्दी नीचे फैंको सीटों के नीचे फैंको जल्दी नीचे फैंक तो वो बड़ी जोड से चला रहे थे इसलिए हमने जल्दबाजी में हर बड़ी में खाना फैंकने शुरू कर दिया फिर हम से सीटे बडलने को कहा गया बच्चे मुझसे दूर हो गए अब वो पीछे बैठे थे हमारे बीच कोई संपर्क नहीं रहा मैंने सोचा चलो देखते हैं कि वो क्या करते हैं मैं कोई हरकत नहीं कर सकता था क्योंकि अकेले कुछ नहीं किया जा सकता था मुझे सबसे स्यादा फिक्र अपनी बेटी की थी वो मेरे पास नहीं थी पता नहीं उसका क्या हुआ वो बहुत दूर थी मैंने अपनी आखों की पट्टी हटाई और इस तरह हाथ उटा कर खड़ा हो गया और फॉरन ही वो आदमी मुझ पर लपका और रिवालवर तान कर बोला चुप चाप बैठ जाओ वरना गोली मार दूँगा सुन लिया तब उसे मेरी आवास में कुछ खुसा कुछ फिक्र कुछ खौफ ये सब महसूस हुआ शायद उसे लग गया कि ये आदमी नहीं माने का उसने कहा जल्दी से देख और बैठ जा मैंने नजर गुमाई उनके तरफ देखा वो दोनों वहां आराम से बैठे हुए थे फिर मैं वापस अपनी सीट पर बैठ गया कॉपपिट में कैप्टन शरन किसी तरह अपहरन करताओं को समझाने की कोशिश कर रहे थे कि विमान को उनकी मर्जी के मताबिक पाकिस्तान में लाहौर ले जाने लायक इंधन नहीं है उसने पूछा तुम्हरे पास कितना इंधन है मैंने कहा कि दिल्ली तक का इंधन है उसने पूछा कि अगर दिल्ली ना उतर पहे तो और कहा जा सकते है उसे मालुम था कि हम बंबई या एहमदाबाद जा सकते हैं मैंने कहा एहमदाबाद फिर उसने कहा कि अगर एहमदाबाद ये बंबई जा सकते हैं लाहौर क्यों नहीं जा सकते। दिली से बंबए के मुकाबले लाहौर ज्यादा खरीब है। भारती उप महधवीत में रात हो गई थी। IC 814 अपनी मन्जिल से अंजान अब भी पश्चिम की तरफ जा रहा था। विमान में सवार 189 यात्रियों और कर्मचारियों को कुछ खतरनाक हतियार बंद लोगों ने बंधग बना रखा था। कॉक्पिट में कैप्टन शरण खतरनाक खेल खेल रहे थे। अपहरण करताओं की नजर बचा कर उन्होंने एक एमर्जेंसी ट्रांस्पॉंडर टबाया जिससे भारतीय एर ट्राफिक कंट्रोलर समझ गए कि IC 814 का अपहरण हो गया है। IC 814 में कैप्टन और अपहरण करताओं के बीच कश्मकश चल रही थी। अपहरण करता पाकिस्तान में लाहौर जाना चाहते थे लेकिन कैप्टन किसी कीमत पर पाकिस्तान नहीं जाना चाहते थे। 6 महीने पहले ही कश्मीर में कारगिल में भारत और पाकिस्तान के बीच हूनी जंग में सैक्णों लोग मारे गए थे। उसके घाव अभी तक ताज़ा थे। मैं लाहूर नहीं जाना चाहता था क्योंकि मैं अपना देश नहीं छोड़ना चाहता था मैं भारत में किसी भी जगह पर उतरने को तैयार था ताकि सुरक्षा कर्मियों को मदद करने का मौक़ा मिल सके लाहूर A.T.C. का रुख कैपटन के काम आया उन्होंने विमान उतारने से मना कर दिया लाहॉर ने अपनी वायू सीमा अपने विमानों के लिए भी बंद कर दी इस बीच यात्री कैबिन में एक खतरनाक खेल शुरू हो गया था आठ पुरुश यात्रीयों को वहां से उठाकर एक्जेगेटिव कैबिन में ले जाया गया उन्में 27 साल के रिपन कत्याल भी थे जो अपनी पत्नी रचना के साथ हनीमून से लौट रहे थे जैसे ही मेरे को बर्गर अंदर ले गया तो मैंने देखा कि वहां पर तीन लोग पहले से ही थे और उसने मेरे दोनों हाथ पीछे खीच कर नाइलॉन की रसी से बांदिये फिर सीट पीछे करने का बटन दबाया और बिल्कुल बैक में ले जाकर सीट फ्लैट कर दी और बेल्ट बांदी मुझे यात्री कैबिन की हल चल से बेखबर कैप्टन ने वक्त गुजारने का फैसला किया मैंने अपनी रफ़तार करीब 40 प्रतिशत कम कर दी क्योंके मैं दिल्ली यामरिसर कहीं भी उतरने के लिए ज्यादा से ज्यादा समय लेना चाहता था ताकि वहां तैयारिया हो सके लेकिन आई सी एट वन फोर में इंधन तेजी से खत्म हो रहा था कैटन के सामने ज्यादा विकल्प नहीं थे लिकिन अफ़रन करता अड़े हुए थे वो विमान को भारत में उतारने को तैयार नहीं थे फिर ये गतिरोध कैसे तूटा आखिर कौन चुका नेपाल में काटमांडू से भारत में नई दिल्ली के रास्ते में इंडियन एर लाइन्स की ओडान आई सी एट वन फोर पर पांच अफ़रन करताओं ने कबजा कर लिया था वो रिवॉल्वर, चाकू और हधगोले लेकर विमान में घुस कए थे अब हरन करताओं की मांग थी के प्राइलिट्स विमान को पाकिस्तान में लाहौर ले जाएं लेकिन पाकिस्तानी अधिकारियों ने अपनी वायू सीमा बंद कर दी और विमान उतारने से इंकार कर दिया इंधन तेजी से खत्म हो रहा था इसलिए कैप्टन शरन के सामने एक ही रास्ता था कि विमान को लाहौर से पचास किलूमीटर पूर्व उत्तर में भारत में अमरिचसर में उतार ले लेकिन अपहरण करताओं को डर था कि भारत ये सुरक्षा बल विमान में खुस जाएंगे इसलिए वो भारत में उतरना नहीं चाहते थे मैंने हाथ जोड़े कि मुझे विमान उतारने दो नहीं तो सब मारे जाएंगे लेकिन वो अमरिचसर में नहीं उतरना चाहते थे उन्होंने दो तीन मिनट लिए सारे हाईजैकर्स पीछे जमा हुए कुछ बाचीत की फिर वो अंदर आए उन्होंने पूछा तुम्हें यफिन है कि विमान को इंधन मिल जाएगा मैंने कहा कि हाँ मिल जाएगा बस हमें अमरिचसर में उतरने दो कैप्टन की चाल काम कर गई अफरन करताओं ने कैप्टन की इस गैरिंटी पर विमान को अम्रिच सर में उतारने की इजाज़त दे दी कि फॉरन इंधन मिल जाएगा अब मुझे लगा के हम यहां से नहीं उड़ेंगे मुझे उमीद थी कि वहां कुछ मदद मिल जाएगी और हाइजैकिंग का ये नाटा कमरिच सर में खट्म हो जाएगा नई दिल्ली में प्रधान मंत्री वाजपेई की अध्यक्षता में इंडियन क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रूप ने अमरिच सर में स्थान ये पुलिस को विमान में घुसने की अजाज़त नहीं दी उसकी जिद थी कि भारत की तेज तर्रार एंटी हाईजाकिंग फोर्स नाशनल सेक्यूरिटी गार्ड ये एनसजी दिल्ली से अमरिच सर जाएगी और ये बड़ी महंगी भूल साबित हुई मुझे दिल्ली से संदेश मिला की एनसजी आ रही है तो हमें उनका इंथजार करना था और तब तक प्लेन को किसी भी तरहा से राजासासी एरपोर्ट पर रोकना था दिल्ली के निर्देश पर अमरिच सर में अधिकारी इंधन टैंकर भेजने में देरी करके वक्त गुजारने लगे लेकिन इस देरी से अफरन करताओं की खीज और घुसा बढ़ने लगा प्लेन आधे घंटे से ज्यादा वक्त तक अमरिच सर में खड़ा रहा लेकिन कोई टैंकर दिखाई नहीं दिया हाई जैकर्स को यकीन हो गया कि भारत ये कमांडो विमान में घुसने की तैयारी कर रहे हैं उन्होंने IC814 के पाइलट को उड़ान भरने का आतेश दिया उन्हें इंधन खत्म होने की कोई परवाह नहीं थी पर पाइलट ने हार नहीं मानी IC814 पर पाइलट्स और अफरन करताओं के बीच खीचतान खत्म होने वाली थी और उसके नतीजे खतरनाक होने वाले थे पाइलट ने जहाज नहीं उड़ाया तो अल अफरन इतनी देर में क्या होता है कि मार देंगे के कहने के बाद वो एक डॉक्टर टेलरिस्ट मतलब डॉक्टर नाम से था तो वो आता है तो वो यहां पे रिपिन कत्याल की छाती में उसने काफी ज़्यादा अटेम्ट कर दि फ्लाइट इंजिनियर जागिया को हाईजैकर्स के इस दावे की पुष्टी करने के लिए भेजा गया के वो पैसेंजर्स को मार रही हैं जागिया वहां की हालत देखकर सक्ते में आ गए हाईजैकर्स ने मौत की गिनिती शुरू कर दी अगर तीस से जीरो तक गिनने में हवाई जहाज नहीं उड़ा तो वो पहले पाइलट्स को मारेंगे और फिर हर यात्री को गोली मार देंगे अब मुझे कुछ फैसला लेना ही था एटीसी कुछ नहीं कर रहा था कोई मदद नहीं मिल रही थी प्लेन के सामने बाउजर नहीं आ रहा था कुछ भी नहीं हो रहा था भारत ये सुरक्षा बलों से जब कोई मदद नहीं मिली तो ये लगने लगा कि हाईजैकर्स सब को मार देंगे तो कैप्टन शरण ने सूच समझकर जूखिम उठाया और तेजी से पाकिस्तान में लाहौर की तरफ उडान भरी प्लेन में जितना इधन था उससे लाहौर पहुँचने की उमीद बहुत कम थी लेकिन कोई और रास्ता नहीं था भारत ने प्लेन पर कब्जा करने और संकट को खत्म करने का इतना अच्छा मौका गवा दिया था पाइलिट यही कहते रहे कि उनके पास बिलकुल भी इंधन नहीं है इसलिए हमें यकीन था कि जब तक हम इंधन नहीं भरेंगे तब तक एरक्राफ्ट किसी भी हालत में नहीं उड़ पाएगा हमने अम्रिस्सर में अधिकारियों से कहा कि वो बाउजर के साथ स्नाइपर्स या शार्प शूटर्स को एरपोर्ट ले जाएं और प्लेन के टायर उड़ा दें लेकिन पता नहीं ऐसा क्यों नहीं हुआ कारण तो कई हो सकते हैं लेकिन हमें और क्राइसिस मेंजमेंट ग्रूप को कोई कारण नहीं बताया गया मैं तो दिल्ली की इस प्रतिक्रिया को और कुछ नहीं बचकाना ही कहूँगा पहली सूचना मिलते ही एनेस जी को फुर्ती से जाने को कहा जाना चाहिए था हाईजेक को खत्म करने की कोई रणनी ती होनी चाहिए थी आईसी एट वन फोर अब अमरित सर से करीब पचास किलो मिटर दूर सीमा पार पाकिस्तान में लाहौर जा रहा था लेकिन पाकिस्तान सरकार इस प्लेन को अपने यहां उतारना नहीं चाहती थी जब विमान को मार गिराने की धंकी का कोई असर नहीं हुआ तो पाकिस्तान एरपोर्ट अथारिटीज ने लाहौर हवा यड़े पर दिशा बताने के सभी संकेत और लाइट्स बंड कर दी उन्होंने का हम तुमें यहां उतरने नहीं दे सकते तुम कहीं और जाओ उन्होंने रन्वे की सारी लाइट्स बंड कर दी नेविगेशन एट भी बंड कर दी और एपरिन लाइट्स भी बंड कर दी आखिर मैंने दोनों रिजर्व लाइट्स आउन कर दी मेरे पास हवा में रहने के लिए इंधन नहीं था मुझे फैसला ले नहीं था तब मैं नीचे आने लगा ताकि ऐसी जगें दिखाई दे जाए जहां मैं इस प्लेन को उतार दूँ दिशा बताने का कोई संकेत ना होने के कारण पाइलट्स ने विमान को कुछ जगमगाती लाइट्स की तरफ मोड दिया उन्होंने सोचा के ये लाहॉर का रन्वे है लिकिन जब विमान बेहद नीचे आ गया तब पाइलट्स ने देखा के उन्होंने बड़ी भारी भूल कर दी है पाकिस्तान एरपोर्ट अथारिटीज अब समझ गई थी कि पाइलट्स के पास कोई रास्ता नहीं है अगर आइसी 814 को उतरने की अजाज़त न दी गई तो वो जमीन पर क्रैश कर जाएगा A.T.C. वाले समझ गए कि मैं इतना नीचे आगया हूँ कि इस बात की पूरी संभावना है कि प्लेन क्रैश लैंड कर जाए तब उन्होंने कहा कि आपके लिए रनवे खुला है रनवे पर आओ लैंड करने के कुछी सेकेंड बाद शायद मेरा दाहिना एंजिन ठप हो गया क्योंकि इंधन बिलकुल नहीं था कैप्टन की चाल रंग लाई आईसी 814 सुरक्षित लाहौर में उतर गया लिकिन ये पड़ाव कुछी देर का था उधर पीछे कैबिन में खून से लटपत घायल यात्री अंतिम सांसे ले रहे थे उनकी जान बचाने के लिए फौरण चिकित साकी जरूरत थी लेकिन पाकिस्टानी अधिकारी जल्दी से जल्दी इस विमान को अपने यहां से रवाना करने को उताव ले थे मैंने एटी सी से अनुरोद किया मैं गिलगराया के सीड़ी भेज दीजिए मैं चाहता हूँ के गायल यात्री कुछ बजर्ग महिलाएं और बच्चों को यहां उतार दिया जाए लेकिन वो नहीं माने वो अपनी बात पर अड़े हुए थे उन्होंने कहा कि तुम्हें इधन चाहिए और हम तुम्हें इधन देंगे लेकिन तुम्हें यहां किसी को बिलकुल उतारने नहीं देंगे यहां लाहोर एरपोर्ट पर कोई नहीं उतरेगा पाकिस्तानी नहीं चाहते थे कि इस मामले में किसी भी तरह उनका हाथ दिखाई दे विमान वहां उतारना पड़ा क्यूंकि और कहीं उसे नहीं ले जा सकते थे वो इसे अपने यहां से बगाने को उताव ले थे लाहौर में उतारने के बाद तीन घंटे से भी कुछ कम समय में विमान ने फिर से उडान भरी उधर भारत में इन अफ़ाहूं ने नई दिल्ली हवाई यड़े पर जमा भीड में देहशत पहला दी कि अफ़रन करताओं ने कुछ यात्रियों को मार दिया है अफ़रन करताओं ने कैप्टन को निर्देश दिया के विमान अफ़गानिस्तान में काबुल ले जाया जाए लेकिन काबुल में रात में विमान को उतारने की सुविधा नहीं थी इसलिए हाई जैकर्स ने पाइलिट को विमान संयुक्त अरब अमिरात में दुबाई ले जाने पर मजबूर किया इसी बीच रिपन कत्याल के सीने पर हाई जैकर्स के चाकू के घाव से खून बहुत बह गया था और रात में किसी समय रिपन कत्याल की मृत्ति हो गई अमरित सर में विमान में घुसने का मौका गवाने के बाद भारत सरकार में संयुक तरब अमिरात के अधिकारियों को समझाने की कोशिश की कि वो दुबाई में कमांडो आपरेशन की अजाज़त दे दे यू एई की सरकार और दुबाई के स्थानी अधिकारी कमांडो कार रवाई की इजास्त देने को पता ही तयार नहीं थे हम चाहते थे कि प्लेन को वहां इतनी देर तक वहां रोका जाए कि हम भारत से कमांडो भेज सकें लेकिन यू एई के अधिकारियों ने इंधन के बदले हाईजैकर्स को कुछ यात्रियों की रहाई पर राजी कर लिया गहायल यात्रियों को भी उतार लिया गया अलमिनात में उतरने के करीब दस मिनिट बाद बर्गर मेरे पास आया और बुला खड़े हो जाओ मैं खड़ा हो गया और जे क्लास तक गया वहाँ मैंने एक नौजवान को देखा उसकी कमीज उतरी हुई थी और वो खून से लफ़ पर थे एक स्ट्रीट पर पड़ा था उस समय मेरा दिल जोर जोर से धड़क रहा था और सच कहून तो मैं अपनी जान की खैर मना रहा था रिपन कत्याल का शव विमान से उतार दिया गया लेकिन विमान में बैठी उनकी पत्नी को मालूम नहीं था कि रिपन की मौत हो गई है हमें ये आदेश मिला कि लाश को स्टेप लेडर के उपर रख दें जो कि प्लेन के पहले दरवाजे के साथ थी रिहा किये गए पैसेंजर्स अराइवल टर्मिनल पर पहँचे और इसी बीच IC 814 इंधन लेकर फिर से अंजानी मन्जिल की तरफ उड़ गया क्रिस्मस का दिन था लेकिन इंडियन एरलाइन्स की उड़ान IC 814 में बचे 162 यात्रियों और कर्मचारियों के लिए खुशी मनाने की कोई वजह नहीं थी 18 घंटों से उनका विमान पांच हथियार बंद अपहरण करताओं के कबजे में था एक यात्री मारा जा चुका था और एक घायल हुआ था लेकिन उनकी मुसीबत कुछ और बढ़ गई थी यात्री नहीं जानते थे के रात भर उत्तर की तरफ उड़ता हुआ IC 814 अफगानिस्तान में कंधार उतर गया है अफगानिस्तान में कट्टर पंथी इसलामी गुट तालिवान का कबजा था ये खतरनाका तंकवादी उसामा बिन लादेन का भी गड़ था मैंने देखा खुली पिजेरो विमान की तरफ बढ़ रही थी पिजेरो में सवार लोग विमान के खरीब आए और उन्होंने इस तरहें से हाथ हिलाए मुक्के हाईजैकर ने उनकी तरफ देखा और उसने भी ऐसे हाथ हिला दिया उस वक्त मेरे हाथ पूँ पूल गए थे मैं समझ गया के भीतर हाईजैकर्स हैं और बाहर आतंकवादी I.C. 814 के अफरन को 18 घंटे बीथ चुके थे लेकिन हाईजैकर्स के बारे में कोई जानकारी नहीं थी वो कौन थे और वो क्या चाहते थे दुबई में छोड़े गए यात्रियों से मिली जानकारी के आधार पर भारती खुफिया एजिंस को यकीन हो गया कि उनका सामना बेहट प्रशिक्षित और समर्पित फिदाईन आतंकवादीयों से है मैं मनही मन उन फिदाईन मिशनों के बारे में सोच रहा था जो इसलामी कट्टर पंथियों और उगरवादीयों ने कश्मीर में चलाए थे हरकत उलमजाहिदीन के पास ऐसे लोग थे जो फिदाईन हमले कर सकते थे ये लोग यात्रियों को नुकसान पहुँचाने पर पूरी तरह उतारू थे और एरक्राफ्ट को विसपोर्ट से उड़ाने का भी इरादा रखते थे इधर भारत में सैक्णों लोग रिपन कत्याल की अंतिम यात्रा में शामिल हुए जिन्हें अफ़रण करताओं ने बेरहमी से मार दिया था दुनिया भर में टेलिविजन पर इस अंतियश्टी के द्रिश्वे प्रसारित होते ही भारत सरकार पर इस संकट को सुलजाने के लिए दबाव बढ़ने लगा लेकिन प्रधान मंत्री वाजपई जुकने को तयार नहीं थे ये भी अभी तक नहीं बताया है पर वो जो भी चाते हैं उसे पाने का ये कोई तरीका नहीं है ये वलत है ऐसे वेश्याना किदमों के सामने भारत जुकेगा नहीं भारत सरकार अफगानिस्तान में तालिबान शासन को माननेता नहीं देती थी और उसका खुलकर विरूद करती थी लेकिन इस संकट को सुलजाने के लिए उसके साथ बातचीत करना जरूरी था हमें उमीद थी कि भारती अधिकारी जल्दी आएंगे और पूरी गंभीरता से काम करेंगे लेकिन लग रहा है कि वो बेफिक्र है IC814 के अफगानिस्तान में कंधार में उतरने से सिर्फ भारत सरकार को ही बेचानी नहीं थी पता नहीं क्यों हाईजैकर्स भी चाहते थे कि विमान को जल्दी से जल्दी इंधन मिल जाए और वो कंधार से रवाना हो जाएं लेकिन पाइलिट्स ने साथ देने से मना कर दिया वो अड़ गए कि पूरी इंजिनिरिंग जाच कराए बिना अब विमान का उड़ान भरना सुरक्षित नहीं है IC814 यहां से कहीं नहीं जा रहा था लेकिन हाईजैकर्स शांत नहीं बैठे थे वो कॉक्पिट में माजूद ट्रैप डोर के जरिये कार्गो होल्ड तक पहुँच गए मुझे ऐसी आवाजे सुनाई दी के कार्गो होल्ड में कुछ हो रहा है मैं जानता था कि वहाँ कोई बैग है जिससे वो निकालना चाहते थे आखिर कार हाईजैकर्स ने वो बैग कार्गो होल्ड से निकाल लिया सुबह जब मैं कॉक्पिट में गया तो वहाँ तरहें तरहें के हथ्यार पड़े थे अलग अलग रंग के हधगोले थे और कार्टूस फैले पड़े थे अब ये जाहिर हो गया था कि हाईजैक की साज़श बहुत बारीकी से सोच समझ कर बनाई गई थी लेकिन हाईजैकर्स किस हद तक जाने वाले थे और उनका मकसद क्या था उधर दिल्ली में विमान यात्रियों के रिष्टेदार एक जुठ हो गए संकट सुलजाने में भारत सरकार की नाकामे से नाराज रिष्टेदार विदेश मंत्री जस्वंत सिंग के संबाद दाता सम्मेलन में घुस कए और मांग करने लगे कि सरकार यात्रियों को छुड़वाए दुनिया भर में टेलिविजन नेट्वर्क्स पर ये खबरें प्रसारित होने से भारत सरकार पर हाईजैकर्स से बाचीत करने के लिए दबाव बढ़ने लगा आखिरकार भारत सरकार ने वारताकारों की एक टीम बनाई जो IC 814 के अभरण के चौथे दिन 27 दिसंबर को अफगानिस्तान में कंधार पांची तालिबान नहीं जानते थे कि इस दल के साथ हाई कमांडो विमान में च्छिपे हुए थे भारत सरकार IC 814 पर धावा बोलने को भी तैयार थी वहां उतरते ही हमने देखा कि हमें तालिबान लड़ाकों ने पूरी तरह से गेर लिया था उन्होंने अजीब से कपड़े पहन रखे थे और तरह तरह के हथियारों से लेस थे वो एरक्राफ्ट की हिफासत करने के अंताज में वहां तैयनाथ नहीं थे वो लोग तो एकदम हमले की मुद्रा में थे भारती अवारता कारों के विमान के चारों तरफ तैयनाथ तालिबान लड़ाकों की हमले की मुद्रा के कारण भारत के कमांडोस के लिए फूरती से जपटना मुम्किन नहीं था भारत ये दल के सामने एक ही रास्ता था कि अफरन करताओं से बात चीच शुरू की जाए चीफ जब उनसे बात कर रहा था तो उसने जरूर कोई सुच दबा दिया होगा पूरे प्लेन में उसकी आवा सुनाए दे रही थी वो कह रहा था कि मौलाना के मामले में कोई सौदेबाजी नहीं होगी हमें नहीं मालूम था कि मौलाना कौन था आखिरकार सच्चाई सामने आ गई हाई जैकर्स का मकसद मौलाना मसूद अजहर को छुडवाना था मौलाना कश्मीर घाटी में हमले करने वाले उगरवादी संगठन हरकतल मुजाहिदीन का सेक्रेटरी जेनरल था वो किसी बड़ी फौच का कमांडर नहीं था वो खाजारों का भी कमांडर नहीं था वो तो बस मुठी भर लोगों का ही कमांडर था लेकिन वो इन लोगों को जितनी वफादारी से वैशियाना किदम उठाने को उक्सा सकता था उतना कोई और संगठन नहीं उक्सा सकता था 1994 में गिरफतार मौलाना मसूद अजहर को जम्मू कश्मीर में कोट भलवाल जील में रखा गया था इसी हिस्से को लेकर भारत और पाकिस्तान के बीच तीन लड़ाईयां हो चुकी है मौलाना को छुड़वाने की कई कोशिशें हो चुकी थी दो बार तो विदेशी परियाटकों को अगवा करके मार डाला गया था एक बार जील तोड़ने की कोशिश हुई जिसमें मौलाना का एक साथी पुलिस के हाथों मारा गया और मौलाना एक तंग सुरंग में फसा रह गया लेकिन इस बार कुछ अलग हिसाब से कोशिश की गई थी भारतिये खुफिया एजिंसियों को ये संसनी खेस सक्चाई भी पता चली के मुख्य अफरन करता मौलाना मसूद अजहर का छोटा भाई था मौलाना मसूद अजहर के रहाई हाईजाकर्स की पहली मांग थी लेकिन तीस खंटे से भी ज्यादा माथा पच्ची के बाद भारतिय दल हाईजाकर्स से सारी मांगें निकल वा पाया मौहम्मद मसूद अजहर के साथ वो 35 और लोगों की रहाई आतंकवादी सज्जाद अफगानी का ताबूत और भारत से 20 करोड अमरीकी डॉलर की फिरौती चाहते हैं हम कंधार में अपने वारताकारों के जरिये इसका जवाब भेज देंगे इस बीच हमारे देश के भीतर और बाहर भी लोगों को इस बारे में सोचना चाहिए इस बातचीत के बीच अचानक तालिबान के दखल ने सब को चौका दिया तालिबान ने अफ़रन करताओं से कहा कि पैसे और सज्जाद अफगानी की लाश की मांग वो छोड़ दें क्योंकि ये इसलाम के खिलाफ है IC 814 की यात्रियों और करमचारियों के अफ़रन का पांचवा दिन था विमान के भीतर हालात बिगड रहे थे और बरदाश्ट के बाहर हो रहे थे मेरे साथ मेरे ब्रदर इनलोग थे और उन्होंने आठ दिनों तक कुछ भी नहीं खाया क्योंकि जितने टाइलेट्स थे वो औरफ्लो कर रहे थे अपने परिवार को बंधक देखकर उनकी बेचैनी और उनकी जान खत्रे में देखकर मुझे बहुत बहुत जादा गुसा आ रहा था लोगोंने तो सारी उम्मीद छोड़ दी थी मेरी तो यह हालत हो गई थी कि मैं यह सोचने लगा कि अब बहुत हो चुका तुम एरक्राफ्ट उडाना चाहते हो मुझे और दूसरे लोगों को मारना चाहते हो तो मार डालो लेकिन यह सब खत्म करो हमसे अब और नहीं सहा जाता विमान के भीकर के हालात की खबरें जब भारत में रिष्टेदारों और मीडिया तक पहुँची तो वारता कारों पर समझोते के लिए दबाव बढ़ने लगा लेकिन दोनों में से कोई भी जुकने को तयार नहीं था 29 दिसंबर को याने अफरन के छटे दिन जब अफरन करता सदभाव के तौर पर 35 महिलाओं और बच्चों को छोड़ने पर राजी हो गए तो लगा कि कोई हल निकलाया है महिलाओं और बच्चों को अलग करने या छोड़ने का मतलब ये था कि विमान में सिर्फ मर्द बचेंगे इससे कहीं न कहीं ये डर लगने लगा कि अगर हमें खत्म करने का सवाल आया तो ये पल भर भी इंतजार नहीं करेंगे तब मैंने पलट कर उनकी तरफ देखा और क्या बताऊं बस परदाश्ट नहीं हो रहा था खुद मर जाना बहुत आसान होता है लेकिन अपने परिवार को या किसी अपने को मरते हुए नहीं देखा जाता लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ समझोते की उमीद फिर तूट गई बातचीत पूरी तरह से भंग हो गई थी रहाई का इंतजार कर रहे 35 चुने हुए यात्रियों को वापस विमान में धखिल दिया गया काफी शोर मच रहा था मैंने देखा कि बच्चों और महिलाओं को वापस एकॉनमी क्लास में धखिला जा रहा था तब मुझे लगा कि कुछ गड़बड हो गई है बड़ी अजीब सी स्थिती थी जिससे बयान नहीं किया जा सकता उनके और भारत सरकार के बीच बात चीज रुख गई थी अब वो लोगों को मारने वाले थे पता नहीं वो लोगों को चुन्चुन कर मारते या फिर प्लेन से बाहर फेक देते या प्लेन को बहुत उचाई पर ले जाकर उड़ा देते मुझे अच्छी तरह याद है पूरे वीमान में बिलकुल सनाटा पहला था कहीं से भी ये नहीं लगता था कि विमान में करीब दो सो लोग बैठे थे तो क्या यही अंत था? क्या आई सी एट वन फोर के यात्रियों और करमचारियों का सफर यहीं खत्म होने वाला था? अफगानिस्तान में कंधार में हाई जैकर्ज और भारत सरकार के वारताकारों के बीच बात चीट तूट गई थी हाई जैकर्ज ने पैसेंजर्स से कह दिया था कि वो एके करके उन्हें मार देंगे अचानक हालात बदलने से सहमे हुए यात्री मौत के सननाटे में अपनी बारी का इंतजार करने लगे वक्त गुजरता जा रहा था कोई हल चल नहीं थी सब लोग बैठे हुए थे बस इंतजार कर रहे थे कि कुछ होगा कुछ होगा लेकिन कुछ नहीं हुआ वो वापस आया और बोला कि नजाने किसकी दुआएं काम आ गई हैं लगता है कि बातचीत फिर से शुरू होने वाली है फिर करीब तीन चार घंटे बाद हमें बताया गया कि हमारे लिए एक खुशखबरी है भारल सरकार ने उनकी मांगे माली हैं और अब हम जल्दी ही आज़ाद कर दिये जाएंगे यात्रियों को छोड़ दिया गया लेकिन किसकी मदपर तालीबान और अभारन करताओं के साथ बातचीत के बाद समझोता हुआ है कि तीन उगरवादियों के बदले सब ही बंधक छोड़ दिये जाएंगे तीन उस समय छोड़े जाने वाले तीन आतंकवादी थे मौलाना मसूद अजहर जिस पर हरकतल मुझाहिदीन का सदस्से होने का आरोप था उमर शेख लंदन स्कूल आफ एकोनॉमिक्स में पढ़ा ब्रिटिश नागरिक जो मौलाना मसूद अजहर का कट्टर चेला था और जिसे कश्मीर में विदेशी नागरिकों के अफरंड के आरोप में गिरफतार किया गया था तीसरा कैदी मुझाक एहमद जर्गर अलुमर मुझाहिदीन उगरवादी गुट का मुख्य कमांडर था जिसे कश्मीर में आतंक वादी हमलों के लिए पकड़ा गया था मेरे खियाल से वो समझहोता भारत के लिए सबसे बुरा था वाकई में सबसे बुरा था और मेरी राय में उसकी कोई जरूरत नहीं थी ये समझोता इसलिए करना पड़ा क्योंकि एकदम बे सिर पैर की समय सीमा तै कर दी गई थी प्रधान मंत्री ने बयान दिया था कि हम नहीं चाहते कि यात्री बंधक बनकर निया साल मनाए मानलो हम कहते हैं कि ठीक है हम आपकी बात नहीं मानेंगे तो लोग हमें ऐसा करने नहीं देते हमें बातचीत पर मजबूर किया जाता और जब बातचीत होती है तो फिर तो ऐसा ही होता है भारत के अलग-अलग हिस्सों में जेलों से तीन आतंकवादियों को छुड़ा कर दिल्ली लाया गया जहां से उन्हें विमान से कंधार ले जाया गया कुछ ही घंटों बाद रिहा किये गए आतंकवादी और अफरन करता तालिबान लड़ाकूँ के संड्रक्शन में आजादी से कंधार से रवाना हो गए IC 814 में यात्री और करमचारी अपनी रिहाई से खुश थे एक यात्री ने रिहाई के कुछ ही समय बाद विमान में खुशी के पल इन दुरलब तस्वीरों में खैद कर लिये थे उन्हों ने जैसे ही कहा कि तुम आजाद हो तो हमें बहुत अच्छा लगा सब एक दूसरे से हाथ मिलाने लगे एक दूसरे के गले लगने लगे उस समय हमें बहुत ही अच्छा लग रहा था अचानक ऐसा लगा कि शरीर में जान ही नहीं रही हम उडने लगे थे क्योंकि सारा तनाव गाइब हो चुका था नए साल से एक दिन पहले और IC814 के अफरण के आठ दिन बाद एक को छोड़ कर सभी यात्री और करमचारी सुरक्षित भारत पहुच गए उनका सफर पूरा हो गया था डेली एरपोर्ट पर हजारों लोगों ने उनका शानदार स्वागत किया ये जश्न रात भर और नई सदी की सुबह तक चलता रहा लेकिन एक सवाल सभी को सता रहा था भारत सरकार ने IC814 के यात्रीयों और करमचारीयों की जान के बदले तीन खतरनाक आतंकवादियों को छोड़ कर कहीं कोई गलती तो नहीं की इस सवाल का कोई सही जवाब नहीं है लेकिन आज हम जो कुछ जानते हैं अगर उस समय फैसला लेने वालों को वो जानकारी होती तो क्या IC814 की कहानी का अंत कुछ अलग होता मौलाना मसूद अजहर पाकिस्तान लोट गया रिहाई के बाद उसने बहुत चल्द उगरवादी संगठन जैश महम्मद बना लिया जैश पर 13 दिसंबर सन 2001 को भारतिय संसत पर हुए हमले के साथ साथ कई हमलों में शामिल होने का आरोप है संसत पर हुए हमले में साथ मासूम मारे गए और 18 घायल हुए जम्मू कश्मीर विधान सभा पर हमले में भी जैश का हाथ था मौलाना मसूद अजहर अब पाकिस्तान में आजादी से रहता है उमर शेख 11 सितंबर को वर्ल्ट ट्रेड सेंटर से ठकराने वाले दू में से एक विमान के पाइलिट मुहम्मद अट्टा का मुख्य फाइनेंसर बताया जाता है उसे अमरीकी पत्रकार डैनियल परल को मारने के जुर्म में मौत की सजा सुनाई गई है मुश्ताक अहमद जर्गर पाकिस्तान के कबजेवाले कश्मीर की राजधानी मुजफर अबाद में रहता है बताया जाता है कि वो उगरवादी गुड अलुमर मुजाहिदीन को फिर से खड़ा कर रहा है अब ये जाहिर हो चुका है कि पांचो हाईजैकर्स पाकिस्तानी नागरिक थे जो पाकिस्तान में आजादी से जी रहे बताये जाते हैं इंटर पॉल और भारत की सी बी आई ने पाकिस्तान से आपचारिक अनुरोध किये हैं कि उन्हें पकड़कर भारत को सौप दिया जाए लेकिन इन अनुरोधों की कोई सुनवाई नहीं हुई कोई नहीं जानता कि दिसंबर 1999 के बाद उन्होंने क्या किया IC814 का हादसा उनके लिए शान का मौका था इस सवाल का पक्ता जवाब तो अभी तक नहीं मिला कि हाईजैकर्स, रिवॉल्वर और हथगोले विमान में कैसे ले गए लेकिन IC814 के अफरन के बाद नेपाल सरकार ने काट मांडू के त्रिभुवन अंतर राष्ट्री हवाई यड़े पर सुरक्षा इंतजाम काफी सخت कर दिये, इंडियन एर लाइन्स ने नेपाल के लिए अपनी ओडाने स्थगित कर दी, लेकिन छे महीने बाद उन्हें फिर से शुरू कर दिया, इंडियन एरलाइन्स के करमचारी विमान में सबार होने से पहले सभी यात्वियों की दोबारा जांच करते हैं और भारत सरकार ने कुछ उड़ानों में स्काई मार्शल तैनाद करने का भी फैसला किया आईसी एट वन फोर में कैप्टन और अफरन करताओं के बीच कश्मकश चल रही थी अफरन करता पाकिस्तान में लाहौर जाना चाहते थे लेकिन कैप्टन किसी कीमत पर पाकिस्तान नहीं जाना चाहते थे छे महीने पहले ही कश्मीर में कारगिल में भारत और पाकिस्तान के बीच हूनी जंग में सैकनों लोग मारे गए थे उसके घाव अभी तक ताजा थे मैं लाहौर नहीं जाना चाहता था क्योंकि मैं अपना देश नहीं छोड़ना चाहता था मैं भारत में किसी भी जगें पर उतरने को तयार था ताकि सुरक्षा कर्मियों को मदद करने का मौका मिल सके लाहौर एटी सी का रुख कैप्टन के काम आया उन्होंने विमान उतारने से मना कर दिया लाहौर ने अपनी बाईू सीमा अपने विमानों के लिए भी बंद कर दी इस बीच यात्री कैबिन में एक खतरनाख खेल शुरू हो गया था आठ पुरुश यात्रियों को वहां से उठाकर एग्जेगेटिव कैबिन में ले जाया गया उन्में 27 साल के रिपन कत्याल भी थे जो अपनी पत्नी रचना के साथ हनीमून से लौट रहे थे जैसे ही मेरे को बर्गर अंदर ले गया तो मैंने देखा कि वहां पर तीन लोग पहले से ही थे और उसने मेरे दोनों हाथ पीछे खीच कर नाइलॉन की रसी से बांदिये फिर सीट पीछे करने का बटन दबाया और बिलकुल बैक में ले जाकर सीट फलैट कर दी और बेल्ट बांदी मुझे यात्री कैबिन की हलचल से बेखबर कैप्टन ने वक्त गुजारने का फैसला किया मैंने अपनी रफटार करीब 40 प्रतिशत कम कर दी क्योंके मैं डिल्ली या अमरिसर कहीं भी उतरने के लिए ज्यादा से ज्यादा समय लेना चाहता था ताकि वहां तैयारिया हो सके लेकिन आई सी एट वन फोर में इंधन तेजी से खत्म हो रहा था कैप्टन के सामने ज्यादा विकल्प नहीं थे लेकिन अपहरन करता अड़े हुए थे वो विमान को भारत में उतारने को तैयार नहीं थे फिर ये गतिरोध कैसे टूटा आखिर कौन चुका नेपाल में काटमांडू से भारत में नई दिल्ली के रास्ते में इंडियन एर लाइन्स की उड़ान आई सी एट वन फोर पर पांच अपहरन करताओं ने कबजा कर लिया था वो रिवॉल्वर चाकू और हधगोले लेकर विमान में घुस कए थे अब हरन करताओं की मांग थी के पाइलिट्स विमान को पाकिस्तान में लाहौर ले जाएं लेकिन पाकिस्तानी अधिकारियों ने अपनी वायू सीमा बंद कर दी और विमान उतारने से इंकार कर दिया इंधन तेजी से खत्म हो रहा था इसलिए कैप्टन शरण के सामने एक ही रास्ता था कि विमान को लाहौर से पचास किलूमीटर पूर्व उत्तर में भारत में अमरिच सर में उतार लें लेकिन अपरण करताओं को डर था कि भारत ये सुरक्षा बल विमान में खुस जाएंगे इसलिए वो भारत में उतरना नहीं चाहते थे मैंने हाथ जोड़े कि मुझे विमान उतारने दो नहीं तो सब मारे जाएंगे लेकिन वो अमरिच सर में नहीं उतरना चाहते थे उन्होंने दो तीन मिनट लिए सारे हाईजैकर्स पीछे जमा हुए कुछ बाचीत की फिर वो अंदर आए उन्होंने पूछा तुम्हें यकीन है कि विमान को इंधन मिल जाएगा मैंने कहा कि हाँ मिल जाएगा बस हमें अमरिच सर में उतरने दो कैप्टन की चाल काम कर गई अफरन अब मुझे कुछ फैसला लेना ही था एटी सी कुछ नहीं कर रहा था कोई मदद नहीं मिल रही थी प्लेन के सामने बाउजर नहीं आ रहा था कुछ भी नहीं हो रहा था भारती ये सुरक्षा बलों से जब कोई मदद नहीं मिली तो ये लगने लगा कि हाईजैकर्स सब को मार देंगे तो कैप्टन शरन ने सूच समझ कर जोखिम उठाया और तेजी से पाकिस्तान में लाहौर की तरफ उडान भरी प्लेन में जितना इधन था उससे लाहौर पहुँचने की उमीद बहुत कम थी लिकिन कोई और रास्ता नहीं था भारत ने प्लेन पर कबज़ा करने और संकट को खत्म करने का इतना अच्छा मौका गवा दिया था पाइलिट यही कहते रहे कि उनके पास बिलकुल भी इंधन नहीं है इसलिए हमें यकीन था कि जब तक हम इंधन नहीं भरेंगे तब तक एरक्राफ्ट किसी भी हालत में नहीं उड़ पाएगा हमने अम्रिस सर में अधिकारियों से कहा कि वो बाउजर के साथ स्नाइपर्स या शार्प शूटर्स को एरपोर्ट ले जाएं और प्लेन के टायर उड़ा दें लेकिन पता नहीं ऐसा क्यों नहीं हुआ कारण तो कई हो सकते हैं लेकिन हमें और क्राइसिस मेरिजमेंट ग्रूप को कोई कारण नहीं बताया गया मैं तो दिल्ली की इस प्रतिक्रिया को और कुछ नहीं बचकान ही कहूँगा पहली सूचना मिलते ही एनेसजी को फूरती से जाने को कहा जाना चाहिए था हाइजेक को खत्म करने की कोई रणनी ती होनी चाहिए थी IC814 अब अमरिट सर से करीब 50 किलो मिटर दूर सीमा पार पाकिस्तान में लाहौर जा रहा था लेकिन पाकिस्तान सरकार इस प्लेन को अपने यहां उतारना नहीं चाहती थी जब विमान को मार गिराने की धंकी का कोई असर नहीं हुआ तो पाकिस्तान एरपोर्ट अथारिटीज ने लाहौर हवा यड़े पर देशा बताने के सभी संकेत और लाइट्स बंड कर दी उन्होंने का हम तुमें यहां उतरने नहीं दे सकते तुम कहीं और जाओ उन्होंने रन्वे की सारी लाइट्स बंड कर दी नेविगेशन एट भी बंड कर दी और एपरेन लाइट्स भी बंड कर दी आखिर मैंने दोनों रिजर्व लाइट्स आउन कर दी मेरे पास हवा में रहने के लिए इंधन नहीं था मुझे फैसला ले नहीं था तब मैं नीचे आने लगा ताकि ऐसी जगें दिखाई दे जाए जहां मैं इस प्लेन को उतार दूँ दिशा बताने का कोई संकेत ना होने के कारण पाइलट्स ने विमान को कुछ जगमगाती लाइट्स की तरफ मोड दिया उन्होंने सोचा के ये लाहॉर का रन्वे है लिकिन जब बिमान बेहद नीचे आ गया तब पाइलट्स ने देखा के उन्होंने बड़ी भारी भूल कर दी है पाकिस्तान एरपोर्ट अथारिटीज अब समझ गई थी के पाइलट्स के पास कोई रास्ता नहीं है अगर आइसी 814 को उतरने की अजाज़त न दी गई तो वो जमीन पर क्रैश कर जाएगा करताओं ने कैप्टन की इस गैरिंटी पर विमान को अमरिच सर में उतारने की इजाज़त दे दी के फॉरण इंधन मिल जाएगा अब मुझे लगा के हम यहां से नहीं उड़ेंगे मुझे उमीद थी कि वहां कुछ मदद मिल जाएगी और हाइज़किंग का ये नाटा कमरिच सर में खत्म हो जाएगा नई दिल्ली में प्रधान मंत्री वाजपई की अध्यक्षता में इंडियन क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रूप ने अमरिच सर में स्थानिय पुलिस को विमान में घुसने की इजाज़त नहीं दी उसकी जिद थी कि भारत की तेज तर्रार एंटी हाईजाकिंग फोर्स किसी भी तरह से राजासासी एरपोर्ट पर रोक न था दिल्ली के निर्देश पर अमरिच सर में अधिकारी इंधन टैंकर भीजने में देरी करके वक्त गुजारने लगे लेकिन इस देरी से अफरन करताओं की खीज और गुस्सा बढ़ने लगा प्लेन आधे घंटे से ज्यादा वक्त तक अमरिच सर में खड़ा रहा लेकिन कोई टैंकर दिखाई नहीं दिया हाई जैकर्स को यकीन हो गया कि भारत ये कमांडो विमान में घुसने की तैयारी कर रहे हैं उन्होंने IC 814 के पाइलट को उड़ान भरने का आदेश दिया उन्हें इंधन खत्म होने की कोई परवाह नहीं थी पर पाइलट ने हार नहीं मानी IC 814 पर पाइलट्स और अफरण करताओं के बीच खींचतान खत्म होने वाली थी और उसके नतीजे खतरनाक होने वाले थे पाइलट ने जहाज नहीं उड़ाया तो अल अफर सड़न इतनी देर में क्या होता है कि मार देंगे कि कहने के बाद वो एक डॉक्टर टेलरिस्ट मतलब डॉक्टर नाम से था तो वो आता है तो वो यहां पे रेपिन कत्याल की छाती में उसने काफी ज़्यादा अटेम्ट कर दिया फ्लाइट इंजीनियर जागिया को हाई जैकर्स के इस दावे की पुष्टी करने के लिए भेजा गया कि वो पैसेंजर्स को मार रही हैं जागिया वहां की हालत देखकर सकते में आ गए हाई जैकर्स ने मौत की गिनती शुरू कर दी अगर तीस से जीरो तक गिनने में हवाई जहाज नहीं उड़ा तो वो पहले पाइलट्स को मारेंगे और फिर हर यात्री को गोली मार देंगे 1999 में क्रिसमस से एक दिन पहले इंडियन एर लाइन्स की नई दिल्ली तपकी इस उड़ान की यात्रियों के लिए सवा घंटे का ये छोटा सा सफर खौफ और आतंक का लंबा सफर होने वाला था इन में से सभी यात्री अपनी मंजिल तक जिंदा पहुँचने वाले नहीं थे अगले कुछ घंटों और दिनों की घटनाएं बहुत दूर तक अपना असर छोड़ने वाली थी आतंक के इस नाटक का अंत सारी दुनिया के लिए बेहद घातक असर छोड़ गया और आतंक के इतिहास में एक और अठ्याए लिखा गया नेपाल में काठ मांडू के त्रिभुवन अंतर राष्ट्रिय हवाई यड़े पर इंडियन एर लाइन्स की उड़ान IC 814 रवानगी की तैयारी में थी एक घंटा बीस मिनट में ये विमान भारत में नई दिल्ली पहुँचने वाला था कॉक्पिट में कैप्टन देवी शरन, को पाइलिट सिंग और फ्लाइट इंजिनियर जागिया उड़ान से पहले की जाजबर ताल कर रहे थे विमान के 178 तर यात्रियों में से ज्यादा तर नेपाल में छुट्टियां बिता कर लौट रहे थे क्रिसमस का मौका था, नई सदी बस हफ़ते भर दूर थी और सब मस्ती के मूड में थे शाम चार बजे के बाद जब IC814 उड़ान काठमांडू से रवाना हुई तो किसी ने सूचा भी नहीं था कि इसके साथ कोई अन्होनी होने वाली है बहुत जल्दी ये विमान भारती ये वायू सीमा में आ गया कैबिन में फ्लाइट अटेंडेंस ने ड्रिंक सर्विस शुरू कर दी इतनी छोटी उड़ान में ये काम फुर्ती से निप्टाना जरूरी होता है दिल्ली कार्टमंडू सेक्टर में सर्विस ठीक ठाक चल रही थी मैंने सुचा कैप्टन्स को कुछ चाय कॉफी दे दी जाए चीफ स्टीवर्ड अनिल शर्मा पाइलट्स को चाय देने के लिए कॉक्पिट में पहुँचे लेकिन जब वो बाहर निकले तो आई सी एट वन फॉर में सवार सभी लोगों की जिन्दगी हमेशा के लिए बदल चुकी थी मैंने जैसे ही गैली की तरफ मू किया तो मास्क पहने हुए एक आदमी दिखाई दिया वो नाटे कतका था और उसने चश्मा पहना था मुझे लगा कि मुझे फॉरन कैप्टन्स को बताना चाहिए मैंने इंट्रकॉम के तरफ हाथ पढ़ाए जब अनिल शर्मा लोट रहे थे तब ही मैंने देखा कि एक आदमी कॉक्पिट में घुस रहा है पल भर के लिए मैं सहम गया मैं समझ गया था कि प्लेन हाईजेक हो गया है उसने कहा कि कोई हरकत नहीं होनी चाहिए प्लेन को बस पश्चिम की तरफ ले चलो लेकिन वो अकेला नहीं था हथियारों से पूरी तरह लैस चार और अपहरन करता थे जिन्होंने बड़ी बेरहमी से विमान पर कबजा कर लिया आवाज आ रही थी कि खाना जल्दी नीचे फैंको सीटों के नीचे फैंको जल्दी नीचे फैंक तो वो बड़ी जोर से चला रहे थे इसलिए हमने जल्दबाजी में हर बड़ी में खाना फैंकने शुरू कर दिया फिर हम से सीटे बदलने को कहा गया बच्चे मुझसे दूर हो गए अब वो पीछे बैठे थे हमारे बीच कोई संपर्क नहीं रहा मैंने सोचा चलो देखते हैं कि वो क्या करते हैं मैं कोई हरकत नहीं कर सकता था क्योंकि अकेले कुछ नहीं किया जा सकता था अब बच्चे अब बच्चे अब बच्चे मुझे सबसे स्यादा फिकर अपनी बेटी की थी वो मेरे पास नहीं थी पता नहीं उसका क्या हुआ वो बहुत दूर थी मैंने अपनी आखों की पट्टी हटाई और इस तरह हाथ उटा कर खड़ा हो गया और फॉरन ही वो आदमी मुझ पर लपका और रिवालवर तान कर बोला चुप चाप बैठ जाओ वरना गोली मार दूँगा सुलिया तब उसे मेरी आवास में कुछ खुसा कुछ फिकर कुछ खौफ ये सब महसूस हुआ शायद उसे लग गया कि ये आदमी नहीं मानेगा उसने कहा जल्दी से देख और बैठ जा मैंने नजर घुमाई उनकी तरफ देखा वो दोनों वहां आराम से बैठे हुए थे फिर मैं वापस अपनी सीट पर बैठ गया कॉक्पिट में कैप्टन शरन किसी तरह अभरन करताओं को समझाने की कोशिश कर रहे थे कि विमान को उनकी मर्जी के मताबिक पाकिस्तान में लाहौर ले जाने लायक इंधन नहीं है उसमें पूछा तुम्हरे पास कितना इंधन है मैंने कहा कि दिल्ली तक का इंधन है उसमें पूछा कि अगर दिल्ली ना उतर पहे तो और कहा जा सकते है उसे मालुम था कि हम बंबई या एहमदाबाद जा सकते हैं मैंने कहा एहमदाबाद फिर उसमें कहा कि अगर एहमदाबाद ये बंबई जा सकते हैं लाहौर क्यों नहीं जा सकते। डिली से बंबए के मुकाबले लाहौर ज्यादा खरीब है। भारती उप महधवीत में रात हो गई थी। IC 814 अपनी मन्जिल से अंजान अब भी पश्चिम की तरफ जा रहा था। विमान में सवार 189 यात्रियों और कर्मचारियों को कुछ खतरनाक हतियार बंद लोगों ने बंधग बना रखा था। कॉक्पिट में कैप्टन शरण खतरनाक खेल खेल रहे थे। अपहरण करताओं की नजर बचा कर उन्होंने एक एमरजेंसी ट्रांसपॉंडर दबाया जिससे भारतिय एर ट्राफिक कंट्रोलर समझ गए कि IC 814 का अपहरण हो गया है। अपहरण का अपहरण के लिए और यहान में क्रिसमस से एक अधार है। दिन पहले इंडियन एरलाइन्स की नई दिल्ली तक की इस उडान की यात्रियों के लिए सवा घंटे का ये छोटा सा सफर खौफ और आतंक का लंबा सफर होने वाला था। एक और अध्याय लिखा गया। इस मिनट में ये विमान भारत में नई दिल्ली पहुचने वाला था। कॉक्पिट में कैप्टन देवी शरन, को पाइलिट सिंग और फ्लाइट इंजिनियर जागिया उडान से पहले की जाजबर ताल कर रहे थे। विमान के 178 यात्रियों में से ज्यादा तर नेपाल में छुट्टियां बिता कर लौट रहे थे। क्रिस्मस का मौका था, नई सदी बस हफ़ते भर दूर थी और सब मस्ती के मूड में थे। शाम चार बजे के बाद जब IC814 उडान काठमांडू से रवाना हुई तो किसी ने सोचा भी नहीं था कि इसके साथ कोई अन्होनी होने वाली है। बहुत जल्द ये विमान भारती अवाईू सीमा में आ गया। कैबिन में फ्लाइट अटेंडेंस ने ड्रिंक सर्विस शुरू कर दी। इतनी छोटी उडान में ये काम फूर्ती से निप्टाना जरूरी होता है। दिल्ली काटमंडू सेक्टर में सर्विस ठीक ठाक चल रही थी। मैंने सूचा कैप्टन्स को कुछ चाय कॉफी दे दी जाए। चीफ स्टीवर्ड अनिल शर्मा पाइलट्स को चाय देने के लिए कॉक्पिट में पहुँचे। लेकिन जब वो बाहर निकले तो आईसी 814 में सवार सभी लोगों की जिन्दगी हमेशा के लिए बदल चुकी थी। मैंने जैसे ही गैली की तरफ मू किया तो मास्क पहने हुए एक आदमी दिखाई दिया। वो नाटे कदका था और उसने चश्मा पहना था। मुझे लगा कि मुझे फॉरण कैप्टन्स को बताना चाहिए। मैंने इंट्रकॉम की तरफ हाथ पढ़ाए। जब अनिल शर्मा लौट रहे थे तब ही मैंने देखा कि एक आदमी कॉक्पिट में घुस रहा है। पल भर के लिए मैं सहम गया। मैं समझ गया था कि प्लेन हाईजैक हो गया है। उसने कहा कि कोई हरकत नहीं होनी चाहिए। पलेन को बस पश्चिम की तरफ ले चलो। लेकिन वो अकेला नहीं था। हथियारों से पूरी तरह लैस चार और अभरन करता थे। जिन्होंने बड़ी बेरहमी से विमान पर कबजा कर लिया। आवाज आ रही थी कि खाना जल्दी नीचे फैंको। सीटों के नीचे फैंको। जल्दी नीचे फैंक तो। वो बड़ी जोर से चला रहे थे। इसलिए हमने जल्दबाजी में हर बड़ी में खाना फैंकने शुरू कर दिया। फिर हमसे सीटे बडलने को कहा गया। बच्चे मुझसे दूर हो गए। अब वो पीछे बैठे थे। हमारे बीच कोई संपर्क नहीं रहा। मैंने सोचा चलो देखते हैं कि वो क्या करते हैं। मैं कोई हरकत नहीं कर सकता था क्योंकि अकेले कुछ नहीं किया सकता था। मुझे सबसे स्यादा फिक्र अपनी बेटी की थी। वो मेरे पास नहीं थी पता नहीं उसका क्या हुआ। वो बहुत दूर थी। मैंने अपनी आखों की पट्टी हटाई और इस तरह हाथ उटा कर खड़ा हो गया। और फॉरन ही वो आदमी मुझ पर लपका और रिवालवर तान कर बोला। चुप चाप बैट जाओ वरना गोली मार दूँगा। सुन लिया। तब उसे मेरी आवास में कुछ खुसा, कुछ फिकर, कुछ खौफ ये सब महसूस हुआ। शायद उसे लग गया की ये आदमी नहीं मानेगा। उसने कहा जल्दी से देख और बैठ जा। मैंने नजर गुमाई उनके तरफ देखा। वो दोनों वहाँ आराम से बैठे हुए थे, फिर मैं वापस अपनी सीट पर बैठ गया। कॉक्पिट में कैप्टन शरण किसी तरह अपहरण करताओं को समझाने की कोशिश कर रहे थे कि विमान को उनकी मर्जी के मताबक पाकिस्तान में लाहौर ले जाने लायक एंधन नहीं है। उसने पूछा तुम्हरे पास कितना एंधन है। मैंने कहा कि दिल्ली तक का एंधन है। उसने पूछा कि अगर दिली ना उतर पहे तो और कहा जा सकते हैं। उसे मालुम था कि हम बंबई या एहमदाबाद जा सकते हैं। मैंने कहा एहमदाबाद। फिर उसने कहा कि अगर एहमदाबाद या बंबई जा सकते हैं तो लाहौर क्यों नहीं जा सकते। दिली से बंबई के मुकाबले लाहौर ज्यादा खरीब है। भारती उप महद्वीप में रात हो गई थी IC 814 अपनी मन्जिल से अंजान अब भी पश्चिम की तरफ जा रहा था विमान में सवार 189 यात्रियों और करमचारियों को कुछ खतरनाक हतियार बंद लोगों ने बंधग बना रखा था कॉक्पिट में कैप्टन शरण खतरनाक खेल खेल रहे थे अपहरण करताओं की नजर बचा कर उन्होंने एक एमरजेंसी ट्रांसपॉंडर टबाया जिससे भारती एर ट्राफिक कंट्रोलर समझ गए कि IC 814 का अपहरण हो गया है IC 814 में कैप्टन और अपहरण करताओं के बीच कश्मकश चल रही थी अपहरण करता पाकिस्तान में लाहौर जाना चाहते थे लेकिन कैप्टन किसी कीमत पर पाकिस्तान नहीं जाना चाहते थे छे महीने पहले ही कश्मीर में कारगिल में भारत और पाकिस्तान के बीच हूनी जंग में सैक्णों लोग मारे गए थे उसके घाव अभी तक ताजा थे मैं लाहॉर नहीं जाना चाहता था क्योंकि मैं अपना देश नहीं छोड़ना चाहता था मैं भारत में किसी भी जहें पर उतरने को तयार था ताकि सुरक्षा कर्मियों को मदद करने का मौका मिल सके लाहौर एटी सी का रुख कैप्टन के काम आया उन्होंने विमान उतारने से मना कर दिया लाहौर ने अपनी वायू सीमा अपने विमानों के लिए भी बंद कर दी इस बीच यात्री कैबिन में एक खतरनाक खेल शुरू हो गया था आठ पुरुश यात्रियों को वहां से उठाकर एग्जेगेटिव कैबिन में ले जाया गया उनमें 27 साल के रिपन कत्याल भी थे जो अपनी पत्नी रचना के साथ हनीमून से लौट रहे थे जैसे ही मेरे को बर्गर अंदर ले गया तो मैंने देखा कि वहां पर तीन लोग पहले से ही थे और उसने मेरे दोनों हाथ पीछे खीच कर नाइलोन की रसी से बांदिये फिर सीट पीछे करने का बटन दबाया और बिल्कुल बैक में ले जाकर सीट फ्लैट कर दी और बेल्ट बांदी मुझे यात्री कैबिन की हलचल से बेखबर कैप्टन ने वक्त गुजारने का फैसला किया मैंने अपनी रफ्तार करीब 40 प्रतिशत कम कर दी क्योंके मैं दिल्ली यामरिसर कहीं भी उतरने के लिए ज्यादा से ज्यादा समय लेना चाहता था ताकि वहां तैयारियां हो सकें लेकिन IC814 में इंधन तेजी से खत्म हो रहा था कैप्टन के सामने ज्यादा विकल्प नहीं थे लेकिन अपहरन करता अड़े हुए थे वो विमान को भारत में उतारने को तैयार नहीं थे फिर ये गतिरोध कैसे तूटा आखिर कौन चुका नेपाल में काटमांडू से भारत में नई दिल्ली के रास्ते में इंडियन एर लाइन्स की ओडान IC814 पर पांच अपहरन करताओं ने कबजा कर लिया था वो रिवॉल्वर, चाकू और हधकोले लेकर विमान में घुस कए थे अपहरन करताओं की मांग थी के पाइलिट्स विमान को पाकिस्तान में लाहौर ले जाएं लेकिन पाकिस्तानी अधिकारियों ने अपनी वायू सीमा बंद कर दी और विमान उतारने से इंकार कर दिया इंधन तेजी से खत्म हो रहा था इसलिए कैप्टन शरण के सामने एक ही रास्ता था के विमान को लाहौर से पचास किलो मिटर पूर व उत्तर में भारत में अमरिटसर में उतार ले लेकिन अपहरण करताओं को डर था कि भारत ये सुरक्षाबल विमान में खुस जाएंगे इसलिए वो भारत में उतरना नहीं चाहते थे मैंने हाथ जोड़े कि मुझे विमान उतारने दोर नहीं तो सब मारे जाएंगे लेकिन वो अमरिटसर में नहीं उतरना चाहते थे उन्होंने दो तीन मिनट लिए सारे हाईजैकर्स पीछे जमा हुए कुछ बातचीत की फिर वो अंदर आए उन्होंने पुछा तो मैं यक्रीन है कि विमान को इंधन मिल जाएगा मैंने कहा के हाँ मिल जाएगा बस हमें अमरिटसर में उतरने दो कैप्टन की चाल काम कर गई अफरन करताओं ने कैप्टन की इस गैरिंटी पर विमान को अमरिटसर में उतारने की इजाज़त दे दी कि फॉरन इंधन मिल जाएगा अब मुझे लगा कि हम यहां से नहीं उड़ेंगे मुझे उमीद थी कि वहां कुछ मदद मिल जाएगी और हाइजैकिंग का ये नाटा कमरिटसर में खट्ब हो जाएगा नई दिल्ली में प्रधान मंत्री वाजपेई की अध्यक्षता में इंडियन क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रूप ने अमरिटसर में स्थानिय पुलिस को विमान में घुसने की अजाज़त नहीं दी उसकी जिद थी कि भारत की तेज तर्रार एंटी हाइजैकिंग फोर्स नाशनल सेक्यूरिटी गार्ड ये एनसजी दिल्ली से अमरिटसर जाएगी और ये बड़ी मेहंगी भूल साबित हुई मुझे दिल्ली से संदेश मिला की एनसजी आ रही है तो हमें उनका इंठजार करना था और तब तक प्लेन को किसी भी तरहा से राजासासी एरपोर्ट पर रोकना था दिल्ली के निर्देश पर अमरिटसर में अधिकारी इंधन टैंकर भेजने में देरी करके वक्त गुजारने लगे लेकिन इस देरी से अफरन करताओं की खीज और घुस्सा बढ़ने लगा प्लेन आदे घंटे से ज्यादा वक्त तक अमरिटसर में खड़ा रहा लेकिन कोई टैंकर दिखाई नहीं दिया हाई जैकर्स को यकीन हो गया कि भारत ये कमांडो विमान में घुसने की तैयारी कर रहे हैं उन्होंने IC814 के पाइलट को उड़ान भरने का आदेश दिया उन्हें इंधन खत्म होने की कोई परवाह नहीं थी पर पाइलट ने हार नहीं मानी IC814 पर पाइलट्स और अफ़रन करताओं के बीच खीचतान खत्म होने वाली थी और उसके नतीचे खतरनाक होने वाले थे पाइलट ने जहाज नहीं उड़ाया तो अल अफ़रन इतनी देर में क्या होता है कि मार देंगे कि कहने के बाद वो एक डॉक्टर टेलरिस्ट मतलब डॉक्टर नाम से था तो वो आता है तो वो यहां पे रिपिन कत्याल की छाती में उसने काफी ज्यादा अटेम्ट कर दि फ्लाइट इंजिनियर जागिया को हाईजैकर्स के इस दावे की पुष्टी करने के लिए भेजा गया के वो पैसेंजर्स को मार रही हैं जागिया वहां की हालत देखकर सक्ते में आ गए जागिया कॉक्पिट में आय तो थर-थर काप रहे थे उन्होंने बताया के उन्होंने लोगों को मार दिया है आपर अंकर्ताओं ने कहा कि अगर तुमने हवाई जहाज नहीं उड़ाय तो हम सब को मार देंगे बहुत हो चुका तुम उड़ान भरोगे या नहीं मैंने कहा हमारे पास इंधन नहीं है हाई जैकर्स ने मौत की गिनिती शुरू कर दी अगर 30 से 0 तक गिनने में हवाई जहाज नहीं उड़ा तो वो पहले पाइलट्स को मारेंगे और फिर हर यात्री को गोली मार देंगे अब मुझे कुछ फैसला लेना ही था एटी सी कुछ नहीं कर रहा था कोई मदद नहीं मिल रही थी प्लेम के सामने बाॉजर नहीं आ रहा था कुछ भी नहीं हो रहा था भारत ये सुरक्षा बलों से जब कोई मदद नहीं मिली तो ये लगने लगा कि हाईजैकर्स सब को मार देंगे तो कैप्टन शरण ने सूच समझ कर जोखिम उठाया और तेजी से पाकिस्तान में लाहॉर की तरफ उडान भरी प्लेन में जितना इधन था उससे लाहॉर पहुँचने की उमीद बहुत कम थी लेकिन कोई और रास्ता नहीं था भारत ने प्लेन पर कबजा करने और संकट को खत्म करने का इतना अच्छा मौका गवा दिया था पाइलिट यही कहते रहे कि उनके पास बिलकुल भी इंधन नहीं है इसलिए हमें यकीन था कि जब तक हम इंधन नहीं भरेंगे तब तक एरक्राफ्ट किसी भी हालत में नहीं उड़ पाएगा हमने अम्रिस सर में अधिकारियों से कहा कि वो बाउजर के साथ स्नाइपर्स या शार्प शूटर्स को एरपोर्ट ले जाएं और प्लेन के टायर उड़ा दें लेकिन पता नहीं ऐसा क्यों नहीं हुआ कारण तो कई हो सकते हैं लेकिन हमें और क्राइसिस मेनेजमेंट ग्रूप को कोई कारण नहीं बताया गया मैं तो दिल्ली की इस प्रतिक्रिया को और कुछ नहीं बचकाना ही कहूँगा पहली सूचना मिलते ही एनेस जी को फुर्ति से जाने को कहा जाना चाहिए था हाईजेक को खत्म करने की कोई रणनीती होनी चाहिए थी आई सी एट वन फोर अब अमरिट सर से करीब पचास किलो मिटर दूर सीमा पार पाकिस्तान में लाहौर जा रहा था लेकिन पाकिस्तान सरकार इस प्लेन को अपने यहां उतारना नहीं चाहती थी जब विमान को मार गिराने की धंकी का कोई असर नहीं हुआ तो पाकिस्तान एरपोर्ट अथारिटीज ने लाहौर हवा यड़े पर दिशा बताने के सभी संकेत और लाइट्स बंड कर दी उन्होंने का हम तुमें यहां उतरने नहीं दे सकते तुम कहीं और जाओ उन्होंने रनवे की सारी लाइट्स बंड कर दी नेविगेशन एट भी बंड कर दी और एपरिन लाइट्स भी बंड कर दी आखिर मैंने दोनों रिजर्व लाइट्स आउन कर दी मेरे पास हवा में रहने के लिए इंधन नहीं था मुझे फैसला ले नहीं था तब मैं नीचे आने लगा ताकि ऐसी जगें दिखाई दे जाए जहां मैं इस प्लेन को उतार दूँ दिशा बताने का कोई संकेत ना होने के कारण पाइलट्स ने विमान को कुछ जगमगाती लाइट्स की तरफ मोड दिया उन्होंने सोचा के ये लाहौर का रन्वे है लिकिन जब बिमान बेहद नीचे आ गया तब पाइलट्स ने देखा के उन्होंने बड़ी भारी भूल कर दी है पाकिस्तान एरपोर्ट अथारिटीज अब समझ गई थी कि पाइलट्स के पास कोई रास्ता नहीं है अगर आइसी 814 को उतरने की अजाज़त न दी गई तो वो जमीन पर क्रैश कर जाएगा एटीसी वाले समझ गए के मैं इतना नीचे आ गया हूँ कि इस बात की पूरी संभावना है के प्लेन क्रैश लैंड कर जाए तब उन्होंने कहा कि आपके लिए रनवे खुला है रनवे पर आओ लैंड करने के कुछी सेकिंड बाद शायद मेरा दाहिना एंजिन ठप हो गया क्योंकि इंधन बिलकुल नहीं था कैप्टन की चाल रंग लाई आई सी एट वन फोर सुरक्षित लाहौर में उतर गया लिकिन ये पड़ाव कुछी देर का था उधर पीछे कैबिन में खून से लटपथ घायल यात्री अंतिम सांसे ले रहे थे उनकी जान बचाने के लिए फोरण चिकित साकी जरूरत थी लेकिन पाकिस्तानी अधिकारी जल्दी से जल्दी इस विमान को अपने यहां से रवाना करने को उताव ले थे मैंने एटी सी से अनुरोद किया मैं गिलगड़ाया के सीड़ी भेज दीजिए मैं चाहता हूँ के गायल यात्री, कुछ बजर्ग, महिलाएं और बच्चों को यहां उतार दिया जाए लेकिन वो नहीं माने, वो अपनी बात पर अड़े हुए थे उन्होंने कहा के तुम्हें इंधन चाहिए और हम तुम्हें इंधन देंगे लेकिन तुम्हें यहां किसी को बिलकुल उतारने नहीं देंगे यहां लाहूर एयरपोर्ट पर कोई नहीं उतरेगा पाकिस्तानी नहीं चाहते थे कि इस मामले में किसी भी तरह उनका हाथ दिखाई दे विमान वहां उतारना पड़ा क्यूंकि और कहीं उसे नहीं ले जा सकते थे वो इसे अपने यहां से बगाने को उताब ले थे लाहूर में उतरने के बाद तीन घंटे से भी कुछ कम समय में विमान ने फिर से उडान भरी उधर भारत में इन अफ़ाहूं ने नई दिल्ली हवाई यड़े पर जमा भीड में देहशत पहला दी कि अफ़रन करताओं ने कुछ यात्रियों को मार दिया है अफ़रन करताओं ने कैप्टन को निर्देश दिया कि विमान अफ़गानिस्तान में काबुल ले जाया जाए लेकिन काबुल में रात में विमान को उतारने की सुविधा नहीं थी इसलिए हाई जैकर्स ने पाइलिट को विमान संयुक्त अरब अमिरात में दुबई ले जाने पर मजबूर किया इसी बीच रिपन कत्याल के सीने पर हाई जैकर्स के चाकू के घाव से खून बहुत बह गया था और रात में किसी समय रिपन कत्याल की मृत्य हो गई अमरित सर में विमान में घुसने का मौका गवाने के बाद भारत सरकार ने संयुक तरब अमिरात के अधिकारियों को समझाने की कोशिश की कि वो दुबई में कमांडो आपरेशन की अजाज़त दे दे UAE की सरकार और दुबई के स्थानी अधिकारी कमांडो कार रवाई की अजाज़त देने को पता ही तयार नहीं थे हम चाहते थे कि प्लेन को वहां इतनी देर तक वहां रोका जाए कि हम भारत से कमांडो भेज सकें लेकिन UAE के अधिकारियों ने इंधन के बदले हाईजैकर्स को कुछ यात्रियों की रहाई पर राजी कर लिया गायल यात्रियों को भी उतार लिया गया अलमिनात में उतरने के करीब दस मिनिट बाद बर्गर मेरे पास आया और बुला खड़े हो जाओ मैं खड़ा हो गया और जे क्लास तक गया वहां मैंने एक नौजवान को देखा उसकी कमीज उतरी हुई थी और वो खून से लफ़ पर थे एक स्ट्रीट पर पड़ा था उस समय मेरा दिल जोर जोर से धड़क रहा था और सच कहून तो मैं अपनी जान की खैर मना रहा था रिपन का त्याल का शव विमान से उतार दिया कया लेकिन विमान में बैठी उनकी पत्नी को मालूम नहीं था कि रिपन की मौत हो गई है हमें ये आदेश मिला कि लाश को स्टेप लेडर के उपर रख दें जो कि प्लेन के पहले दरवाजे के साथ थी रिहा किये गए पैसेंजर्स अराइवल टर्मिनल पर पहँचे और इसी बीच IC 814 इंधन लेकर फिर से अंजानी मन्जिल की तरफ उड़ गया क्रिस्मस का दिन था लेकिन इंडियन एरलाइन्स की उड़ान IC 814 में बचे 162 यात्रियों और कर्मचारियों के लिए खुशी मनाने की कोई वजह नहीं थी 18 घंटों से उनका विमान पांच हथियार बंद अपहरन करताओं के कबजे में था एक यात्री मारा जा चुका था और एक घायल हुआ था लेकिन उनकी मुसीबत कुछ और बढ़ गई थी यात्री नहीं जानते थे के रात भर उत्तर की तरह फुड़ता हुआ IC 814 अफगानिस्तान में कंधार उतर गया है अफगानिस्तान में कट्टर पंथी इसलामी गुट तालिवान का कबजा था ये खतरनाका तंकवादी उसामा बिन लादेन का भी गड़ था मैंने देखा खुली पिजेरो विमान की तरफ बढ़ रही थी पिजेरो में सवार लोग विमान के खरीब आए और उन्होंने इस तरह से हाथ हिलाए मुक्के हाईजैकर ने उनकी तरफ देखा और उसने भी ऐसे हाथ हिला दिया उस वक्त मेरे हाथ पौँ फूल गए थे मैं समझ गया कि भीतर हाईजैकर्स हैं और बाहर आतंकवादी आईसी 814 के अफरन को 18 घंटे बीथ चुके थे लेकिन हाईजैकर्स के बारे में कोई जानकारी नहीं थी वो कौन थे और वो क्या चाहते थे दुबई में छोड़े गए यात्रियों से मिली जानकारी के आधार पर भारती खुफिया एजिंस को यकिन हो गया कि उनका सामना बेहट प्रशिक्षित और समर्पित फिदाईन आतंकवादीयों से है मैं मनहीमन उन फिदाईन मिशनों के बारे में सोच रहा था जो इसलामी कट्टर पंथियों और उगरवादीयों ने कश्मीर में चलाए थे हरकत उलमजाहिदीन के पास ऐसे लोग थे जो फिदाईन हमले कर सकते थे ये लोग यात्रियों को नुकसान पहुँचाने पर पूरी तरह उतारू थे और एरक्राफ्ट को विसपोर्ट से उड़ाने का भी इरादा रखते थे इधर भारत में सैक्णों लोग रिपन कत्याल की अंतिम यात्रा में शामिल हुए जिन्हें अफहरण करताओं ने बेरहमी से मार दिया था दुनिया भर में टेलिविजन पर इस अंतियश्टी के द्रिश्य प्रसारित होते ही भारत सरकार पर इस संकट को सुलजाने के लिए दबाव बढ़ने लगा लेकिन प्रधान मंत्री वाजपई जुकने को तयार नहीं थे ये भी अवी तक नहीं बताया है पर वो जो भी चाते हैं उसे पाने का ये कोई तरीका नहीं है ये वलत है ऐसे वेश्याना किद्मों के सामने भारत जुकेगा नहीं भारत सरकार अफगानिस्तान में तालिबान शासन को माननेता नहीं देती थी और उसका खुल कर विरूद करती थी लेकिन इस संकट को सुलजाने के लिए उसके साथ बातचीत करना जरूरी था हमें उमीद थी कि भारती अधिकारी जल्दी आएंगे और पूरी गंभीरता से काम करेंगे लेकिन लग रहा है कि वो बेफिक्र है IC814 के अफगानिस्तान में कंधार में उतरने से सिर्फ भारत सरकार को ही बेचानी नहीं थी पता नहीं क्यों हाईजैकर्स भी चाहते थे के विमान को जल्दी से जल्दी इंधन मिल जाए और वो कंधार से रवाना हो जाएं लेकिन पाइलिट्स ने साथ देने से मना कर दिया वो अड़ गए कि पूरी इंजिनिरिंग जाच कराए बिना अब विमान का उड़ान भरना सुरक्षित नहीं है IC814 यहां से कहीं नहीं जा रहा था लेकिन हाईजैकर्स शांत नहीं बैठे थे वो कॉक्पिट में मौझूद ट्रैप डोर के जरिये कारगो होल्ड तक पहुँच गए मुझे ऐसी आवाजें सुनाई दी कि कारगो होल्ड में कुछ हो रहा है मैं जानता था कि वहाँ कोई बैग है जिससे वो निकालना चाहते थे आखिर कार हाईजैकर्स ने वो बैग कारगो होल्ड से निकाल लिया सुबह जब मैं कॉक्पिट में गया तो वहाँ तरहें तरहें के हथ्यार पड़े थे अलग अलग रंग के हधगोले थे और कार्टूस फैले पड़े थे अब ये जाहिर हो गया था कि हाईजैक की साज़श बहुत बारीकी से सोच समझ कर बनाई गई थी लेकिन हाईजैकर्स किस हद तक जाने वाले थे और उनका मकसद क्या था उधर दिल्ली में विमान यात्रियों के रिष्टेदार एक जुठ हो गए संकट सुलजाने में भारत सरकार की नाकामे से नाराज रिष्टेदार विदेश मंत्री जस्वंत सिंग के संबाद दाता सम्मेलन में घुज कए और मांग करने लगे कि सरकार यात्रियों को छुड़वाए दुनिया भर में टेलिविजन नेट्वर्क्स पर ये खबरें प्रसारित होने से भारत सरकार पर हाईजैकर्स से बाचीत करने के लिए दबाव बढ़ने लगा आखिरकार भारत सरकार ने वारताकारों की एक टीम बनाई जो IC 814 के अभरण के चौथे दिन 27 दिसंबर को अफगानिस्तान में कंधार पांची तालिबान नहीं जानते थे कि इस दल के साथ हाई कमांडो विमान में छिपे हुए थे भारत सरकार IC 814 पर धावा बोलने को भी तैयार थी वहां उतरते ही हमने दिखा कि हमें तालिबान लड़ाकों ने पूरी तरह से गेर लिया था उन्होंने अजीब से कपड़े पहन रखे थे और तरह तरह के हत्यारों से लेस थे वो एरक्राफ्ट की हिफासत करने के अंताज में वहां तैनात नहीं थे वो लोग तो एकदम हमले की मुद्रा में थे भारती अवारता कारों के विमान के चारों तरफ तैनात तालिबान लड़ाकों की हमले की मुद्रा के कारण भारत के कमांडोस के लिए फूरती से जपटना मुम्किन नहीं था भारत ये दल के सामने एक ही रास्ता था कि अफरन करताओं से बात चीच शुरू की जाए चीफ जब उनसे बात कर रहा था तो उसने जरूर कोई स्विच दबा दिया होगा पूरे प्लेन में उसकी आवा सुनाए दे रही थी वो कह रहा था कि मौलाना के मामले में कोई सौदेबाजी नहीं होगी हमें नहीं मालूम था कि मौलाना कौन था आखिरकार सच्चाई सामने आ गई हाई जैकर्स का मकसद मौलाना मसूद अजहर को छुडवाना था मौलाना कश्मीर घाटी में हमले करने वाले उगरवादी संगठन हरकतल मुजाहिदीन का सेकरेटरी जेनरल था वो किसी बड़ी फौच का कमांडर नहीं था वो हजारों लोगों का भी कमांडर नहीं था वो तो बस मुठी भर लोगों का ही कमांडर था लेकिन वो इन लोगों को जितनी वफादारी से वैशियाना कदम उठाने को उकसा सकता था उतना कोई और संगठन नहीं उकसा सकता था 1994 में गिरफतार मौलाना मसूद अजहर को जम्मू कश्मीर में कोट भलवाल जील में रखा गया था इसी हिस्से को लेकर भारत और पाकिस्तान के बीच तीन लड़ाईयां हो चुकी है मौलाना को छुड़वाने की कई कोशिशें हो चुकी थी दो बार तो विदेशी परियाटकों को अगवा करके मार डाला गया था एक बार जील तोड़ने की कोशिश हुई जिसमें मौलाना का एक साथी पुलिस के हाथों मारा गया और मौलाना एक तंग सुरंग में फसा रह गया लेकिन इस बार कुछ अलग हिसाब से कोशिश की गई थी भारतिये खुफिया एजिंसियों को ये संसनी खेस सक्चाई भी पता चली के मुख अफरन करता मौलाना मसूद अजहर का छोटा भाई था मौलाना मसूद अजहर के रहाई हाईजैकर्स की पहली मांग थी लेकिन तीस खंटे से भी ज्यादा माथा पच्ची के बाद भारतिये दल हाईजैकर्स सारी मांगें निकल वा पाया मौहम्मद मसूद अजहर के साथ वो 35 और लोगों की रहाई आतंकवादी सज्जाद अफगानी का ताबूत और भारत से 20 करोड अमरीकी डॉलर की फिरोती चाहते हैं हम कंधार में अपने वारताकारों के जरिये इसका जवाब भेज देंगे इस बीच हमारे देश के भीतर और बाहर भी लोगों को इस बारे में सोचना चाहिए इस बातचीत के बीच अचानक तालिबान के दखल ने सब को चौका दिया तालिबान ने अफ़रण करताओं से कहा कि पैसे और सज्जाद अफगानी की लाश की मांग वो छोड़ दें क्यूंकि ये इसलाम के खिलाफ है IC 814 के यात्रियों और कर्मचारियों के अफ़रण का पांचवा दिन था विमान के भीतर हालात बिगड रहे थे और बरदाश्ट के बाहर हो रहे थे मेरे साथ मेरे ब्रदर इनलाओ थे और उन्होंने आठ दिनों तक कुछ भी नहीं खाया क्योंकि जितने टाइलेट्स थे वो औरफ्लो कर रहे थे अपने परिवार को बंधक देखकर उनकी बेचैनी और उनकी जान खत्रे में देखकर मुझे बहुत बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा था लोगोंने तो सारी उमीद छोड़ दी थी मेरी तो ये हालत हो गई थी कि मैं ये सोचने लगा कि अब बहुत हो चुका तुम एरक्राफ्ट उडाना चाहते हो मुझे और दूसरे लोगों को मारना चाहते हो तो मार डालो लेकिन ये सब खत्म करो हमसे अब और नहीं सहा जाता विमान के भीकर के हालात की खबरें जब भारत में रिष्टेदारों और मीडिया तक पहुँचीं तो वारता कारों पर समझोते के लिए दबाव बढ़ने लगा लेकिन दोनों में से कोई भी जुकने को तैयार नहीं था 29 दिसंबर को याने अफरन के छटे दिन जब अफरन करता सदभाव के तौर पर 35 महिलाओं और बच्चों को छोड़ने पर राजी हो गए तो लगा कि कोई हल निकलाया है महिलाओं और बच्चों को अलग करने या छोड़ने का मतलब ये था कि विमान में सिर्फ मर्द बचेंगे इससे कहीं न कहीं ये डेर लगने लगा कि अगर हमें खत्म करने का सवाल आया तो ये पल भर भी इंतजार नहीं करेंगे तब मैंने पलेट कर उनकी तरफ देखा 1999 में क्रिस्मस से एक दिन पहले इंडियन एर लाइन्स की नई दिल्ली तपकी इस उडान की यात्रियों के लिए सवा घंटे का ये छोटा सा सफर खौफ और आतंक का लंबा सफर होने वाला था इन में से सभी यात्री अपनी मंजिल तक जिंदा पहुँचने वाले नहीं थे अगले कुछ घंटों और दिनों की घटनाएं बहुत दूर तक अपना असर छोड़ने वाली थी आतंक के इस नाटक का अंत सारी दुनिया के लिए बेहद घातक असर छोड़ गया और आतंक के इतिहास में इक और अठ्याई लिखा गया नेपाल में काठ मांडू के त्रिभुवन अंतर राष्ट्रिय हवाई यड़े पर इंडियन एर लाइन्स की ओडान IC814 रवानगी की तैयारी में थी एक घंटा बीस मिनट में ये विमान भारत में नई दिल्ली पहुचने वाला था कॉक्पिट में कैप्टन देवी शरन, को पाइलिट सिंग और फ्लाइट इंजिनियर जागिया उडान से पहले की जाजबर ताल कर रहे थे विमान के 178 यात्रियों में से ज्यादा तर नेपाल में छुट्टियां बिटा कर लौट रहे थे क्रिस्मस का मौका था, नई सदी बस हफ़ते भर दूर थी और सब मस्ती के मूड में थे शाम चार बजे के बाद जब IC814 उडान काटमांडू से रवाना हुई तो किसी ने सोचा भी नहीं था कि इसके साथ कोई अन्होनी होने वाली है बहुत जल्द ये विमान भारती ये वायू सीमा में आ गया कैबिन में फ्लाइट अटेंडेंट्स ने ड्रिंक सर्विस शुरू कर दी इतनी छोटी उडान में ये काम फूरती से निप्टाना जरूरी होता है दिल्ली काटमंडू सेक्टर में सर्विस ठीक ठाक चल रही थी मैंने सूचा कैप्टन्स को कुछ चाय काफी दे दी जाए चीफ स्टीवर्ड अनिल शर्मा पाइलट्स को चाय देने के लिए कॉक्पिट में पहुँचे लेकिन जब वो बाहर निकले तो आई सी एच वन फोर में सवार सभी लोगों की जिन्दगी हमेशा के लिए बदल चुकी थी मैंने जैसे ही गैली की तरफ मू किया तो मास्क पहने हुए एक आदमी दिखाई दिया वो नाटे कतका था और उसने चश्मा पहना था मुझे लगा कि मुझे फॉरन कैप्टन्स को बताना चाहिए मैंने इंट्रकॉम की तरफ हाथ पढ़ाए जब अनिल शर्मा लोट रहे थे तब ही मैंने देखा कि एक आदमी कॉक्पिट में घुस रहा है पल भर के लिए मैं सहम गया मैं समझ गया था कि पलेन हाईजैक हो गया है उसने कहा कि कोई हरकत नहीं होनी चाहिए पलेन को बस पश्च्चिम की तरफ ले चलो लेकिन वो अकेला नहीं था हथियारों से पूरी तरह लैस चार और अफहरन करता थे जिन हुने बड़ी बेरहमी से विमान पर कबजा कर लिया आवाज आ रही थी कि खाना जल्दी नीचे फैंको सीटों के नीचे फैंको जल्दी नीचे फैंक तो वो बड़ी जोड से चला रहे थे इसलिए हमने जल्दबाजी में हर बड़ी में खाना फैकने शुरू कर दिया फिर हम से सीटे बदलने को कहा गया बच्चे मुझसे दूर हो गए अब वो पीछे बैठे थे हमारे बीच कोई संपर्क नहीं रहा मैंने सोचा चलो देखते हैं कि वो क्या करते हैं मैं कोई हरकत नहीं कर सकता था क्योंकि अकेले कुछ नहीं किया जा सकता था मुझे सबसे स्यादा फिक्र अपनी बेटी की थी वो मेरे पास नहीं थी पता नहीं उसका क्या हुआ वो बहुत दूर थी मैंने अपनी आखों की पट्टी हटाई और इस तरह हाथ उटा कर खड़ा हो गया और फॉरन ही वो आदमी मुझ पर लबका और रिवालवर तान कर बोला चुप चाप बैठ जाओ वरना गोली मार दूँगा सुलिया तब उसे मेरी आवास में कुछ खुसा कुछ फिक्र कुछ खौफ ये सब महसूस हुआ शायद उसे लग गया कि ये आदमी नहीं मानेगा उसने कहा जल्दी से देख और बैठ जा मैंने नजर गुमाई उनके तरफ देखा वो दोनों वहां आराम से बैठे हुए थे फिर मैं वापस अपनी सीट पर बैठ गया कॉपपिट में कैप्टन शरन किसी तरह अपहरन करताओं को समझाने की कोशिश कर रहे थे कि विमान को उनकी मर्जी के मताबिक पाकिस्तान में लाहौर ले जाने लायक इंधन नहीं है उसने पूछा तुम्हरे पास कितना इंधन है मैंने कहा कि दिल्ली तक का इंधन है उसने पूछा कि अगर दिल्ली ना उतर पहे तो और कहा जा सकते है उसे मालुम था कि हम बंबई या एहमदाबाद जा सकते हैं मैंने कहा एहमदाबाद फिर उसने कहा कि अगर एहम्दाबाद ये बंबई जा सकते हैं तो लाहॉर क्यों नहीं जा सकते डिली से बंबई के मुकाबले लाहॉर ज्यादा खरीब है भारती उप महधवीत में रात हो गई थी IC 814 अपनी मंजिल से अंजान अब भी पश्चिम की तरफ जा रहा था विमान में सवार 189 यात्रियों और करमचारियों को कुछ खतरनाक हथियार बंद लोगों ने बंधग बना रखा था कॉक्पिट में कैप्टन शरण खतरनाक खेल खेल रहे थे अपहरण करताओं की नजर बचा कर उन्होंने एक एमर्जेंसी ट्रांस्पॉंडर टबाया जिससे भारतीय एर ट्राफिक कंट्रोलर समझ गए कि IC 814 का अपहरण हो गया है IC 814 में कैप्टन और अपहरण करताओं के बीच कश्मकश चल रही थी अपहरण करता पाकिस्तान में लाहोर जाना चाहते थे लेकिन कैप्टन किसी कीमत पर पाकिस्तान नहीं जाना चाहते थे 6 महीने पहले ही कश्मीर में कारगिल में भारत और पाकिस्तान के बीच हूनी जंग में सैक्णों लोग मारे गए थे उसके घाव अभी तक ताजा थे मैं लाहॉर नहीं जाना चाहता था क्योंकि मैं अपना देश नहीं छोड़ना चाहता था मैं भारत में किसी भी जगें पर उतरने को तयार था ताकि सुरक्षा कर्मियों को मदद करने का मौका मिल सके लाहॉर एटी सी का रुख कैप्टन के काम आया उन्होंने विमान उतारने से मना कर दिया लाहॉर ने अपनी वाईू सीमा अपने विमानों के लिए भी बंद कर दी इस बीच यात्री कैबिन में एक खतरनाग खेल शुरू हो गया था आठ पुरुश यात्रीयों को वहां से उठाकर एक्जेगेटिव कैबिन में ले जाया गया उन्हें 27 साल के रिपन कत्याल भी थे जो अपनी पत्नी रचना के साथ हनीमून से लौट रहे थे जैसे ही मेरे को बर्गर अंदर ले गया तो मैंने देखा कि वहां पर तीन लोग पहले से ही थे और उसने मेरे दोनों हाथ पीछे खीच कर नाइलॉन की रस्टी से बांधिये फिर सीट पीछे करने का बटन दबाया और बिल्कुल बैक में ले जाकर सीट फ्लैट कर दी और बेल्ट बांधिये यात्री कैबिन की हल चल से बेखबर कैप्टन ने वक्त गुजारने का फैसला किया मैंने अपनी रफ्तार करीब 40 प्रतिशत कम कर दी क्योंके मैं दिल्ली यामरिसर कहीं भी उतरने के लिए ज्यादा से ज्यादा समय लेना चाहता था ताकि वहां तैयारिया हो सके लेकिन आई सी एट वन फोर में इंधन तेजी से खत्म हो रहा था कैटन के सामने ज्यादा विकल्प नहीं थे लिकिन अफरन करता अड़े हुए थे वो विमान को भारत में उतारने को तैयार नहीं थे फिर ये गतिरोध कैसे टूटा आखिर कौन चुका नेपाल में काटमांडू से भारत में नई दिल्ली के रास्ते में इंडियन एर लाइन्स की ओडान आई सी एट वन फोर पर पांच अफरन करताओं ने कबजा कर लिया था वो रिवॉल्वर, चाकू और हधगोले लेकर विमान में घुस गए थे अब हरन करताओं की मांग थी के पालिट्स विमान को पाकिस्तान में लाहौर ले जाएं लेकिन पाकिस्तानी अधिकारियों ने अपनी वायू सीमा बंद कर दी और विमान उतारने से इंकार कर दिया इंधन तेजी से खत्म हो रहा था इसलिए कैप्टन शरण के सामने एक ही रास्ता था कि विमान को लाहौर से पचास किलूमीटर पूर्व उत्तर में भारत में अमरिटसर में उतार लें लेकिन अपहरण करताओं को डर था कि भारत ये सुरक्षा बल विमान में खुस जाएंगे इसलिए वो भारत में उतरना नहीं चाहते थे मैंने हाथ जोड़े कि मुझे विमान उतारने दो नहीं तो सब मारे जाएंगे लेकिन वो अमरिटसर में नहीं उतरना चाहते थे उन्होंने दो तीन मिनट लिए सारे हाईजैकर्स पीछे जमा हुए कुछ बाचीत की फिर वो अंदर आए उन्होंने पूछा तुम्हें यखीन है कि विमान को इंधन मिल जाएगा मैंने कहा कि हाँ मिल जाएगा बस हमें अमरिटसर में उतरने दो कैप्टन की चाल काम कर गई अफ़रन करताओं ने कैप्टन की इस गैरिंटी पर विमान को अमरित सर में उतारने की इजाज़त दे दी कि फॉरन इंधन मिल जाएगा अब मुझे लगा के हम यहां से नहीं उड़ेंगे मुझे उमीद थी कि वहां कुछ मदद मिल जाएगी और हाइजैकिंग का ये नाटा कमरित सर में खट्ब हो जाएगा नई दिल्ली में प्रधान मंत्री वाजपेई की अध्यक्षता में इंडियन क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रूप ने अमरित सर में स्थानिय पुलिस को विमान में घुसने की अजाज़त नहीं दी उसकी जिद थी कि भारत की तेज तर्रार एंटी हाईजैकिंग फोर्स नाशनल सेक्यूरिटी गार्ड या एनसजी दिल्ली से अमरित सर जाएगी और ये बड़ी महंगी भूल साबित हुई मुझे दिल्ली से संदेश मिला की एनसजी आ रही है तो हमें उनका इंथजार करना था और तब तक प्लेन को किसी भी दरहा से राजासासी एरपोर्ट पर रोकना था दिल्ली के निर्देश पर अमरित सर में अधिकारी इंधन टैंकर भेजने में देरी करके वक्त गुजारने लगे लेकिन इस देरी से अफरन करताओं की खीज और घुसा बढ़ने लगा प्लेन आधे घंटे से ज्यादा वक्त तक अमरित सर में खड़ा रहा लेकिन कोई टैंकर दिखाई नहीं दिया हाई जैकर्स को यकीन हो गया कि भारत ये कमांडो विमान में घुसने की तैयारी कर रहे हैं उन्होंने IC-814 के पाइलट को उड़ान भरने का आदेश दिया उन्हें इंधन खत्म होने की कोई परवाह नहीं थी पर पाइलट ने हार नहीं मानी IC-814 पर पाइलट्स और अफ़रन करताओं के बीच खीचतान खत्म होने वाली थी और उसके नतीचे खतरनाक होने वाले थे पाइलट ने जहाज नहीं उड़ाया तो अल अफ़रन इतनी देर में क्या होता है कि मार देंगे कि कहने के बाद वो एक डॉक्टर टेरिरिस्ट मतलब डॉक्टर नाम से था तो वो आता है तो वो यहां पे रिपिन कत्याल की छाती में उसने काफी ज़्यादा अटेम्ट कर दिया फ्लाइट इंजिनियर जागिया को हाई जैकर्स के इस दावे की पुष्टी करने के लिए भेजा गया के वो पैसेंजर्स को मार रही हैं जागिया वहां की हालत देखकर सक्ते में आ गए हाई जैकर्स ने मौत की गिनिती शुरू कर दी अगर तीस से जीरो तक गिनने में हवाई जहाज नहीं उड़ा तो वो पहले पाइलट्स को मारेंगे और फिर हर यात्री को गोली मार देंगे अब मुझे कुछ फैसला लेना ही था एटीसी कुछ ने कर रहा था कोई मदद नहीं मिल रही थी प्लेन के सामने बाउजर नहीं आ रहा था कुछ भी नहीं हो रहा था भारत ये सुरक्षा बलों से जब कोई मदद नहीं मिली तो ये लगने लगा कि हाईजैकर्स सब को मार देंगे तो कैप्टन शरण ने सूच समझकर जूख हिम उठाया और तेजी से पाकिस्तान में लाहौर की तरफ उडान भरी प्लेन में जितना इधन था उस से लाहौर पहुँचने की उमीद बहुत कम थी लेकिन कोई और रास्ता नहीं था भारत ने प्लेन पर कब्जा करने और संकट को खत्म करने का इतना अच्छा मौका गवा दिया था पाइलिट यही कहते रहे कि उनके पास बिलकुल भी इंधन नहीं है इसलिए हमें यकीन था कि जब तक हम इंधन नहीं भरेंगे तब तक एरक्राफ्ट किसी भी हालत में नहीं उड़ पाएगा हमने अम्डिस सर में अधिकारियों से कहा कि वो बाउजर के साथ स्नाइपर्स या शार्प शूटर्स को एरपोर्ट ले जाएं और प्लेन के टायर उड़ा दें लेकिन पता नहीं ऐसा क्यों नहीं हुआ कारण तो कई हो सकते हैं लेकिन हमें और क्राइसिस मेनेजमेंट ग्रूप को कोई कारण नहीं बताया गया मैं तो दिल्ली की इस प्रतिक्रिया को और कुछ नहीं बचकाना ही कहूंगा पहली सूचना मिलते ही एनेस जी को फुर्ती से जाने को कहा जाना चाहिए था हाईजेक को खत्म करने की कोई रणनीटी होनी चाहिए थी आईसी एट वन फोर अब अमरित सर से करीब पचास किलो मिटर दूर सीमा पार पाकिस्तान में लाहौर जा रहा था लेकिन पाकिस्तान सरकार इस प्लेन को अपने यहां उतारना नहीं चाहती थी जब विमान को मार गिराने की धंकी का कोई असर नहीं हुआ तो पाकिस्तान एरपोर्ट अथारिटीज ने लाहौर हवा यड़े पर दिशा बताने के सभी संकेत और लाइट्स बंद कर दी उन्होंने का हम तुमें यहां उतरने नहीं दे सकते तुम कहीं और जाओ उन्होंने रनवे की सारी लाइट्स बंद कर दी नेविगेशन एट भी बंद कर दी और एपरिन लाइट्स भी बंद कर दी आखिर मैंने दोनों रिजर्व लाइट्स आउन कर दी मेरे पास हवा में रहने के लिए इंधन नहीं था मुझे फैसला ले नहीं था तब मैं नीचे आने लगा ताकि ऐसी जगहें दिखाई दे जाए जहां मैं इस प्लेन को उतार दूँ दिशा बताने का कोई संकेत ना होने के कारण पाइलट्स ने विमान को कुछ जगमगाती लाइट्स की तरफ मोड दिया उन्होंने सोचा के ये लाहौर का रन्वे है लिकिन जब बिमान बेहद नीचे आ गया तब पाइलट्स ने देखा के उन्होंने बड़ी भारी भूल कर दी है पाकिस्तान एरपोर्ट अथारिटीज अब समझ गई थी कि पाइलट्स के पास कोई रास्ता नहीं है अगर आइसी 814 को उतरने की अजाज़त न दी गई तो वो जमीन पर क्रैश कर जाएगा ATC वाले समझ गये के मैं इतना नीचे आगया हूँ कि इस बात की पूरी संभावना है कि प्लेइन क्रैश लैंड कर जाए तब उन्होंने कहा कि आपके लिए रनवे खुला है रनवे पर आओ लैंड करने के कुछी सेकिंड बाद शायद मेरा दाहिना एंजिन ठप हो गया चोंकि इंधन बिलकुल नहीं था कैप्टन की चाल रंग लाई आईसी 814 सुरक्षित लाहौर में उतर गया लिकिन ये पड़ाव कुछ ही देर का था उधर पीछे कैबिन में खून से लटपत घायल यात्री अंतिम सांसे ले रहे थे उनकी जान बचाने के लिए फौरण चिकितसा की जरूरत थी लेकिन पाकिस्तानी अधिकारी जल्दी से जल्दी इस विमान को अपने यहां से रवाना करने को उताव ले थे मैंने एटी सी से अनुरोद किया मैं गिलगराया के सीड़ी भेज दीजिए मैं चाहता हूँ के घायल यात्री कुछ बजर्ग महिलाएं और बच्चों को यहां उतार दिया जाए लेकिन वो नहीं माने वो अपनी बात पर अड़े हुए थे उन्होंने कहा कि तुम्हें इधन चाहिए और हम तुम्हें इधन देंगे लेकिन तुम्हें यहां किसी को बिल्कुल उतारने नहीं देंगे यहां लाहॉर एयरपोर्ट पर कोई नहीं उतरेगा पाकिस्तानी नहीं चाहते थे कि इस मामले में किसी भी तरह उनका हाथ दिखाई दे विमान वहां उतारना पड़ा क्यूंकि और कहीं उसे नहीं ले जा सकते थे वो इसे अपने यहां से भगाने को उताव ले थे लाहौर में उतारने के बाद तीन घंटे से भी कुछ कम समय में विमान ने फिर से उडान भरी उधर भारत में इन अफवाहूं ने नई दिल्ली हवाई यड़े पर जमा भीड में देहशत पहला दी कि अफ़रन करताओं ने कुछ याक्रियों को मार दिया है अफ़रन करताओं ने कैप्टन को निर्देश दिया कि विमान अफगानिस्तान में काबूल ले जाया जाए लेकिन काबूल में रात में विमान को उतारने की सुविधा नहीं थी इसलिए हाई जैकर्स ने पाइलिट को विमान संयुक्त अरब अमिरात में दुबाई ले जाने पर मजबूर किया इसी वीच रिपन कत्याल के सीने पर हाई जैकर्स के चाकू के घाव से खून बहुत बह गया था और रात में किसी समय रिपन कत्याल की मृत्ति हो गई अमरित सर्में विमान में घुसने का मौका गवाने के बाद भारत सरकार में संयुक तरब अमिरात के अधिकारियों को समझाने की कोशिश की कि वो दुबाई में कमांडो आपरेशन की अजाज़त दे दें यू एई की सरकार और दुबाई के स्थानी अधिकारी कमांडो का रवाई की इजास्त देने को पता ही तयार नहीं थे हम चाहते थे कि प्लेन को वहां इतनी देर तक वहां रोका जाए कि हम भारत से कमांडो भेज सकें लेकिन यू एई के अधिकारियों ने इंधन के बदले हाईजैकर्स को कुछ यात्रियों की रहाई पर राजी कर लिया गहायल यात्रियों को भी उतार लिया गया अलमिनात में उतरने के करीब दस मिनिट बाद बर्गर मेरे पास आया और बुला खड़े हो जाओ मैं खड़ा हो गया और जे क्लास तक गया वहां मैंने एक नौजवान को देखा उसकी कमीज उतरी हुई थी और वो खून से लफ़ पर थे एक स्ट्रीट पर पड़ा था उस समय मेरा दिल जोर जोर से धड़क रहा था और सच कहून तो मैं अपनी जान की खैर मना रहा था रिपन कत्याल का शव विमान से उतार दिया गया लेकिन विमान में बैठ्यून की पत्नी को मालूम नहीं था कि रिपन की मौत हो गई है हमें ये आदेश मिला कि लाश को स्टेप लेडर के उपर रख दें जो कि प्लेन के पहले दरवाजे के साथ थी रिहा किये गए पैसेंजर्स अराइवल टर्मिनल पर पहँचे और इसी बीच IC814 इंधन लेकर फिर से अंजानी मन्जिल की तरफ उड़ गया क्रिस्मस का दिन था लेकिन इंडियन एरलाइन्स की उड़ान IC814 में बचे 162 यात्रियों और करमचारियों के लिए खुशी मनाने की कोई वजह नहीं थी 18 घंटों से उनका विमान पांच हथियार बंद अपहरन करताओं के कबजे में था एक यात्री माना जा चुका था और एक घायल हुआ था लेकिन उनकी मुसीबत कुछ और बढ़ गई थी यात्री नहीं जानते थे के रात भर उत्तर की तरफ उड़ता हुआ IC814 अफगानिस्तान में कंधार उतर गया है अफगानिस्तान में कट्टर पन्थी इसलामी गुट तालिबान का कबजा था ये खतरना का तंकवादी उसामा बिन लादेन का भी गड़ था मैंने देखा खुली पिजेरो विमान की तरफ बढ़ रही थी पिजेरो में सवार लोग विमान के खरीब आए और उन्होंने इस तरह से हाथ हिलाए मुक्के हाईजेकर ने उनकी तरफ देखा और उसने भी ऐसे हाथ हिला दिया उस वक्त मेरे हाथ पूंप फूल गए थे मैं समझ गया के भीतर हाईजेकर्स हैं और बाहर आतंकवादी आईसी 814 के अफरन को 18 घंटे बीथ चुके थे लेकिन हाईजेकर्स के बारे में कोई जानकारी नहीं थी वो कौन थे और वो क्या चाहते थे दुबई में छोड़े गए यात्रियों से मिली जानकारी के आधार पर भारती खुफिया एजिंस को यकीन हो गया कि उनका सामना बेहट प्रशिक्षित और समर्पित फिदाईन आतंकवादीयों से है मैं मनहीमन उन फिदाईन मिशनों के बारे में सोच रहा था जो इसलामी कट्टर पंथियों और उगरवादीयों ने कश्मीर में चलाए थे हरकत उलमजाहिदीन के पास ऐसे लोग थे जो फिदाईन हमले कर सकते थे ये लोग यात्रियों को नुकसान पहुँचाने पर पूरी तरह उतारू थे और एरक्राफ्ट को विसपोर्ट से उड़ाने का भी इरादा रखते थे इधर भारत में सैक्णों लोग रिपन कत्याल की अंतिम यात्रा में शामिल हुए जिन्हें अफ़रण करताओं ने बेरहमी से मार दिया था दुनिया भर में टेलिविजन पर इस अंतियश्टी के द्रिश्वे प्रसारित होते ही भारत सरकार पर इस संकट को सुलजाने के लिए दबाव बढ़ने लगा लेकिन प्रधान मंत्री वाजपई जुकने को तयार नहीं थे ये भी अभी तक नहीं बताया है पर वो जो भी चाथते हैं उसे पाने का ये कोई तरीका नहीं है ये वलत है ऐसे वेश्याना किदमों के सामने भारत जुकेगा नहीं भारत सरकार अफगानिस्तान में तालिबान शासन को माननेता नहीं देती थी और उसका खुलकर विरूद करती थी लेकिन इस संकट को सुलजाने के लिए उसके साथ बातचीत करना जरूरी था हमें उमीद थी कि भारती अधिकारी जल्दी आएंगे और पूरी गंभीरता से काम करेंगे लेकिन लग रहा है कि वो बेफिक्र है IC814 के अफगानिस्तान में कंधार में उतरने से सिर्फ भारत सरकार को ही बेचानी नहीं थी पता नहीं क्यों हाईजैकर्स भी चाहते थे कि विमान को जल्दी से जल्दी इंधन मिल जाए और वो कंधार से रवाना हो जाएं लेकिन पाइलिट्स ने साथ देने से मना कर दिया वो अड़ गए कि पूरी इंजिनिरिंग जाच कराए बिना अब विमान का उड़ान भरना सुरक्षित नहीं है IC814 यहां से कहीं नहीं जा रहा था लेकिन हाईजैकर्स शान्त नहीं बैठे थे वो कॉक्पिट में माजूद ट्रैप डूर के जरिये कारगो होल्ड तक पहुँच गए मुझे ऐसी आवाजें सुनाई दी के कारगो होल्ड में कुछ हो रहा है मैं जानता था कि वहाँ कोई बैग है जिससे वो निकालना चाहते थे आखिर कार हाईजैकर्स ने वो बैग कारगो होल्ड से निकाल लिया सुबह जब मैं कॉक्पिट में गया तो वहाँ तरहें तरहें के हथ्यार पड़े थे अलग अलग रंग के हधगोले थे और कार्टूस फैले पड़े थे अब ये जाहिर हो गया था कि हाईजैक की साजश बहुत बारीकी से सोच समझ कर बनाई गई थी लेकिन हाईजैकर्स किस हद तक जाने वाले थे और उनका मकसद क्या था उधर दिल्ली में विमान यात्रियों के रिष्टेदार एक जुठ हो गए संकट सुलजाने में भारत सरकार की नाकामे से नाराज रिष्टेदार विदेश मंत्री जस्वंत सिंग के संबाद दाता सम्मेलन में घुझ कए और मांग करने लगे कि सरकार यात्रियों को छुड़वाए दुनिया भर में टेलिविजन नेट्वर्क्स पर ये खबरें प्रसारित होने से भारत सरकार पर हाईजैकर्स से बाचीत करने के लिए दबाव बढ़ने लगा आखिरकार भारत सरकार ने वारताकारों की एक टीम बनाई जो IC 814 के अभरण के चौथे दिन 27 दिसंबर को अफगानिस्तान में कंधार पांची तालिबान नहीं जानते थे कि इस दल के साथ हाई कमांडो विमान में छिपे हुए थे भारत सरकार IC 814 पर धावा बोलने को भी तैयार थी वहां उतरते ही हमने देखा कि हमें तालिबान लड़ाकों ने पूरी तरह से गेर लिया था उन्होंने अजीब से कपड़े पहन रखे थे और तरह तरह के हथियारों से लेस थे वो एरक्राफ्ट की हिफासत करने के अंताज में वहां तैयनाथ नहीं थे वो लोग तो एकदम हमले की मुद्रा में थे भारती अवारता कारों के विमान के चारों तरफ तैयनाथ तालिबान लड़ाकों की हमले की मुद्रा के कारण भारत के कमांडोस के लिए फूरती से जपटना मुम्किन नहीं था भारत ये दल के सामने एक ही रास्ता था कि अफरन करताओं से बात चीच शुरू की जाए चीफ जब उनसे बात कर रहा था तो उसने जरूर कोई सुच दबा दिया होगा पूरे प्लेन में उसकी आवा सुनाए दे रही थी वो कह रहा था कि मौलाना के मामले में कोई सौदे बाजी नहीं होगी हमें नहीं मालूम था कि मौलाना कौन था आखरकार सच्चाई सामने आ गई हाईजैकर्स का मकसद मौलाना मसूद अजहर को छुडवाना था बस मुठी भर लोगों का ही कमांडर था लेकिन वो इन लोगों को जितनी वफादारी से वैशियाना कदम उठाने को उकसा सकता था उतना कोई और संगठन नहीं उकसा सकता था 1994 में गिरफ़तार मौलाना मसूद अजहर को जम्मू कश्मीर में कोट भलवाल जील में रखा गया था इसी हिस्से को लेकर भारत और पाकिस्तान के बीच तीन लड़ाईयां हो चुकी है मौलाना को छुडवाने की कई कोशिशें हो चुकी थी दो बार तो विदेशी परियाटकों को अगवा करके मार डाला गया था एक बार जील तोड़ने की कोशिश हुई जिसमें मौलाना का एक साथी पुलिस के हाथों मारा गया और मौलाना एक तंग सुरंग में फसा रह गया लेकिन इस बार कुछ अलग हिसाब से कोशिश की गई थी भारतिये खुफिया एजिंसियों को ये संसनी खेश सक्चाई भी पता चली कि मुख अफरन करता मौलाना मसूद अजहर का छोटा भाई था मौलाना मसूद अजहर के रहाई हाई जैकर्स की पहली मांग थी मौलाना मसूद अजहर के साथ वो 35 और लोगों की रहाई आतंकवादी सज़्जाद अफगानी का ताबूत और भारत से 20 करोड अमरीकी डॉलर की फिरोती चाहते हैं हम कंधार में अपने वारताकारों के जरिये इसका जवाब भेज देंगे इस बीच हमारे देश के भीतर और बाहर भी लोगों को इस बारे में सोचना चाहिए इस बातचीत के बीच अचानक तालिबान के दखल ने सब को चौका दिया तालिबान ने अफ़रन करताओं से कहा कि पैसे और सज्जाद अफगानी की लाश की मांग वो छोड़ दें क्यूंकि ये इसलाम के खिलाफ है IC 814 की यात्रियों और करमचारियों के अफ़रन का पांचवा दिन था विमान के भीतर हालात बिगड रहे थे और बरदाश्ट के बाहर हो रहे थे तक कुछ भी नगे लोगों को मारना चाहते हो तो मार डालो लेकिन ये सब खत्म करो हमसे अब और नहीं सहा जाता विमान के भीतर के हालात की खबरें जब भारत में रिष्टेदारों और मीडिया तक पहुँची तो वारता कारों पर समझोते के लिए दबाव बढ़ने लगा लेकिन दोनों में से कोई भी जुकने को तयार नहीं था 29 दिसंबर को याने अफरन के छटे दिन जब अफरन करता सदभाव के तौर पर 35 महिलाओं और बच्चों को छोड़ने पर राजी हो गए तो लगा कि कोई हल निकल आया है महिलाओं और बच्चों को अलग करने या छोड़ने का मतलब ये था कि विमान में सिर्फ मर्द बचेंगे इससे कहीं न कहीं ये डर लगने लगा कि अगर हमें खत्म करने का सवाल आया तो ये पल भर भी इंतजार नहीं करेंगे तब मैंने पलट कर उनकी तरफ देखा और क्या बताऊं बस परदाश्ट नहीं हो रहा था खुद मर जाना बहुत आसान होता है लेकिन अपने परिवार को या किसी अपने को मरते हुए नहीं देखा जाता लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ समझोते की उमीद फिर तूट गई बातचीत पूरी तरह से भंग हो गई थी रहाई का इंतजार कर रहे 35 चुने हुए यात्रियों को वापस विमान में धकेल दिया गया काफी शोर मच रहा था मैंने देखा कि बच्चों और महिलाओं को वापस एकॉनमी क्लास में धकेला जा रहा था तब मुझे लगा कि कुछ गड़बड हो गई है बड़ी अजीब सी स्थिती थी जिससे बयान नहीं किया जा सकता उनके और भारत सरकार के बीच बात चीज रुख गई थी अब वो लोगों को मारने वाले थे पता नहीं वो लोगों को चुनचुन कर मारते या फिर प्लेन से बाहर फेक देते या प्लेन को बहुत उचाई पर ले जाकर उड़ा देते मुझे अच्छे तरह याद है पूरे विमान में बिलकुल सन्नाटा फैला था कहीं से भी ये नहीं लगता था कि विमान में करीब दो सौ लोग बैठे थे तो क्या यही अंत था? क्या IC814 के यात्रियों और करमचारियों का सफर यहीं खत्म होने वाला था? अफगानिस्तान में कंधार में हाई जैकर्स और भारत सरकार के वारताकारों के बीच बात चीट तूट गई थी हाई जैकर्स ने पैसेंजर्स से कह दिया था कि वो IC करके उन्हें मार देंगे अचानक हालात बदलने से सहमे हुए यात्री मौत के सन्नाटे में अपनी बारी का इंतजार करने लगे वक्त गुजरता जा रहा था कोई हल चल नहीं थी सब लोग बैठे हुए थे बस इंतजार कर रहे थे कि कुछ होगा कुछ होगा लेकिन कुछ नहीं हुआ वो वापस आया और बोला कि नजाने किसकी दुआएं काम आ गई हैं लगता है कि बाच्चीत फिर से शुरू होने वाली है फिर करीब तीन चार घंटे बाद हमें बताया गया कि हमारे लिए एक खुशखबरी है बारल सरकार ने उनकी मांगे माली हैं और अब हम जल्दी ही आज़ाद कर दिये जाएंगे यात्रियों को छोड़ दिया गया लेकिन किसकी मद्पर तालिबान और अबहरन करताओं के साथ बाच्चीत के बाद समझोता हुआ है कि तीन उगरवादियों के बदले सभी बंधर छोड़ दिये जाएंगे तीन उस समय छोड़े जाने वाले तीन आतंकवादी थे मौलाना मसूद अजहर जिस पर हरकतल मुझाहिदीन का सदस्से होने का आरोब था उमर शेख लंदन स्कूल आफ एकोनॉमिक्स में पढ़ा ब्रिटिश नागरिक जो मौलाना मसूद अजहर का कट्टर चेला था और जिसे कश्मीर में विदेशी नागरिकों के अफरन के आरोप में गिरफतार किया गया था तीसरा कैदी मुझताक एहमद जरगर अलुमर मुझाहिदीन उगरवादी गोट का मुख्य कमांडर था जिसे कश्मीर में आतंकवादी हमलों के लिए पकड़ा गया था मेरे ख्याल से वो समझहोता भारत के लिए सबसे बुरा था वाकई में सबसे बुरा था और मेरी राय में उसकी कोई जरूरत नहीं थी ये समझहोता इसलिए करना पड़ा क्योंकि एकदम बे सिर पैर की समय सीमा तै कर दी गई थी प्रधान मंत्री ने बयान दिया था कि हम नहीं चाहते के यात्री बंधक बनकर निया साल मनाए मानलो हम कहते हैं कि ठीक है हम आपकी बात नहीं मानेंगे तो लोग हमें ऐसा करने नहीं देते हमें बातचीत पर मजबूर किया जाता और जब बातचीत होती है तो फिर तो ऐसा ही होता है भारत के अलग-अलग हिस्सों में जेलों से तीन आतंकवादियों को छोड़ा कर दिल्ली लाया गया जहांसे उन्हें विमान से कंधार ले जाया गया कुछी घंटों बाद रिहा किये गए आतंकवादी और अफरन करता तालिबान लड़ाकूँ के संड्रक्षन में आजादी से कंधार से रवाना हो गए IC 814 में यात्री और करमचारी अपनी रिहाई से खुश थे एक यात्री ने रिहाई के कुछी समय बाद विमान में खुशी के पल इन दुरलब तस्वीरों में खैद कर लिये थे उन्हों ने जैसे ही कहा कि तुम आजाद हो तो हमें बहुत अच्छा लगा सब एक दूसरे से हाथ मिलाने लगे एक दूसरे के गले लगने लगे उस समय हमें बहुत ही अच्छा लग रहा था अचानक ऐसा लगा कि शरीर में जान ही नहीं रही हम उड़ने लगे थे क्योंकि सारा तनाव गाइब हो चुका था नए साल से एक दिन पहले और IC814 के अफरन के आठ दिन बाद एक को छोड़कर सभी यात्री और करमचारी सुरक्षित भारत पहुच गए उनका सफर पूरा हो गया था डेली एरपोर्ट पर हजारों लोगों ने उनका शानदार स्वागत किया ये जश्न रात भर और नई सदी की सुभह तक चलता रहा लेकिन एक सवाल सभी को सता रहा था भारत सरकार ने IC814 के यात्रियों और करमचारीों की जान के बदले तीन खतरनाका तंकवादियों को छोड़ कर कहीं कोई गलती तो नहीं की इस सवाल का कोई सही जवाब नहीं है लेकिन आज हम जो कुछ जानते हैं अगर उस समय फैसला लेने वालों को वो जानकारी होती तो क्या IC814 की कहानी का अंध कुछ अलग होता मौलाना मसूद अजहर पाकिस्तान लोट कया रिहाई के बाद उसने बहुत चल्द उगरवादी संगठन जैश महम्मद बना लिया जैश पर 13 दिसंबर सन 2001 को भारतिय संसत पर हुए हमले के साथ साथ कई हमलों में शामिल होने का आरोप है संसत पर हुए हमले में साथ मासूम मारे गए और 18 घायल हुए जम्मू कश्मीर विधान सभा पर हमले में भी जैश का हाथ था मौलाना मसूद अजहर अब पाकिस्तान में आजादी से रहता है उमर शेख 11 सितंबर को वोर्ल ट्रेड सेंटर से ठकराने वाले दो में से एक विमान के पाइलिट मुहम्मद अट्टा का मुख्य फाइनेंसर बताया जाता है उसे अमरीकी पत्रकार डैनियल परल को मारने के जुर्म में मौत की सजा सुनाई गई है मुश्ताक अहमद जर्गर पाकिस्तान के कबजेवाले कश्मीर की राजधानी मुजफर अबाद में रहता है बताया जाता है कि वो उगरवादी गुड अलुमर मुजाहिदीन को फिर से खड़ा कर रहा है अब ये जाहिर हो चुका है कि पाँचो हाईजैकर्स पाकिस्तानी नागरिक थे जो पाकिस्तान में आजादी से जी रहे बताये जाते हैं इंटरपोल और भारत की सीबी आई ने पाकिस्तान अपचारिक अनुरोध किये हैं कि उन्हें पकड़कर भारत को सौप दिया जाए लेकिन इन अनुरोधों की कोई सुनवाई नहीं हुई कोई नहीं जानता कि दिसंबर 1999 के बाद उन्होंने क्या किया IC814 का हादसा उनके लिए शान का मौका था इस सवाल का पक्ता जवाब तो अभी तक नहीं मिला कि हाईजैकर्स, रिवॉल्वर और हथगोले विमान में कैसे ले गए लेकिन IC814 के अफरण के बाद नेपाल सरकार ने काट मांडू के त्रिभुवन अंतर राष्ट्री हवाई यड़े पर सुरक्षा इंतजाम काफी सخت कर दिये, इंडियन एरलाइन्स ने नेपाल के लिए अपनी ओडाने स्थगित कर दी, लेकिन छे महीने बाद उन्हें फिर से शुरू कर दिया, इंडियन एरलाइन्स के करमचारी विमान में सबार होने से पहले सभी यात्रियों की दोबारा जाँच करते हैं और भारत सरकार ने कुछ उड़ानों में स्काई मार्शल तैनाद करने का भी फैसला किया ICH-14 में कैप्टन और अफ़रन करताओं के बीच कश्मकश चल रही थी अफ़रन करता पाकिस्तान में लाहौर जाना चाहते थे लेकिन कैप्टन किसी कीमत पर पाकिस्तान नहीं जाना चाहते थे छे महीने पहले ही कश्मीर में कारगिल में भारत और पाकिस्तान के बीच हूनी जंग में सैकनों लोग मारे गए थे उसके घाव अभी तक ताजा थे मैं लाहॉर नहीं जाना चाहता था क्योंकि मैं अपना देश नहीं छोड़ना चाहता था मैं भारत में किसी भी जगें पर उतरने को तयार था ताकि सुरक्षा कर्मियों को मदद करने का मौका मिल सके लाहौर एटी सी का रुख कैप्टन के काम आया उन्होंने विमान उतारने से मना कर दिया लाहौर ने अपनी वायू सीमा अपने विमानों के लिए भी बंद कर दी इस बीच यात्री कैबिन में एक खतरनाख खेल शुरू हो गया था आठ पुरुश यात्रियों को वहां से उठाकर एग्जेगेटिव कैबिन में ले जाया गया उनमें 27 साल के रिपन कत्याल भी थे जो अपनी पत्नी रचना के साथ हनीमून से लौट रहे थे जैसे ही मेरे को बर्गर अंदर ले गया तो मैंने देखा कि वहां पर तीन लोग पहले से ही थे और उसने मेरे दोनों हाथ पीछे कहींच कर नाइलोन की रसी से बांदिये फिर सीट पीछे करने का बटन दबाया और बिल्कुल बैक में ले जाकर सीट फ्लैट कर दी और बेल्ट बांदी मुझे यात्री कैबिन की हलचल से बेखबर कैप्टन ने वक्त गुजारने का फैसला किया मैंने अपनी रफटार करीब 40 प्रतिशत कम कर दी क्योंके मैं डिल्ली यामरिस सर कहीं भी उतरने के लिए ज्यादा से ज्यादा समय लेना चाहता था ताकि वहां तैयारियां हो सकें उनके सामने ज्यादा विकल्प नहीं थे लिकिन अफ़रन करता अड़े हुए थे वो विमान को भारत में उतारने को तैयार नहीं थे फिर ये गतिरोध कैसे टूटा आखिर कौन चुका नेपाल में काटमांडू से भारत में नई दिल्ली के रास्ते में इंडियन एर लाइन्स की ओडान आईसी 814 पर पांच अफ़रन करताओं ने कबजा कर लिया था वो रिवॉल्वर, चाकू और हधकोले लेकर विमान में घुस कए थे अब हरन करताओं की मांग थी के पाइलिट्स विमान को पाकिस्तान में लाहौर ले जाएं लेकिन पाकिस्तानी अधिकारियों ने अपनी वायू सीमा बंद कर दी और विमान उतारने से इंकार कर दिया इंधन तेजी से खत्म हो रहा था इसलिए कैप्टन शरन के सामने एक ही रास्ता था कि विमान को लाहौर से पचास किलो मिटर पूर्व उत्तर में भारत में अमरिच सर में उतार लें लेकिन अपहरण करताओं को डर था कि भारत ये सुरक्षा बल विमान में खुस जाएंगे इसलिए वो भारत में उतरना नहीं चाहते थे मैंने हाथ जोड़े कि मुझे विमान उतारने दो नहीं तो सब मारे जाएंगे लेकिन वो अमरिच सर में नहीं उतरना चाहते थे उन्होंने दो तीन मिनट लिए सारे हाईजैकर्स पीछे जमा हुए कुछ बाचीत की फिर वो अंदर आए उन्होंने पूछा तुम्हें यकीन है कि विमान को इंधन मिल जाएगा मैंने कहा कि हाँ मिल जाएगा बस हमें अमरिच सर में उतरने दो कैप्टन की चाल काम कर गई अफरन अब मुझे कुछ फैसला लेना ही था एटी सी कुछ नहीं कर रहा था कोई मदद नहीं मिल रही थी प्लेन के सामने बाउजर नहीं आ रहा था कुछ भी नहीं हो रहा था भारतिय सुरक्षा बलों से जब कोई मदद नहीं मिली तो ये लगने लगा कि हाईजैकर्स सब को मार देंगे तो कैप्टन शरन ने सूच समझ कर जोखिम उठाया और तेजी से पाकिस्तान में लाहौर की तरफ उडान भरी प्लेन में जितना इधन था उससे लाहौर पहुँचने की उमीद बहुत कम थी लिकिन कोई और रास्ता नहीं था भारत ने प्लेन पर कबजा करने और संकट को खत्म करने का इतना अच्छा मौका गवा दिया था पाइलिट यही कहते रहे कि उनके पास बिलकुल भी इंधन नहीं है इसलिए हमें यकीन था कि जब तक हम इंधन नहीं भरेंगे तब तक एरक्राफ्ट किसी भी हालत में नहीं उड़ पाएगा हमने अम्रिस सर में अधिकारियों से कहा कि वो बाउजर के साथ स्नाइपर्स या शार्प शूटर्स को एरपोर्ट ले जाएं और प्लेन के टायर उड़ा दें लेकिन पता नहीं ऐसा क्यों नहीं हुआ कारण तो कई हो सकते हैं लेकिन हमें और क्राइसिस मेनेजमेंट ग्रूप को कोई कारण नहीं बताया गया मैं तो दिल्ली की इस प्रतिक्रिया को और कुछ नहीं बचकान ही कहूँगा पहली सूचना मिलते ही एनेसजी को फूरती से जाने को कहा जाना चाहिए था हाईजेक को खत्म करने की कोई रणनी ती होनी चाहिए थी IC814 अब अमरित सर से करीब 50 किलो मिटर दूर सीमा पार पाकिस्तान में लाहौर जा रहा था लेकिन पाकिस्तान सरकार इस प्लेन को अपने यहां उतारना नहीं चाहती थी जब विमान को मार गिराने की धंकी का कोई असर नहीं हुआ तो पाकिस्तान एरपोर्ट अथारिटीज ने लाहौर हवा यड़े पर देशा बताने के सभी संकेत और लाइट्स बंड कर दी उन्होंने का हम तुमें यहां उतरने नहीं दे सकते तुम कहीं और जाओ उनोंने रणवे की सारी लाइट्स बंड कर दी, नयविगेशन एट भी बंड कर दी और एपरें लाइट्स भी बंड कर दी आखिर मेंने दोनों रिजर्व लाइट्स ऑौन कर दी मेरे पास हवा में रहने के लिए ईंधन नहीं था, मुझे फैसला ले नहीं था तब मैं नीचे आने लगा ताकि ऐसी जगहें दिखाई दे जाए जहां मैं इस प्लेन को उतार दूँ दिशा बताने का कोई संकेत ना होने के कारण पाइलेट्स ने विमान को कुछ जगमगाती लाइट्स की तरफ मोड दिया उन्होंने सोचा के ये लाहोर का रन्वे है लिकिन जब बिमान बेहद नीचे आ गया तब पाइलेट्स ने देखा के उन्होंने बड़ी भारी भूल कर दी है पाकिस्तान एरपोर्ट अथारिटीज अब समझ गई थी के पाइलेट्स के पास कोई रास्ता नहीं है अगर आइसी 814 को उतरने की अजाज़त न दी गई तो वो जमीन पर क्रैश कर जाएगा करताओं ने कैप्टन की इस गैरिंटी पर विमान को अमरिच सर में उतारने की इजाज़त दे दी के फॉरण इंधन मिल जाएगा अब मुझे लगा के हम यहां से नहीं उड़ेंगे मुझे उमीद थी कि वहां कुछ मदद मिल जाएगी और हाइजैकिंग का ये नाटा कमरिच सर में खत्म हो जाएगा नई दिल्ली में प्रधान मंत्री वाजपई की अध्यक्षता में इंडियन क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रूप ने अमरिच सर में स्थानिय पुलिस को विमान में घुसने की इजाज़त नहीं दी उसकी जिद थी कि भारत की तेज तर्रार एंटी हाईजैकिंग फोर्स किसी भी तरह से राजासासी एरपोर्ट पर रोक न था दिल्ली के निर्देश पर अमरिच सर में अधिकारी इंधन टैंकर भीजने में देरी करके वक्त गुजारने लगे लेकिन इस देरी से अफरन करताओं की खीज और गुस्सा बढ़ने लगा प्लेन आधे घंटे से ज्यादा वक्त तक अमरिच सर में खड़ा रहा लेकिन कोई टैंकर दिखाई नहीं दिया हाई जैकर्स को यकीन हो गया कि भारत ये कमांडो विमान में घुसने की तैयारी कर रहे हैं उन्होंने IC814 के पाइलट को उड़ान भरने का आदेश दिया उन्हें इंधन खत्म होने की कोई परवाह नहीं थी पर पाइलट ने हार नहीं मानी IC814 पर पाइलट्स और अफ़रन करताओं के बीच खीचतान खत्म होने वाली थी और उसके नतीजे खतरनाक होने वाले थे पाइलट ने जहाज नहीं उड़ाया तो अल अफ़रन इतनी देर में क्या होता है कि मार देंगे कि कहने के बाद वो एक डॉक्टर टेलरिस्ट मतलब डॉक्टर नाम से था तो वो आता है तो वो यहां पे रिपन कत्याल की छाती में उसने काफी ज़्यादा अटेम्ट कर द फ्लाइट इंजिनियर जागिया को हाईजैकर्स के इस दावे की पुष्टी करने के लिए भेजा गया कि वो पैसेंजर्स को मार रही हैं जागिया वहां की हालत देखकर सक्ते में आ गए हाईजैकर्स ने मौत की गिनती शुरू कर दी अगर 30 से 0 तक गिनने में हवाई जहाज नहीं उड़ा तो वो पहले पाइलट्स को मारेंगे और फिर हर यात्री को गोली मार देंगे 1999 में क्रिसमस से एक दिन पहले इंडियन एर लाइन्स की नई दिल्ली तपकी इस उड़ान की यात्रियों के लिए सवा घंटे का ये छोटा सा सफर खौफ और आतंक का लंबा सफर होने वाला था इन में से सभी यात्री अपनी मंजिल तक जिंदा पहुँचने वाले नहीं थे अगले कुछ घंटों और दिनों की घटनाएं बहुत दूर तक अपना असर छोड़ने वाली थी आतंक के इस नाटक का अंत सारी दुनिया के लिए बेहद घातक असर छोड़ गया और आतंक के इतिहास में एक और अठ्याई लिखा गया नेपाल में काठ मांडू के त्रिभुवन अंतर राष्ट्रिय हवाई यड़े पर इंडियन एर लाइन्स की उड़ान IC 814 रवानगी की तैयारी में थी एक घंटा बीस मिनट में ये विमान भारत में नई दिल्ली पहुँचने वाला था कॉक्पिट में कैप्टन देवी शरन, को पाइलिट सिंग और फ्लाइट इंजिनियर जागिया उड़ान से पहले की जाजबर ताल कर रहे थे विमान के 178 तर यात्रियों में से ज्यादा तर नेपाल में छुट्टियां बिता कर लौट रहे थे क्रिसमस का मौका था, नई सदी बस हफ़ते भर दूर थी और सब मस्ती के मूड में थे शाम चार बजे के बाद जब IC814 उड़ान काठमांडू से रवाना हुई तो किसी ने सूचा भी नहीं था कि इसके साथ कोई अन्होनी होने वाली है बहुत जल्द ये विमान भारती ये वायू सीमा में आ गया कैबिन में फ्लाइट अटेंडेंस ने ड्रिंक सर्विस शुरू कर दी इतनी छोटी उडान में ये काम फुर्ती से निप्टाना जरूरी होता है दिल्ली कार्टमंडू सेक्टर में सर्विस ठीक ठाक चल रही थी मैंने सुचा कैप्टन्स को कुछ चाय काफी दे दी जाए चीफ स्टीवर्ड अनिल शर्मा पाइलट्स को चाय देने के लिए कॉक्पिट में पहुँचे लेकिन जब वो बाहर निकले तो आई सी एट वन फोर में सवार सभी लोगों की जिन्दगी हमेशा के लिए बदल चुकी थी मैंने जैसे ही गैली की तरफ मू किया तो मास्क पहने हुए एक आदमी दिखाई दिया वो नाटे कदका था और उसने चश्मा पहना था मुझे लगा कि मुझे फॉरण कैप्टन्स को बताना चाहिए मैंने इंटरकॉम के तरफ हाथ पढ़ाए जब अनिल शर्मा लोट रहे थे तब ही मैंने देखा कि एक आदमी कॉक्पिट में घुस रहा है पल भर के लिए मैं सहम गया मैं समझ गया था कि पलेन हाईजेक हो गया है उसने कहा कि कोई हरकत नहीं होनी चाहिए पलेन को बस पश्चिम की तरफ ले चलो लेकिन वो अकेला नहीं था हथियारों से पूरी तरह लैस चार और अपहरन करता थे जिन्होंने बड़ी बेरहमी से विमान पर कबजा कर लिया आवाज आ रही थी कि खाना जल्दी नीचे फैंको सीटों के नीचे फैंको जल्दी नीचे फैंक तो वो बड़ी जोर से चला रहे थे इसलिए हमने जल्दबाजी में हर बड़ी में खाना फैंकने शुरू कर दिया फिर हम से सीटे बदलने को कहा गया बच्चे मुझसे दूर हो गए अब वो पीछे बैठे थे हमारे बीच कोई संपर्क नहीं रहा मैंने सोचा चलो देखते हैं कि वो क्या करते हैं मैं कोई हर्कत नहीं कर सकता था क्योंकि अकेले कुछ नहीं किया जा सकता था मुझे सबसे स्यादा फिक्र अपनी बेटी की थी वो मेरे पास नहीं थी पता नहीं उसका क्या हुआ वो बहुत दूर थी मैंने अपनी आखों की पट्टी हटाई और इस तरह हाथ उटा कर खड़ा हो गया और फॉरन ही वो आदमी मुझ पर लपका और रिवालवर तान कर बोला चुप चाप बैठ जाओ वरना गोली मार दूगा सुलिया तब उसे मेरी आवास में कुछ खुसा कुछ फिक्र कुछ खौफ ये सब महसूस हुआ शायद उसे लग गया कि ये आदमी नहीं माने का उसने कहा जल्दी से देख और बैठ जा मैंने नजर गुमाई उनकी तरफ देखा वो दोनों वहां आराम से बैठे हुए थे फिर मैं वापस अपनी सीट पर बैठ गया कॉक्पिट में कैप्टन शरन किसी तरह अभरन करताओं को समझाने की कोशिश कर रहे थे कि विमान को उनकी मर्जी के मताबिक पाकिस्तान में लाहौर ले जाने लायक इंधन नहीं है उसमें पूछा तुम्हरे पास कितना इंधन है मैंने कहा कि दिल्ली तक का इंधन है उसमें पूछा कि अगर दिल्ली ना उतर पहे तो और कहा जा सकते है उसे मालुम था कि हम बंबई या एहमदाबाद जा सकते हैं मैंने कहा एहमदाबाद फिर उसमें कहा कि अगर एहमदाबाद ये बंबई जा सकते हैं लाहौर क्यों नहीं जा सकते। डिली से बंबए के मुकाबले लाहौर ज्यादा खरीब है। भारती उप महधवीत में रात हो गई थी। IC 814 अपनी मन्जिल से अंजान अब भी पश्चिम की तरफ जा रहा था। विमान में सवार 189 यात्रियों और कर्मचारियों को कुछ खतरनाक हतियार बंद लोगों ने बंधग बना रखा था। कॉक्पिट में कैप्टन शरण खतरनाक खेल खेल रहे थे। अपहरण करताओं की नजर बचा कर उन्होंने एक एमरजेंसी ट्रांसपॉंडर तबाया जिससे भारतीय एर ट्राफिक कंट्रोलर समझ गए कि IC 814 का अपहरण हो गया है। करता अपहरण करता है। झाल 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 तो झाल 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 झाल